कि अच्छी बाई लोग क्या आप लोग को मरी आवाज आ रही है गुड मॉर्णि एंविन गुड मॉर्णिंग आगे न भाई लोग का मैं बाई मतागे अपने आख अब कि अब लो और आख अब है अब अब इस इस अब लेंगे शाम दाम अपना यह उसके लिए ठीक है मताते हैं एक यह पीबल यह पीबल हवाई एक प्रफेशनल में मुझे ऐसा लगता था कि नए वाले प्रफेशनल का सब्जेग्ट जी एरमसी के मुकाबले मच लॉजिकल मच बेटर आएगा मैं गलत था भाई तुम बिल्कुल सही जा रहे हो तुम कतई सही निकल गए यह जी एरमसी के सब्जेक्ट तो भगवान है आज के बाद मैं कभी जी खराब बोलूगा ही नहीं मतब खराब ऐसे कभी भी नहीं कहना चीए पर यह नया वाला त सब्जेक्ट और अपने में ही भाल के चोहत्तर कर सकता है इतना जबरदस्ट है इतना जबरदस्ट तो यह आपन बिल्कुल बढ़िया भगवान को पहली बात तो धिने मात बोलना कि तुम वक्त रहते पैदा हो गए वक्त रहते एकदम सही जगा पहुंच गे और वक्त रह में कसम से मजाख नहीं कर रहा अच्छा तुमको ना ऐसे बस नाइस तर्फिस के ताफ से बताऊ ना यह इनका नए से लिपस का रिस्क मानेजमेंट है यह चाप्टर इसक इतना बड़ा है कि मुझे इसे दो पार्ट में देना पड़ा और इसका सेकेंड पार्ट किते पे जिस कि मजाख भी नहीं कर रहा दोंगो तो अपन बहुत ही बड़ी है अच्छा आज मैं क्या बोलो ना मैंने हर बार हर मैरेथान में बालक बाली गाओं की बुद्ध्या सुनी और वह अपना-पना एक फिर लेकर आते कि अपन ऐसे कर लेते हैं या फिर अपन ऐसे कर लेते हैं शांती से 18 और 20 मेरे को देना मैं लिख के देता हूं लिख के जिस प्लैनिंग से अपना लोग चलेंगे उससे अपन निश्चित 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 पास होंगे आचा एक सेकड़ बिफोर वी गो अहेड मैं आख एक बात मैं बिफोर वी स्टार्ट ये बात तुमको च शुद भी गुड देखो पेपर सिंपल आएगा मैं यह कभी आपको वापसे नहीं बोलता बाट इस बाइपर लॉजिकल आएगा ऐसा नहीं आउट आप उसे लिपस कहीं से भी तीर चला के देदो यह नहीं करेंगे पेपर डिफिकल्ट हो सकता है बड़ भी लॉजिकल एट अब तुम भगवान से दुआ करते हो कि हमारी सब्जेक में से लास्टाइम के पेपर में बच्चे उठके पूछ रहें कि सार शायद यह दूसरी चक्रा का पेपर देती है यह हमारा नहीं है हम मजाग नहीं कर रहे है ऐसा हुआ ठीक है तो एक बार के लिए सुनना आरह हम स मैं लिख के दे रहा हूं पेपर मॉडिल से हैंगा इस बार चेकिंग अच्छी होगी थांक्स टू किये लोग एक कमिटीव बना रहें विच इस गूँंट ओवर सी दचेकिंग ऑफ दे पेपर ठीक है तो यह बात पकी बात तुम यहां पर रख लो की होगा अच्छा एक से कुछ भी नहीं होगा मैं बैठाओं मेरी जिम्हादरी नहीं होगा अच्छा इस बार नेक्स चीज़ जो बहुत अच्छी होगी विचाइं प्रिटी शौर कि आच्छा आपके पेपर में आपको पंदर मिनिट जादा मिलने वाले और जीरम सी में अपने को जितने मिनिट ज अच्छे से यादी नहीं होता हम भूल रहे ऐसा लगता है बहुत लेंदी हो गया है पेपर में किस तरीके आएंगे अटेम्ट कैसे करेंगे टाइम मैनेजमेंट कैसा होगा यह अगयरा वगयरा कुछ चीज़े आप लोग इन जनाव पर आपको ही घूम रहे होगे इस तुम ऐसी आवाज देता हूं न तुमको साथा तुम कौन सी आवाज तुम नचा रहे हो अभी देखो अभी आवास बेटर है क्या तुम्हें दिख रहे है कि मैंने रोड का माइक लगा है ओ अब है वो रोड मतलब रोड पर नहीं है यह अतना वह आर ओडी वाला रोड है वह म्हेंगे वाले मी इतव हैं क्य आजकर इंफ्लूएंसर लगाते इंफ्लोएंसर तुमको बता हूं कि अगयों के ड़ kory नजी तेप्टर आपके सब्सक्राइट करने में ने बहुंत्ट कर नीए रहते तो अभी आराम से मेरी स्प्राइजी सुनना-कडम शान्थी शहता मैं बोलूं है समझ के रखना और यही करना 110 प्रशंट कल में कमसे में एक घंटा बैठा हूंगा कि हाव डूबी गो एहड पर डिसेमेंट 23 कि हम बहुत इजी ली क्लियर कर जाए ठीक है कि सब्सक्राइब चाहिए आज़ो एक तुम कि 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 अब पहले बार मेरी बात सुनना कि मुझे जी आरेम सी ही नहीं आता पूरा गर्वादा जी वसंद्रा देख भूखूख लगरी ओ आ जो तरे पास खाना वना खाने चलें कॉफी पी लेंगा राम से ठीक अच्छी सब्सक्राइब चीज डिफिगल्ड बोलके करोगे डिफिगल्ड ही लगने वाली मेक शॉट कि आपने में दिमांग के बनवा दिया तो हो गया काम तो अब बस तरिफ शांती से में तरफ देखना हमने क्या करना है समझना इस चीज़ प्यार महब्बत से अब देखो पूरा जेरेम सी कराओ अब बेटा अब और भी कुछ काम हो तो बोल दो भी कर देता हूं घर भी आ जो अब मेरी बात सुनो आराम से मैंने इसमें क्या किया अच्छा आपका जो चाप्टर वन है और आपका चाप्टर टू है यह मैंने प्रीविस मैराथान में जस्ट इस ते पहले वाला जो मेरा मैराथान है इसके अंदर तक्रीबन तक्रीबन 6-7 घंटे लगा के पूरा रटवा के दिया हुए तो सिर्फ आपको क्या करना है वन्स वे दन विद इस मैराथान कल वर्ल्ड कप चल रहा होगा अगर वर्ल्ड कप के बीच में तुम्हारी फट रही है और तुम्हें मत सोच यह फर्स और सेकेंड चाप्टर आप कौनसे मेंडमेंट से देख सकते हो आप लिखोगे जी आरं सी मैराथान जून 23 आप सरिफ क्या से उच करोगे जी आर एंब सीए मैराथान जून 23 उसमें मैंने कराया ही चाप्टर वन और तू सब्सक्राइब और कुछ भी नहीं देख ना कि तो यह दो चाप्टर वहां से रट के वापस आऊगे तो जी आरेंसी जून 23 इस वाट यह व्याव तो सी नेक्स्ट अब इसके बाद आ गया जाते है चाप्टर 345 मैं तुमको इस बार भी शर्त के साथ लिखके दे सकता हूं यह चाप्टर 345 तकरीबन तकरीबन 20 से 25 अब देखो वो सारे लोग जिनको जी आरेंसी में याद करने से याद करने से याद करने से बहुत जादा दिक्कत आती है आप लोग को सबसे पहले आपन सबसे पहले पास होते हैं पास होने के लिए अपने को सबसे इंपॉर्टन क्या है चैप्टर 3,4,5, 12, 13,14 अगर यह 6 चैप्टर तुम्हारे कमांड में हैं तो किसी में दोर नहीं तो नहीं किया जा सकता आप आहीं रहे हो क्यों यह आपके लिए तक्रीबन तक्रीबन 60-65 नंबर का पार्ट है 60-65 नंबर में मैं मानता हूं गिरी से गिरी आलत में तुम लोग 30-35 के आस-पास कही न करेंगे तो चैप्टर 3-4-5 अच्छा यह आज के मैराथॉन में यह चैप्टर 3-4 और 5 यह तीन चैप्टर ऐसा कुसोड के दूंगा यह तीनों के तीनों चैप्टर इसके बाप भी बुलवा देना तो मेरा नाम बन देना कि तो ठीक 3-4-5 यह 3-4-5 करने के बाद आपन करे और सिर्फ मेरों पर एक मिनिट रुग जाओ मेरी बात सुनो मैं आपकी सारी तकलिफी सुनोंगा मैं यही हूँ तुम्हारे साथ ही हूं दो दिन अपन ही हम तो 3-4-5 बहुत जबर्दस तरीगे से करने हैं 3-4-5 में 99% case-based questions ही आते हैं so the idea of 3-4-5 is not to learn them but to probably अपने को उसको interpretation की तरफ लेके जाना है कि किस तरीगे questions handle करेंगे तो इस marathon में तकरीबन तकरीबन what is my plan कि हम लोग आज का पूरा दिन पढ़ेंगे 20th का almost पूरा time पढ़ेंगे पर लास्ट के जो 2-3 घंटे होंगे उन 2-3 घंटे में पढ़ेंगे ही उन 2-3 घंटे में अपन सरफ previous paper discuss करेंगे questions देखेंगे उसको discuss करेंगे कि इसको किस तरीके से time करना चीए था इसको किस तरीके से answer लिखना चीए था तो मेरे इस marathon के अंदर तकरीबन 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 तीन घंटे सिर्फ और स्थ क्या है previous papers की लेजिन में बस previous papers discuss करेंगे cool coming back where I was chapter 3, 4, 5 अचा इसके बाद अब यहां पर आप जो देखे रहे हुँ न 6, 7, 8, 9, 10, 11 यह काईदे से जब मैं आपको पढ़ाता भी था सब भी मैं आपको बोलता था कि मेरेको सबसे पहले board बहुत important लगता है उसके बाद chapter 1 और 2 से आप यह मान के चलीगा आपको distribution बहुत simple बताता हुँ यह दोनों chapter मिला के 5 से 10 marks आ सकते हैं ठीक आप यह मान ना उसके बाद प्रॉबबली accounting and audit से आप एक question expect कर सकते हो इन दोनों में से एक तोरस से उपर पार वैसे दूसरा नहीं आता पर एक question आप expect किस से कर ले ना corporate governance forum एक question इससे आता ही आता है governance and compliance risk might be sixth और tenth में इन दोनों में से one या फिर इधर से question this is what I feel आपका इस बार का paper आपको दिखने वाला है ठीक है सर पिछली बार chapter 12 से कोई direct question नहीं था आयुश I am telling you यह लोग कभी भी कुछ भी कर सकते हैं ICSI है वो तुमको बताया थे न जावड़ा हलके मोर बना देंगे सो हम तैयारी वैसी ही करेंगे कि इस बार direct हो या फिर case based question दो we'll be able to attempt it so don't worry with that कही न कहीं से अच्छा देखो मैं आपको इस mathon की start में भी एक चीज़ बहुत लिखित clear कर देता हूं दोस्त इस बार मैंने यह नहीं बोला कि difficult नहीं आएगा मैं इस बार तुमको यह बोल रहा हूं कि इस बार आगर आपकी तैयारी अच्छी है तो यह attemptable paper होगा सबसे पहले करेंगे chapter 345 तो आज part A का 345 टागेट है इसके बाद हम जाएंगे part B RM खतम करेंगे और अगर RM के बाद time बच जाता है तो हम जाएंगे part C के अंदर अगर हमने आज इतना अचीव किया तो हम कल के लिए परसों के लिए एकदम बिल्गूल पॉफेक्ट टागेट पे क्योंकि परसों अपन मिलेंगे वापस से परसों तुम लोग chapter 1 और 2 रिवाइस कर चुके होगे तो 20th morning को तुमारा 1 खतम होगा 2 खतम होगा 3 खतम होगा 4 खतम होगा 5 खतम होगा 12 and 13 14 में से कोई एक खतम होगा उसके बाद अपन 20th को मिलेंगे 20th को मेरा mostly plan है कि मैं यहाँ पर एक इधर से 7 and 8-9 में से आपका एक chapter करवा के दूँगा बाकी की दो chapters आप आप इसे read कर सकते हैं और part C का जो एक chapter बजगया है वो open करेंगे that's it उसके बाद लगेंगे papers में उसके साथ papers के चालू करेंगे ठीक बस उसके बाद papers start कर देंगे और सारे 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 मैंने यह पार्ट दी तो बहुत सिंपल है या पार्ट दी में टाइम मत बेस्ट करवाओ प्रॉबली पार्ट दी कब यूज किया जाता है जब पार्ट दी के मैं आपको वापिस से important questions शेर कर दूँगा जो मैं हर बार बूलता रहता हूं मैं वापिस से आपके लिए शेर कर नाम से फटी हुई है कि अमेंडमेंट देख लोगे ना अग्दम चहुत्तर हो जाएगे आपको बता रहे हैं हमारे 92 पेजिस के मेंडमेंट आए तुम्हारे कि तुम कोई बात पता है कि एनिवन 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 तो सारी चीज़ों के लेते ही चलो ताकि बाद में अपने को कहीं टाइम बेस में करना बड़े कर दो नक की बात नक की बात कि इन लोगों ने आपके इसमें कि स्टडी मैट में एक बुक के नीचे सप्लेमेंट डाल दिया है यह देखो इन लोगों ने सप्लेमेंट डाले जो 92 पेज़ेस का दिख रहा है हांच 92 पेज़ेस का सप्लेमेंट दिख रहा है ठीक है अब प्लीच इस चीज़ को यहां पर समझेगा दीस इस नौट पॉर अस मैंसा रिपीट करना इस इस नौट और अस अपने का भाईया हम अंधे हैं क्या आप जवर्दस के हमार मजल ले रहे हों यहां पर इतना जोर ते लिखा हुआ है सप्लेमेंट प्रोफेशन प्रोग्राम गवर्णेंट रिस मालेजमेंट कर रहा हुँ इसको वापस से देखना यहां पर उने लिखा है अमेंडमेंट्स और डेवलपमेंट फ्रॉम ओगस्ट 21 तू नवेंबर 2022 यानि कि यह आज से एक साल पहले तक के जितने वी अमेंडमे पैड़ेशन है यह सारी की सारी चीज़ है और रेडी मैंने आपके नोट के दर डाली हुई है जैसे अगर आप लोग नामिमेंट से पढ़ाओगा अपनने इटालियन कॉर्पेट गवर्नेंस कोड भी पढ़ाओगा अपनने फिन निश्कॉर्पेट गवर्नेंस कोड लिए आपने ये सारी चीज़े Japanese stewardship code यह हमने सब पढ़ पाई तो this is already done हमारे लिए 92 पेच के amendments नहीं है तो भाया हम इस sheet को अब कर रहे हैं delete वा ठीक सर अभी sheet delete होगे सर आपको पता है इन लोगों ने एक और amendment sheet भी है जो आप अगर अपने ही बुक के अंदर जाएंगे अपने इस के website पे जाएंगे तो supplements के head में इन लोगों ने December 23 करके डाला है और GRMCE सर यही वो amendments है जो हमें पढ़ने है और कितना amendments है क्या बोलते हो एनी गैसिस कितने amendments होंगे है यह amendments है जो हमें पढ़ने है कुछ में पढ़ने की तरह नहीं है निश्चत सिर्फ यह supplement आया है governance risk management का supplement government development from December 1, 2022 to May 31, 2023 सिर्फ यही है अच्छा इसमें भी देखते हैं amendment कौन से chapter गया है सिर्फ एक एक page का amendment है board effectiveness एक page के amendment में सर यहाँ पर अब board effectiveness देखें तो obligation with respect to employees including senior management KMP directors and promoter यानी की सिर्फ हमारे KMP का obligation क्या होता है वो यहाँ पर बताया गया है देड़ पेज का total amendment and your amendment sheet comes to an end again इसके उपर लिखेंगे अच्छा यह मैं करवा के दूँआ obviously this is not at all relevant कि इसमें कुछ भी नहीं है अपने लिखेंगे नहीं है यह बस तो this is not at all relevant but still हम करके जाएंगे नहीं करके जाएंगे मेरी जिम्मेदारी मैं आपको यह करवा के भीजूँगा बद यह सिर्फ लिख में अराम से कर देंगे so now I think I am very much clear मैंने आपको आपका schedule बता दिया है for marathon तो marathon we'll be starting with our board that is 3,4,5 we'll be doing risk management and we'll be doing either chapter 13 or 14 for today sure amendments यह वाले amendment मैं आज ही बता दूँगा तो आज के marathon day 1 का हमारे इसमेंगे तो आज के marathon day 1 का हमारे इसमेंगे है ठीक है जून 23 वेल एमेंडमेंट्मेंट्स अब यह बस यहां तक करेंगे और कुछ भी नहीं करेंगे ठीक है अच्छा अभी funding का मत भूछना funding का में funding बता दूँगा आपको आराम से यहां पर आपको चाहिए कि मैं आपके नोट्स शेयर कर दो मैं नोट्स शेयर कर देता हूं कि मैं थे टेलेग्राम पर डाल दिया है और आमारे टेलेग्राम पर ढल देंगे डाल जाए है कि तो भी यहां बैटे-बैटे क्या करें शुरू करें कुछ काम लेगे प्रभू का नहां पदारों झाल झाल अไинки वाट-वाट-वाट हेट सबसे पहले हरेंगे और करेंगेगी से करेटेरिख्रेटरी का क्रेटेरिटライ स्टैंड़ाओं sins को कि वे यूए करो कि आइए अचा एक कोपी और एक पैन और भॉट सारा पानी लेगे मेरे साथ बैठ जाओ प्रैक्ट कोई पैसे निगते ममई किसम मैंने कल चेक करा है खुद का वीडियो लाइक है झाले प्रबसा हाँ जी प्रदारे हाँ जी प्रदारे हाँ जी प्रदारे झाले भी प्रदारे हाँ जी जी फोसु करने साहत में चलेंगे किसी को सुसु तो नहीं आरही है कर ली सबने जी भदार नो फ्रस्ट चैटर वाट विल्डिसकस्ट इन तोड़ी दिसक्श्शन इन बोर्ड प्रोसेस तूस्ट प्रोसेस्ट नूस्यृश्थ अच्छा बापिश समय नहीं हम गड़ें तेक्रेटरिल स्टेंडर्ड अच्छा से अपने को त्रिफ क्या पढ़ने का है अपने को से अधर पढ़ना है एस एस वन इस चाप्टर से एक क्वेश्चन मिनिममम आएगा ही आएगा प्रीविस पेपर्स के ट्रेंग जाके देखें इन लोगों ने एसस मन को नॉट इवन किडिंग इन नए सिल्बस में एसस वन को चालिस पेज का कर दिया है चालिस तो मेरे हिसाब से यह अपने लिए बहुत अच्छे क्वेश्चन डाले अच्छा मैं आपको इसके अंदर कुछ फ्रैक्टिकल चीज़े बताऊंगा जो न्यू से लिए लोगों ने आड करिये जो इवन अपने बैच के टाइम में भी डि दिस्क्राइब करने की जरत नहीं है कौन से इसाफने जो कोalı करने की जरत नहीं है इस फ़ास्ट मेस्ट क्वेश्चन चैनन जन्नी बित आथ है कौन सी इसी गमनी से जिनको सेक्रेटरियल स्टैंडर्ड फॉलो करने की जरॉब नहीं है बहुत ही बढ़िया तो अविकार आज गिवन अगुड आंसर और इस बहुत ही बढ़िया ठीक है बहुत स्टार्टप्स को ऐसा नहीं है एक्जेंशन नहीं उनको एक नमबर एक नमबर एक नमबर काफी हथा काफी हथा काफी हथा तक सई जवाब आए हैं लेट मी जस्ट अड़िट तो यू बहुत ही मस्त तो याद रखना सेक्षन 118 क्या बोल रहा है सेक्षन 118 ने क्या किया उसने का every company एक चीज आपको सीखने वाली क्या है इसमें आपको एक चीज सीखने वाली क्या है section 8 companies जनो ने इफ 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 if they have not if they have not done any default in filing their annual return and financial statements तो अगर section 8 company जिसने अपने annual return और financial statements फाइल करने में कोई भी default नहीं किया है तो उनके उपर भी यहां पर SS1 का exemption आ जाएगा next किसके उपर exemption आ जाता है बबू OPC having only one director OPC having only one director please ज्यान रखना SS1 किन किन के उपर applicable नहीं हो रहा है it is not getting applicable on section 8 company it is not getting applicable on OPC is having one director एक सेकिद अगर मान लीजे for a matter of fact section 8 company ने default कर दिया SS1 applicable हो जाएगा मान लीजे OPC में एक सिदादर डिरेक्टर है SS1 applicable हो जाएगा तीसरा specified IFSC specified IFSC companies तो इन लोगों के उपर हम लोगों ने exemptions लगे दिये ये तीन segments है जिनके उपर आपको कभी भी सेक्शन एक सेस्मान लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी ये तीन exemptions है अगर किसी को नहीं बताओ तो प्लीज अपने notebook के अंदर ये तीन exemptions लाल दीजेगा section 8 is exempted OPC is exempted and specified IFSC IFSC means private or public it doesn't matter they are exempted बहुत है बढ़िया बहुत है बढ़िया सबसे पहले आपको यहां पर आना है इधर से बोर्ट प्रसेश तुरू सेग्रेट इस सब्सक्राइब फर्सक्राइब फर्सक्राइब इस जस्क्राइब वेस्ट मस्टाइम उन बहुत ही बढ़िया नहीं बाब ऐसे नहीं जी से सब्च्राइब देखन, बाब मेटिया है बाब करना है इस यह आपना है कर फोगी इस ज्द एडधेश टिरिक्टाइब प्रसे हौ कहरे हमा डू authority to call the meeting the chairman the managing director any director or the company did you hear my question so has given the correct answer at the first place any director has the right to call a meeting now what he does is this request this request this request and with the permission of the chairman and with the permission of the chairman meeting call okay first part seven man as a man now go and take it back to you because it's my theoretical question is my case-based question so any director can call the board meeting the first part second and he has to request to the company secretary and company secretary with the approval of the chairman calls the meeting is the work of cs is so not you know other than the chairman who's the managing director whole time director or anyone who's authorized he body simple what my next question is what if the director has requested to the cs and the cs has asked the chairman but the chairman refuses what if the chairman refuses now now what will happen now the chairman has refused and answer it's 4.2 yeah anyone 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 any one majority nahi sam mat karna acha ap dhekho yehi chiz hai jho aap loog ko yaha pere add karke nahi dhe gai thi just a minute just a minute a . . . . . , . , . , , , . इकदम correct तो इस बार में देखिए इन लोग ने काफी अच्छे additions करके आपको काफी clarity दिये मैं आपको exemption लिखा दिया, applicability लिखा दिये, committees पर लिखा दिये non applicability लिखा दिये आपको, now over here, see authority, सबसे पहली बात, यह first point सीखना बहुत ज़रूरी है, यह आपके notes में नहीं लिखा हुआ है, हमेशा याद रखना, कभी भी याद रहें, डिरेक्टर जब CS को request करेगा, it has to be a written request, if he is given an oral requisition, तो director की जिमेदारी है, कि भाईया, उसको एक written requisition भी देगा, अगर director return requisition नहीं देता है, तो company secretary का काम है, कि वो इसको आगे चल के लिखेगा, and फिर यह इसको chairman के पास लेके जाएगा, अगर chairman नहीं तो whole time director के पास लेके जाएगा, for their approval, now अपके सवाल थे कुछ, अगर मान लीजे, कि भाईया, आपके chairman ने, इसको refuse कर दिया है, आपके chairman ने इसको refuse कर दिया है, to convene the meeting, सभी बात है, अगर chairman refuse कर दिया है, तो जो CS है, वो इसमें क्या करता है, he should act as per the provision of the articles in this regard, अचा, यहां तक सबको समझ भाई है, कि अगर chairman ने मना कर दिया, तो फिर articles पढ़ने पढ़ेंगे, कि भाई articles क्या बोलते हैं, that would be final, articles में अब यह भी बोल सकते हैं, majority of the directors का approval ले लो, articles में कुछ भी लिखाँ सकते हैं, पि जो भी articles हैं, वो final, अचा, now next question, sir, what if the articles are silent, now, live अले बच्चों, I would want to know from you, what if my articles are silent, अब क्या करों, what if my articles are silent, अब जब तक आप लोग इसका answer लिख रहोंगे, तब तक मैं आपको बता देता हूं, अगर article silent है, तो chairman का call final होगा, यह meeting नहीं हो सकती, फिर डिरेक्टर चाहे, तो जैसे आप लोगोंने वो EGM के अंदर पढ़ा होगा, meeting to be called on the request, अगर request reject हो जाए, तो members खुद भी meeting बुला सकते हैं, वैसी, तो इनकी the articles are silent, the company secretary or the person authorized by the board in this behalf, cannot convene a meeting, request by the director, बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही बढ़िया, शौर तो ऐसे में meeting नहीं होगी, हम director को बोल देंगे, फिर डिरेक्टर चाहे तो खुद की meeting बुला सकता है, और अपने सब से आगे बढ़ सकता है, यहाँ पर CS आपके लिए meeting convene नहीं करेगा, SS1 calling of meeting comes to an end, बोलो दोस्त, क्या अपन लोग इस चीज को लेकर एकदम clear है, of calling of meeting, क्या हम लोग को यह चीज clear होगी, अच्छा अब जिन लोगोंने answers दिये हैं, साथ में बहुत सारे ऐसे भी थे, जिनके लिए कुछ नहीं चीज है थी, इस पर case based question बन सकता है, so आप सिरिफ आपको जहां मैंने पूने notes बनाया होना, वाप एक छोटे से bracket में एक चीज आड कर देना, ऐसे, पर कूछ से keyword Weekly 3. characteristic आपने छिएम प्रणप सहकं वाप च्वाहिं पनेशनेट से अरह उठम, कूछ से औम ही जञ्सेर कि श्युणिटर में टेंक श्यग्वेतर है, सजे लिए review, है ठो स्च laser श्युदब्धंख से श्युद्धर क्स्व्श्य। था श्युद्ध यफ淋 हमम ज अब यहां पर इसके आगे एक छोटा सा पॉइंट और लिख लेते हैं if refused then the CS should refer the article of association and if article of association is silent the meeting cannot be called the case-based question वह बढ़ी आसी चीज थी case-based question के लिए बहुत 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 बढ़ी आसी चीज थी ठीक है I've done writing people बढ़े आगे आदाए आए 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 परवानी इपने आपने अपने अच्छे से सीख के चलो जितना आए मना अए थिंग आप executive से professional में आते तक समझ गया होगे बहुत ही बढ़िया अच्छा आप अब आथे डे टाइम प्लेस मोड और शीरिल लंबॉर ओफ मीटिंग दे टाइंग अड प्र अच्छा फीक सेकंड प्लीज टेल मीं क्या एक बोर्ट मेटिंग किसी भी दिन पर कॉल करी जा सकती है यह जी जी एक जीज अपना आ जाते है अपने डेट टाइम पर टाइम पर डेट एंड टाइम तो क्या अपने एक चीज फाइल कर दें कि मीटिंग किसी भी दिन हो सकती है अच्छा अब बोर्ट मीटिंग भी अल्सों है ओन अन नाशनल हॉलिडेग दाट इस थ्री देज ऑगस्ट फुट्टी फ्वेश्ट जैन एंड सेग्ड ओक्टोबर उन तीनों पर भी हो सकते कोई दिख्कत नहीं है अब आराम से मेरी इस बात को सुनना it could be hold on anything including national holiday नाशनल स्व ठीक भी प्हाँ अची की यहां पर भी चीज नख्ये इंट विए अच्छा इसका इमिन जिसमें अपन अगरी करेंगे कि टाइम आपके साफ से आप कभी मीटिंग रख सकते हो क्यों कि बहुत बार ऐसा भी होता है कि सेम डे पर करते हैं कि दो मीटिंग के बीच में सफिशन गैप हो ताकि एक बंदा जिसको दोनों तरफ मीटिंग करनी है वह आराम से अटेंड कर पाएं आप से क्या करें वोकिंग आर्ज के अंदर मीटिंग स्टार्ट कर देंगा है अच्छा गैं दर मीटिंग क्यों इस Takes हम सिरे आपको ये बोल रहे है कि आप वोकिंग आर्ज के अंदर मीटिंग को स्टार्ट कर दो हमसे आपको यह बोल रहे है कि आप working hours के अंदर meeting start करो उसके बात चलने द्वारा हमसे it can continue even after the working hours there is no question to it एक नम्मर एक्दम clear है अचा ना हो अब आप नेक्स चीज़ देखार मान लीजिये कि यह जो meeting hold करिये पिनने this has been adjourned this has been adjourned now my next question is if this is getting adjourned अगर कुछ नहीं बोला जा रहा है तो next adjournment कब होगा आप बोलेंगे sir same time same place in the next week ठीक है बहुत बढ़े है so next week में same time same menu same place अग्रीड है अग्रीड है ना मेरा question सुनना can this adjourned meeting be held on a national holiday can this adjourned meeting be held on a national day तो अजर्ण होके मिया आई है पंदर अगस्त पे यह जरू क्या आई है बहुत ही बढ़े बहुत बढ़े यही इसमें एक ट्रिक थी एकदम से एकदम से बस तो जो लोगों ने आप इस इस वांसर दिया है इसका आंसर है नो यह national holiday पर नहीं होगी अच्छा शुड़ाइ गो अन दे प्रिसीदिंग दे दाट इस 14th August और शुड़ाइ गो अन दे सक्सीदिंग दे दाट इस 16th August बहुत ही बढ़े है तो आई तो आपर भी सब का अंसर है तो दिस वोड़ बी अन दे नेक्स सक्सीडिंग डे दिस वोड़ बी ओन दे नेक्स सक्सीडिंग डे दाट इस उन 16th और अउगस इस अगर आप लोग ने अपने कुछ स्मॉल बुलिटिन चार्ट बनाया है तो बस वहाँ पर एक च्छोटी ओनलाइं करके रखलीजेगा अच्छोट्यूंड जाने च्छोट बुलिटिंग तो अच्छों अच्छोटी तो बिधे हैं टेसे प्रहलें गैक्साट है था श्योट्यूड इसे तो अच्छोटे theoret मिधेट आच्छोट भीटंविटीं थाट्यूड च्योटी दिवयर थे त अब यहां पर एक वर्ड यूज हुआ था एड जो अच्छा यह जो मैं आपको सब एक बता रहा हूं न यह मैं एक प्लो पहले से बना के आया हूं जहां जहां पर यहां तो आज तक कभी केस्ट प्वेशन जाये हैं यह जिनका आने का चांस है तो मैं उन्हीं की साले पहले पहले आपके साथ टिपन ट्रिक्स कर रहा हूं फिर अपन आके जाएंगे ना एडजॉर्ण मेंट मुझे बढ़ाएगे कि एडजॉर्ण मेंट कौन और करता है इंडजॉर्ण मेंट कौन बहुत ही बढ़े है तो एजोन्मेंट इस बाइदा चैनल अच्छा नव अच्छा चेमन किन की चीज़ा के लिए एज़्चर्णमेंट और कर सकता है इदें Debuss लिए चीज़ां के लिए एज़्चर्णमेंट और सब्सक्राइ et वांटक pass दरनप्राइब ऑथब करके लिए iodर्णमेंट ऑ़बeton और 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 अच्छा और अच्छा और अच्छा एक सेखिर और लाक अफ टाइम और समस्पोर्स मेंजोर केडिशने अच्छ शारी और चेर्मटिस देंट हैं और आइस होगा ही होगा की जाओ पर भी बाकि किसी भी और matter में chairman adjournment दे सकता है याद रखना इधर unless dissented by majority unless dissented by majority quorum में तो पूछने की बात ही नहीं बाकि किसी भी अगर आपको adjournment करना है तो आप adjournment कर सकते हैं unless it is dissented by the majority जल्दी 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 बताएं आवी very much clear दोस्त आप इसको किसी को आड़ करना था प्लीज को आड़ कर सकते हैं जल्दी प्रफेक्ट आजए अच्छा देखें यही था फर्स्ट में डे टे टाइम में कुछ भी नहीं है एवे मीटिंग शाल भी सीरियर नम्मर्ट अ भी गन्वीन अट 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 अनी प्लेस ऑन अनी दे बस एक वो एट्जर्ण में वाला नहीं पॉइंट था जो आपने को करना था ठीक है ना, Notice, हाँ जी सर, नेक्स्ट अप अच्छा इसे, Notice के अंदर कोई ट्रेख नहीं है, कुछ भी नहीं है ना, Notice के अंदर, Notice of the meeting shall clearly mention the venue, that is the registered office, अच्छा आप कहीं और रखना चाहते हैं, आप कहीं और भी रख सकते हैं, और otherwise, to the venue of the meeting and all the recording of the proceeding, if conducted through electronic mode, shall be deemed to be at such place तो even अगर electronic meeting भी थी, तो आपने एक venue बताया होगा, तो सब लोगों ने चाहे electronic mode से meeting attend करी होगी, जो venue आपने notice में लेखा, that would be the place of meeting अब दोस्त, इसके अंदर इन लोगों ने अनेक्ट्रेशर ए दिया है इसके अंदर इन लोगों ने अनेक्ट्रेशर ए दिया है, आपने का सर, what is this अनेक्ट्रेशर ए, मतलब यहाँ पर इसके अंदर इन लोगों ने उन सारी चीजों की बात करी है, which cannot be discussed, which cannot be discussed on video conferencing, I'm sorry not on video conferencing, by circulation, I'm sorry, अनेक्ट्रेशर ए एक मिन आपको दिखाते हैं circulation वाला मैं आपको थोड़े सी दिर में वापस में लेक्ट्रेशर आउंगा, यह न, हाँ हाँ, वो हट गया, video conferencing में कुछ भी हो सकता है, I just use that word video conferencing, उसमें सब कुछ हट चुगा है, एक चीज जो मेरे को बहुत काम की लगती है, इसी second standard में वो है अनेक्ट्रेशर ए, अनेक कौन से मुद्धे हैं, जो circulation से पास नहीं हो सकते, trust me on this, I have a gut, कि इस ते मिलता खुलता कोई question आएगा, तो यह मैंना आपके लिए इसमें एक general specific matters, corporate actions and additional list डाल कर रखी हुए, और उसके नीचे डाली हुए है कि generally first meeting एंदर क्या discuss होते है, पांच मिनिट में बस इस अनेक्शर पर आते हैं, पहले उदर का एक topic खतम करते हैं, फिर नेक्शर आते हैं, notice in writing, of every meeting shall be given to every director, notice can be given by speed post, notice can be given, right, perfect, notice can be given by probably an email, a courier, hand post, now यहाँ पर एक trick question, सुनना, समयजना और आरान से जवाब देना है तर, let's say, if there is a director, यहाँ पर आपके articles of association है, अचा, आप article of association शनके लो, और company ने decide क्या हुआ है, that they will be sending, notice, by, speed post, they will be sending, notice, by, speed post, सुनना आराम से समझना और जवाब देना, जो director है, it has specifically come, and mentioned to the company, that he would be wanting, the notice, through email, और उसने अपना updated email भी दिया है, हमारा जो act है, जो हमारा secondary standard 1 है, यह दोनों ही allow करते है, sending of notice, by, speed post, and by, email, इस case में, the company, in the next meeting, उन्होंने अपने सारे notice, वापिस से, खाली speed post से भेजे, and email से नहीं भेजा, now please tell me, is the company in default, or not, is the company in default, or not, जब तक आर्थ लिखे, let me, आर्थ लिखे, हाँ जी, the company is in default, and you guys are correct, the company is in default, यह देखे, यहाँ पर, आराम से, एक मिनट देखीगा, यह notice का ही provision है, जो अपन पढ़ रहे है, ठीक है, दो मिनट देखे, एक नमबर हैं प्रणा, very good, जो एक मिनट प्रविजिन को साथ में पढ़ेगा, जन लोगो एक्जाम्पल के साथ clarity चाहिए, जो देखे लो, and then we shift back again to where we were, now notice in writing of every meeting shall be given to every director, by hand, by speed post, or by registered post, or by fax, or by email, or by any other mode, notice shall be issued by the secretary, or whether there is no, then any director or any person authorized to do so, जार दिनायासे, the notice shall specify the number, day, day, time and full address of the meeting, the notice shall inform the directors, that they have an option to attend the meeting through electronic mode, now the provision under the Companies Act 2013, the Companies Meeting of Board Rule 24, provides that any director who intends to participate in the meeting, through electronic mode, यह ध्यान दना अच्छे से, यह Companies Act है, SS1 नहीं अब Companies Act है, उसको साल की शुरुवात में, एक declaration देना पड़ेगा, कि वो ही सारी meetings, इक mode में अटेंड करना चाहता है, और यह declaration एक साल के लिए valid हुता है, यह याद अठना, provided that such declaration shall not debar him, from participating in the meeting, तो even if अगर उसको बाद में भी, फिजिकल आके अटेंड करना है, तो वो कर सकता है, पर electronic mode के application पहले देनी होगी, it's as simple as that, कि तुमने अगर face to face class दिये है, तो तुमको live का access है है, तो if you want, आप live भी कर सकते हैं, आप physical भी आसे, आइडिया इस, बस अगर आपको live करना है, तो आपको एक prior intimation देना पड़ेगा, now the notice of meeting shall be given, even if meetings are held on pre-determined dates, और at pre-determined intervals, I want you guys to remember this, तो अगर meeting का schedule आपने पहले से भी decide कर दिया है, तो आप भी आपको seven days notice देना ही पड़ेगा, देना ही पड़ेगा, देना ही पड़ेगा, there is no provision, कि क्योंकि meeting pre-determined थी, आप notice नहीं देंगे, a notice convening a meeting shall be given at least seven days before the meeting, आप चाहें, तो articles के थुरू इसका एक longer period भी बोल सकते हैं, यह एक बहुत अच्छी चीज है, जो मैं चाहता हूँ, everyone of you should remember this, मान लिजे कि आपने अपने बेहाफ पे, एक alternate director पॉइंट के रहा है, अच्छा, everyone who is watching this video, do you know who is an alternate director, everyone who is watching this video, do you know who is an alternate director, आपने बहाफ पर को डिरेक्टर रखके चाहरा है, आपने बहाफ पर को डिरेक्टर रखके चाहरा है, एक नमबर ने हा, बहुत ही बढ़े हा, so now over here, where an alternate director has been appointed, the notice should also be given to the original director, at the same time, when notice is given to such alternate director, do remember this, original director has the right to know, कि कब कित्ती meetings हुई, कब इसने अटेंड किया, कब इसने अटेंड नहीं किया, and everything, अगर alternate director है, तो notice की दो copies मनेंगी, एक जाएगी, outside India वाले director, जो हमारा original director है, और एक हमारे alternate director को, like other directors, the original director should have the knowledge, on the development and decision taken by the board, ठीकिनाओ, एक illustration देख्थे, the article of association of XYZ Ltd. provides, that all notice of the meeting of the board and the committee, shall be sent to all the members of the board and committees, by email, or through speed post, or registered post, with acknowledgement, accordingly, the company is sending notice through speed post, to all the directors, तो articles में लिखा था कि notice कैसे भीजा जा सकता है, बहुत ही बढ़िया, पर अभी company ने क्या decide कि हम कैसे भीजेंगे, हम speed post से notice भीजेंगे, now however Mr. A, जो एक independent director on the board, has requested company to send all the notice to him, through courier at his office, ये लोग वैस्ते speed post से भीज रहे थे, Mr. A ने बोला कि मेरे को courier से मंगता है, so since Mr. A has specified a particular means of delivery, the company should send a notice of meeting through such means to him, this is what I was wanted to tell you, अगर director ने अपना means specify किया है, तो जो director बोल रहा है, वैसे notice भीजना होगा, ठीक है, पॉफेक्ट है, येस खुश, नोट वरिया, I'll be covering everything possible, तो आपना डारेक्टर ने आपके समर्पना means रखा है, तो ये वैसे ही पूछना होगा, वैसे ही भीजना होगा, वापस आजात है, so now for those who want, आप एक छोटा सा नोट लिख सकते हैं, notice is sent, as per the, mode prescribed, in the article of association, however, if the director has required any other mode, then the company must send notice as per the request of the director, yes, if he goes beyond the specified modes, then it is at his own cost, जो SS1 ने रेकेग्नेस किया है, उन में से क्यों ना चाहिए, करेश्ट में इसमें ब्रेक में अपलोड कर दूँगा, ठीक है, ये जैजे, बिल्कुल नहीं सकता है, done, ये सब लोगे लिख लिए, आगे बढ़ें दोस्त, done, आगे बिढ़ेंगे, अगे बढ़ेंगे, अगे बढ़ेंडा, एके मिनेटा, भाई पानी विखर होपर, आँची, जी सर, अजेंडा, नोट्स, ओन एजेंडा, आचाहिए, सेगेंड़, एजेंडा, ऐजेंडा के अंदर सिर्फ क्या है, the matter is to be discussed in the meeting, अचाहि, पर जेंडा, एजेंडा, अच्याहँ, आजेंडा, अजेंडा, एजेंडा, ओन् एजेंडा, आणि Katrina लिए घरींदोंने , अगा अन्लेस दाटिकल फ्रवाइट फर लॉंगर पिड जनरली जब नोटे साता है साता में अजन्ड एंड नोटे ने जिंड आता है तो कुछ भी नहीं आगर पाल लीजिए कि आपने यहां पर नोटे इस एक्स्प्राइशन तो थेल्द है बीजिए विसніст valleys ग кого फॉ sun, ऑचीव इच इपर इन आपर शै। विसंड शैज लॉट इंट शॉट ये यू जिंख exhibition 1 एंड बहुत कउया है है या ने आटम बहुत is the agenda any item which is not included in the agenda may be taken up for consideration any item which is not in the agenda may be taken up by the chairman with the permission of the chairman and with the consent of majority of the directors present in the meeting so please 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 is cheese ko apne notes me a person and care kega any item not an agenda maybe taken up in the meeting may be taken up in the meeting may be taken up in the meeting a with the permission of majority plus chairman is yes तो यह अगर आपके नोट्स में नहीं लिखा हुआ था तो प्लीज को आड़ कर देगा और दो मुझे लगता है कि आपने लिखाई होगा ड़न चलो बाइब आगे बढ़ेंगे अच्छा ना अगर मान लीजे कि कोई आपने दो लिटर पाने कीघर नोटर हो हो एक मिणा हंस की ना बाइब मेंग्स्या दो ब्लकार मेंगे तो अगर मेंगे आपने लिखा थोतर बाइब एक मिक्स अगर रूबिसेटा अथे नोटिस अग चेर बीचे भिल if it is an urgent matter, now I have a question, urgent matter की केस में, it should be ratified, it should be ratified by one independent director, it should be ratified by one independent director, okay, done, if any shall be present at such meeting, I have a question, what if there was no independent director available in the meeting, okay, okay, at least for the majority directors, मेरी बार वापए से सुनना, we do have an independent director, we do have an independent director, इस मीटिंग में independent director नहीता, समझेंए उके, we do have an independent director, did you get me my question we do have an independent director the only problem is that he was not available in the meeting वादी मिन्या राशिश एक नम्मर है पॉर्फेक्ट तो ऐसे केस में नेक्स्ट बोल्ड मीटिंग देनी जाते हैं तर्कुलेट करेंगे और अप्रोल ले थाइटी सब्सक्राइब तो बाकी सब्सक्राइब इदम ही सही थे तो मैं से विसका ट्रेटमेंट लिख रहा हूं यह पर दोस्त अप्रूवड बाइअ मेजॉरिटी कि अपूद बाइअ मेजॉरिटी और राटिफाइड मेटिण डिकटर कि अपान सर्कुलेशं ठीक यह अगई सब लोग सही है अब यूद छो आगे विदेंगे अच्छे बिल्कुल में ना को है आपको बता है कि फर्स्त मीटिंग विजन थारटी देज हो जानी चीए पर्स्ट मीटिंग किते दिन में जाने ची विदें 30 डेस के अंदर हो जाने ची एक नंबर बदान चो बहुत बढ़े हैं दन पथा रहे तो नाव फ्रिक्वेंसी ओफ मीटिंग्स नाव कमने को चार बोट मीटिंग्स करनी है तो इन कॉर्परेशन से 30 डेस के अंदर आपकी फर्स्ट बोट मीटिंग हो जानी चीए मिनिमम साल में आपको चार बोट मीटिंग्स करनी है हर क्वार्टर में एक बहुत बढ़े है फोर मीटिंग मैक्सिमम नहीं है पूर्वी मिनिममम है इसके अंदर कुछ भी कुछ भी कुछ भी कुछ भी ऐसा नहीं आने वाला सिर्फ एक क्वेश्चिन का आंसर में वो करते ना आपको साल में चार बोट मीटिंग करनी है सब्सक्राइब करते हैं तो इसके अंदर क्वेश्चिन काउंट होगी या नहीं या फिर मुझे इन कॉर्पेश्चिन वाले एर में पाच पूट मीटिंग करनी है और भी से जल्दी बताते हैं कमिटी मीटिंग में कुछ भी नहीं है जित्ती मीटिंग्स आपको सही लगती है आपको अपने इसाब से करते रहना है इन लोगोंने प्रेस्क्राइब क्यों है कुछ लोगों के लिए हां जी बड़ाए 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 इंडमेन डिरेक्टर्स की साल में एक मीटिंग एक लिएस वांस बहुत ही बढ़िया परफेक्ट ना अच्छा इप आस्क्यू क्यों आपकी फॉर्स बोर्ड मीटिंग है जिसको आप हाइप कर रहे हो इच्छुद बड़ान विदिन थर्टी देज यह वाट आर्दम मैटर्स तो बीडिसक्स्ट इसक्या इसक्याद आर्ई इसक्याद टीक्या आरे इसक्या और इसक्याद बड़ान आर्दम मैटर्सी टो बड़ान डिसकोप्त अधिवन इन अनेक्स्चर बी पर्फॉर्मेंस अब नदी कंपनी के इंकॉर्परेशन के पहले पर्फॉर्मेंस रिव्यू कर लोगी बाठा का जो सब्सक्राइब के मार में पूमा का रुप जाओ थोड़ा चलो यह देखो एक बस तिफ लिट्ट देख लो एंड शी दिस वाँ कि पर्फॉर्मेंस अब यह दो एक नमबर है एक नमबर तो बस यह आपके लिए सामने रखी लिस्ट एक बस तिफ लिए अजुट पर्फॉर्मेंस रिए अजुट आप यह द आप दिस इसमें इतने सिंबल को समस्ट आते हैं इसके बाद आप नेक्स आ जाते हैं को रम के उपर आजए एक मिन्ट दोस्तों बहुत सारा पानी पी ले आए यह सिर्फ एक दूसू ब्रेक लेने वापने से रिज्यूम कर लेते हैं डॉट से पांच्ट इस नोट अब रेक वनली असूसू ब्रेक बाक दास पूल है सो रइंगर हो है है तो तुम में रपानी पीलो तो तुम में रपानी पीलो झाल झाल तुम में रपानी पीलो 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 झाल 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 ए दॉँट खयाओ अ गाल मुटे बाले लेकाओ न वक्गोर भी वन्या वाजरे घाए भेलोग एकश्म कि लिए तर्स्यी स्क्रमा खीं आँ कि बहुए लाइे खा stating भी लिए और में आपकोन दन कहसी क्या करना छूँगल प्रेटरी लुक्स फाइन जब आने पीने का ब्रेक लेंगे ना तो याद से बताना कि अपन लोग प्रेश्टी जाके देखना कभी यहां का बातरूम देख लिया ना तुम दोस्तों मिनिट लेट होगे तुम भाग के यहां से फ्लोर से फिर्स्ट फ्लोर जाना पड़ता है यार ऑफिस में कि चलो सर्कार पदारे है अजी सर्कार अच्छा अभी तक कोई भी डाउट कुछ भी नहीं आगे बढ़ सकते हैं कि मढ़ना आकरे लांज ब्रेक लेते हैं फॉर्टी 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 मिनिट्स में कि में कि ने यहीं वाले बढ़िया हो पर तुम क्या ही सब्सक्राण चलों कर देथा इसरी। कि अच्छा हम कहां थे हम कहां थे ब्लम्क कहां थे उन कहां थे ए गुलू मैं तुमको पूछा था पूर प्लस बान और टोटल पूर अंसर दिया था तुम लोगों ने अच्छा जो भी आंसर दिया वा इसका अंसर पाइफ होगा ठीक है तो जिन लोगों ने पांच बूला वो बिल्कुल सही थे तो जिन लोगों ने पांच बूला वो बिल्कुल सही थे तो चले पाथा रहे हैं सक्षिन 173 दा जी पॉर्फेक्ट अगे थे तो आँच एक अच्छ रिवार जान्वर स्थी तो जानवरी थेश्ट विल्कुल्ड करने तो अच्छ पिर अच्छ इक बात आँ पॉरम शुँद भी प्रेजंट आज पांच आइन अस तर्ट the meeting and not at the commencement of the meeting so a director shall neither be recognized for quorum nor he shall be entitled to participate in respect of an item of business in which he is interested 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 company if you guys remember this in case of private company a director shall be entitled to participate a director would be entitled to participate after disclosing his interest in respect of search item after disclosure of his interest sure enough you have to understand anyone who has been entering the meeting through electronic form does he also form part of the forum and the answer for that is definitely going to be yes it should be present throughout interested directors not to be counted or allowed to vote exception private company but it's not illegal in it yeah he can participate in the meeting participate participate just participate yeah directors participating through electronic mode shall be counted for the purpose of forum sure like meeting of the board of the group LODR में integration 17 के अंदर बहुत ध्यान दिजेगा बहुत काम की चीज ह्या है the quorum for every meeting of the board of directors in the top 1000 अच्छा इन अब top 1000 to 2000 करने की ज किरूधत नहीं क्योंकि 2019 2020 का थ हा impact 2020 ऑफिसलि के बात तम फी सी दोनों के लिए होंगा था तो पहले सिर्फ top 1000厲害 अगे इसके बाद aja from 1st April 2020 यहां पर अपने को काम की जरौत पड़ेगी यहां पर तौप 1000 अग की तौप 2000 तो अब सिर्फ उन के डारेक्ट लिखने की जरू है अब डारेक्ट लिखोगे तौप 2000 का जो कोरम रिक्वारमट है और विल्ट वी रिए डारेक्टर्ट विचेवर इस यह यह जान बहुत ही बढ़िया सर विकास सरकाल बोलो थे कि इंट्रेट से दा रेक्टर कें वोट इन दा इसलोजर नहीं ऐसे नहीं रोता मैं दब विकास इसको पूरे कंप्लीट राउंड सरकल बना जिता हूँ तो if a director in a private company has disclosed his interest he is eligible to participate in the meeting participate is कि वो भी deliberately बात कर सकता है वो आपने suggestions दे सकता है, discuss कर सकता है and he does not need to be removed from the company if allowed by the directors और if allowed by the articles the directors have no problem कि एक interested director can vote then he is eligible to vote as well तो इसका पूरा सरकल ऐसे इसे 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 होता है ठीक है? ऐसे इसे मुस्कान, you can मुस्कान, you can इसमें अपन दूर से chapters भी discuss करने वाले है इधर वाले बालग बाले काओ शुरू करते नव, a director shall neither be recognized for quorum आजे और एक सिगे न सुदान शूबाबो तेरे question का answer है a director shall neither be recognized for quorum एक सिगे न एक चीज में सोगी यार इन से बाते का तेकरते है one third or three director which is higher at least one independent director चाहिए in the meeting, this becomes the code ठीक है, एक मिन तेकता है now the top two thousand one third or three directors whichever is higher, at least one independent director ये होना चीए now, a director shall neither be recognized for quorum nor he shall be entitled to participate in respect of an item in which he is interested यहां तक सब साथ है he won't be counted for quorum, ये तो सब उपर जा सही है however, in case of private company a director shall be entitled to participate in respect of such item after disclosure of this interest for this purpose, a director shall be treated as interested in a contractor arrangement हम कम मांते है ये बाहत इम्पॉर्टन चीजे जानना कि when do you say that the director is interested when do you say that the director is interested into or proposed to be entered into by the company ध्यां दिना सिर्फ एक नम्मर यादर करे 2% so now, with any body corporate if such director along with you know other directors ध्यांस देखना if such director alone if such director alone or along with other directors मतलब alone में भी and cumulatively भी if they are holding more than 2% of the paid-up share capital of the body corporate और he is a promoter और manager और CEO of that company तो या तो आप alone या फिर बागी directors मिलके सामने वाले जीजेस कमनी के साथ ट्रांसेक कर रहे हो वाँपे 2% या जादा की paid-up capital होल्ट करते हो या फिर आप director alone या आप directors मिलके सामने वाले अंपनी के promoters हो तो हम माल लेंगे कि you are interested जल्दी से बोलना क्या बापो interested का मतलब एकदम clear हुआ चौर बहुत अनिफ दाइटम दो बिजनस इस अर्लेटेट पार्टी ट्रांसेक्शन तो उसको मीटिंग में प्रेजेंट रहना भी अलाउट नहीं होगा डिरेक्टर्स पार्टिसमेटिंग थ्रू इलेक्रोनिक मोड इन मीटिंग शाल बी कांटेट पर दो पूरम अन्लेस देया एक्स्क्लूद बाइट प्रोविजन और वाइट एक्ट पर एनी एक्सवाइजी पॉपस यह सब अडिशनल है अब अनलोग थोड़ा जादा पढ़ रहे हैं इसको मैं थोड़ा और करवाना चाहता हूँ अब अपने अधिक सुदांशु का एक क्वेशन आया था नाओ विद अनुमर अफ डिरेक्टर इस रिदूस्ट बिलूद मिनमुम फिक्स्ट बाइट अपको थे अनुमर नुमर अफ डिरेक्टर चाहिए थे उससे नीचे आ चुके होगा नो बिजनर शाल बी ट्रांजाट अन्लेस नुमर इस फिर्स्ट मेड़ बाइड रेमेनिंग डिरेक्टर या तो अब अधिशन डिरेक्टर से पॉइंट करो और नहीं तो कॉल अजनल मीटिंग अपॉइंट नुमर अपॉइंट नुमर इसके लिए एक चोटा सा इलस्ट्रेशन भी देख लेते हैं इफ आउट ओफ देटल स्ट्रेंथ दिहां दिना इफ आट अट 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 फिप्टीन डिरेक्टर अच्छी चीज आँ इन जर्नल मीटिंग पॉर प्लेसे दार विकेंट अचा था कि हम लोग मैक्समुम कितने डिक्टर से पॉइंट कर रहें फिफ्टीन अपॉइंट कर र अधे घंटे बाद यहां पे भी ब्रेक हो जाएगा तो भले आप पहार अभी कर लो अधे घंटे बाद अंदर कर दोगे ठीक है ना आधे घंटे बाद ब्रेक रहेगा ठीक है मानी आज़ा हाँ जी सो इस टोटल स्रेंथ इस फिफ्टीन जो फिक्स किये कंपनी ने इन जनल मीटिंग अभी चार प्लेसे वेकेंट थे तो अच्छो स्ट्रेंथ अव बोड़ फॉबस अव काउंटिंग दो कोरब शुड बी 11 और नोट 15 यह फर्स बात याद रहे है कि जनल मीटिंग में कमनी डिसाइड किया था कि हमारी स्ट्रेंथ हम कितने डिरेक्टर की बनाएंगे 15 डिरेक्टर की बनाएंगे पर आज अपनी में कितने 11 तो हम लोग 11 का वन थर्ड काल्पिलेट करते हैं ठीक है 174 एक सब्सक्राइब यह तुमको आता है डन है अब सुधान्शु का नेक्स्ट क्वेश्चन यह वाला वेर अट एनी टाइम दे नमबर अफ इंट्रेस्टेट डिरेक्टर एक्सीड और इवल्स टू थर्ड अब दिक्कत क्या हो रही है क्या आपका कोरम यह फॉर्म नहीं अब दोस्त यहां से प्लीज यह अपने नोट्स में लेके जाओ प्लीज जाके अपने नोट्स में लेको इप दो इंटरेस्टेट रेक्टर लेक्izen और खेताफ विः प्लीज ओू र Ты्ट्रेट्रेट इंट अन रेक्टरट टस्लीज Smõ कि नॉट बिंग लेस दान वूट फॉर्म कोरम अच्छा यहां पर मेरे सवाल है ठीक है तो बहुत ही बिल्कुल पॉफेक्ट एक नमर्स द्लान शो अच्छा आप एक सही नहीं मुझे बात बताओ अगर दो भी इंट्र दो भी अनिंट्रेस्टेट नहीं अब सिर्व एक ही है जो अने an reader है तो इसमें क्या करूंगे तो इसमें क्या करंगे पर च वही बात सरेगे सब हो या एक हो शाह ने कंद अब अब साइते ल्यान से काइस में दियु यह वोगी लिए वी टो ब्रेंगे पड़ के अप लिए क्लिक जाय में लुट विए लुट टॉट विए के से नंबर के अट्या में घुट कर टूट अट बूसे बहुत इपड़े है एक इनम लाइव अले बिच्छो क्या सब इधर तक अग्री करते हैं विधिस स्कूरम आउसो कमस्टो एन एंड ना बहुत इपड़े है ठीक है, attendance फाल्त हुय है एक attendance register maintain करना उसमें सारी details वना देना यही तो नहीं पता था ठीक है नाउ can this attendance register can this attendance register be inspected yes this is open for inspection by the directors even याद रखना if a person even if a person has ceased to be a director he still has a right to check this register कौन से वाले ताम के लिए जास ताम पे वो डिरेक्टर था he shall be entitled to inspect the attendance register of the meeting held during the period of his एक लंबर दोस्त अच्छा इसके आगया जाते हैं चेर्मन पर चेर्मन बहुत लिए पासे है so the chairman of the company shall be the chairman of the board वाओ तो if the company does not have a chairman the director may elect one of them to the chairman of the board कितनी बड़ी बात बता दी हैं लोक रहे हैं तुम सोच सकते हैं गभी the chairman of the company is the chairman of the board and if let's say कि company के पास अभी खुद का chairman नहीं है तो directors अपने मेंसे किसी एक director को elect कर देती है as chairman just like a wow तो एक रहे हैं so elegant so beautiful okay so meeting of committee is set so chairman of the committee shall conduct the meetings of the committee if no chairman has been elected और if the elected chairman is unable to attend the meeting the committee shall elect one among them into among themselves as being the chairman of the meeting ठीक है पाहती time पास चीज़ा I am not going to waste time on this अच्छा I have a question let's say that a committee does has a chairman but the chairman doesn't turn up let's say that the company does the committee does has a chairman but the chairman doesn't turn up in the meeting तो कितनी देर वेट किया जाए उसका before probably electing a new chairman let's talk about Elodia आए पनौती की बात करी पनौती का होन मेरे पिया रंगूल किया है वहाँ से टेलीफोन तम्हारी याद सताती है यह विवे भाई मैं कहा हूं अब दिल में तेरे दिल में 15-20 मिंट दे दे बस एक चाप्र खितम कर दो फिर आओ अच्छा विकास ने भी फोन किया मेरे को और बोला कि एक ट्वेल थर्टी ट्वेल थर्टी फाइफ पॉट्टी के आसपास का ब्रेक ले पंदर में दौर पढ़ा ले ना बच्चे फिर साथ में ब्रेक लेते हैं कि वापिस बुला आपनी बच्चे फटी हुए इनकी वापिस आइंगे अंदर कि बुला ना रे आज का दिन का आज मेरा मैरतों ना रे बाकी में कभी बोलता है नहीं भाई जेरेंसी आजा स्टूडियो में थाड़ फ्लूर पे हूं आजा आजा तो आजाना मैं नेरी माइक बंद है तो आजाना याज तो पंदा मेंट तो जाओ जा खट्चों इनकी भट्टी विए सच में तेहरी की नमींके भट्टी हुए आज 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 अज तो हम तो हम कहां थे 5 minutes for board meeting वादी बीडिया एव्यवन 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 तो पांच मिनिट के लिए वेट किया जाता है बूड मीटिंगे इसमें पांच मिनिट के लिए वेट किया जाएगा उसके बाद यह बाट तो यह बात तो लख्या है कि मैं चेर्मेन नहीं बन रहा क्योंकि वन्हें कभी मैं चेर्मेन इलेक् भी होगया तो मैं जीवन मुपी चेर्मेन नहीं भाए पाऊँगा Okay now, passing of resolution by circulation अच्छा दोस्ते, passing of resolution by circulation is really really simple but it's important इसमें मेपक आपको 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 बताता हमाए नेक्शर A के ऊपर बात करने है इसकी बात तरी हम गलती है लिए एंपर जा चेहर इनेक्शर A 15 minutes for general meeting okay now, so the chairman of the board, if he is not there, the managing director, if the managing director is not there, the whole-time director ठीक है एनिवन अधर दिए इंट्रेस्टेट डिरेक्टर वो चाहे तो वो क्या कर सकता है ड्राफ्ट रेजलीशन अच्छा विपल सर इस पर्फेक्ट पर उनका पॉइंट करेंगा कोई चले प्रपिक स्टार्ट करते हैं मैं बात कर रहा था इसमें ड्राफ्ट रेजलीशन क अगर चैमन नहीं है तो उनकी जगाप पे कोई मैर्जिंट डिरेक्टर और इन इंट्रेस्टेट डिरेक्टर इपी वांची करेंगे सारे के सारे डिरेक्टर्स के अंदर कर देंगे तो आप ड्राफ्ट रेजलीशन भीज़नेंगे तो अल्डेक्टर्स वेंगे तो अप्रफ्र बॉट बॉट पर पर्टिक्लर बिजने वांची अच्छा दोस्ते इसमें कुछ चीज जो आपको याद रखने वाली चीज अगर इसकी क्लिप किस्ती ने विपुल सरको भीजि कि कौन से ऐसे मैटर्स है जो सर्क्यूलेशन के थूरू डिसकस नहीं होने चाहिए कि अच्छा अब यह सिर्फ एक मिनिट देख लूँ अब यहाब अगट फीलिंग यहां पर आपके सामने एक इसा मैटर लिख देंगे बिच चैन नॉट बिसक्स तुरू सर्क्यूलेशन अब बोल देंगे दिरेक्टर्स इसमें जो मुझे केस बेस के आने के लिए बहुत अच्छा लग रहे है मैंने वह यलो माप किये बस वो ध्यान रखेगा कभी भी सर्क्यूलेशन से अप्रोव नहीं होते हैं आपकी फ्यनाशल स्क्सक्राइटमेंट्स या आपकी बोर्ड रिपोट कभी भी सेनसे इंगे सटोड़ी अगर आपको सेक्रेटिर ल ओड़९ह थां कभी भी सर्क्यूलेशन से नहीं होता इसंपर छे लगता है यह जन्रल के तीन पॉइंट्स है जो मैं आप से याज रखवाना चाहता हूं तो बहुत ही बढ़िया तो नाव यह तीन चीज़ें ओवर हें अच्छा दोस्त अगर आपको बात पहले सी बता थी और यह अल्रेडी रिटन डूंट राइट दोस वरंट आवेर आई सो इधर अपने महां पर यह जो जहां पर अपने बुक में लिख रहा हूं ना वहां पर लिख दो कनेक्स्चुर ए आइटम्स प्रोहिबिटेट थाली कि मैं दो तीन आइटम्स बता रहा हूं न वो लिख लो जन्रल स्पेसिफिक लिखने की जरूत नहीं आइटम्स प्रोहिबिटेट ऐसे करके minutes of audit committee approving financial statements और थीसरा अपॉइंटेटर और इंटर्न ओड़िटर और इंटर्न ओड़िटर विपल सर से गई पड़ानी पर उन्हें जान पूरा गया हूं थांक्यों हरे ने हीव टीचिस अमेजिंगे इस ज़्टाइट मैं से थोड़ी मस्ति जादा करता हूं अब स्पेसिविक में आते हैं आप से बहुत से याद रख्मानी अचा देखो जैसे डिबेंचर इशु करना इस बेरी नॉमल आप कर सकते हो बट बॉरीं मनी अदर्वाइस देन उस्टेंटर रिक्वार्स रिक्वायर्स अब मीटेंग जहां पर आप इसको डिसक्स कर सके हैं शौर इंवेस्टिंग दफाट्स तो फर्स्ट इस बोरेंग मनी थेकेंड इन्वेस्टिंग फंड्स थर्ड इस ग्रांटिंग लोन्स और गिविंग ग्यारंटी ठीक तुसर तीन चीजी थी फर्स्ट ब अगर आप देखें तो पैसे भी बात है बॉरो करना लेंड करना इन्वेस्ट करना दोनों में तीनों में पैसे भी लें देन हो रहे हैं ठीक हैं मेकिंग पॉलिटिकल कॉंट्रिबूशन हां लिमिट हटा दो पर नाटक अपने पूरे रखें तो यह चार चीज हैं अपने अपने केमपी के लिए सर्किलेशन नहीं चलेगा अपने अपने लोग करने वाले हैं वह फिजिकल मीटिंग में डिसकॉस हो सकता है सर्किलेशन से नहीं तो सर यहाँ पर मैंने आपको 6 पॉइंट जात रखेंगे साथ पॉइंट जात रखने के लिए बोले हैं पहला बॉरेंग फंड्स अपार्ट फ्रम डिबेंचर्स टेकेंड इंवेस्टिंग फंड्स तीसरा गिविंग लोंस और गिविंग गैरेंटी चौधा मेंग पॉलिटिकल कॉन्टिशन पांच भा आपके KMP से रिलेट करता है जल्दी बता दो थोड़ा सा और बाकी इसमें दो कॉर्बट अक्षिंस तो बाइबक भाई भाई यह तो यह पांचों भी इसके अंदर आ गया इस बार पांचों से आ गया गया इस्विंग ऑफ सिक्योरिटी जाए गया मर्जर डी मर्जर अमल्गमेशन आ गया डाइवर्सिफाइग और टेक ओगया तो क्या कॉर्बट अक्षिंस में मैं आपको दो चीजे लिख लो अब अच्छा रीकंस्ट्रक्शन लिख लोगे तो सब भी आ गया रीकंस्ट्रक्शन में अमल्गमेशन भी आ गया मर्जर भी आ गया एक और भी आ रहे है इस सब आजएगे तो बाइपक एंड रीकंस्ट्रक्शन यह दो लिख करें तो अच्छा यह आपकी लिस्ट्रक्शन इसकी मुझे जरूती है बस उपर वाले सेग्मेंट की जरूती है शौर पीबल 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 जल्दी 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 बता दीजिए यहां तक अपने अग्दम तगा टक क्लियर है यहां पर मैंने आपको एनेक्श्चर ए लिखवाया है प्लीज इस एनेक्श्चर ए को अच्छे से अपने रिदय में बसा की जागेगा ओके प्रोसीजर कुछ भी नहीं है अच्छा क्या रेसिल्यूशन शुट भी सेंट टू अल्ड डिरेक्टर अच्छा इस अच्छा इस नंबर से स्टार्ट किया उससे बढ़ रहे है उपर कम नहीं हो रही है कि तो भडी हुई अच्छी खासी है हां तो बस एक पांदस में लेलते हैं कि अच्छा आप लंच ब्रेक निया है अच्छा टी ब्रेक है वह तो अब भी ली प्रॉब्म नहीं है तो भाई लोग एग चाय का ब्रेक तो आपन भी लेई सकते हैं मेरे को लगा लगा भूल रहा है तो अभी आए तर दसवन्न में ले लेए ठीक है तो र्ञृटू सीन्स जने त्यूर्पाइस इंक्लूडफी यॉर इंट्रेस्टेिक इंक्लूडब इपाज चोब भी जना है चले एक सेई एक स्टु ट एक क्वेश्टन का अंसर कहने छाट भड आश resolution so a draft resolution is sent to all the directors right including interested directors a draft resolution is sent to all directors including interested directors there are total 15 directors out of which 5 are interested directors so the majority would be approved by 8 directors right considering everyone has responded 5 to interested so the majority is 6 directors right so the majority is 6 directors now total voting may 7 directors 7 directors have voted approving the draft resolution in the total 7 directors have voted approving the draft resolution however 6 directors 6 directors however 6 directors Sunna and Semi Kapooram have opposed and stated that this matter should be discussed in a board meeting in a board meeting and not by circulation this go thoda or difficult in 6 may say 5 are interested directors please come up interested directors please come up with the answer what is the resolution valid or would be discussed in a board meeting let's give us give us झाल झाल इसका answer है it would be discussed in the board meeting it would be discussed in the board meeting why did I give you this question why did I give you this question when not less than 1 3rd of the total number of directors require the resolution and circulation to be decided at a meeting the chairman should put the resolution for consideration at a meeting this 1 3rd can also be the interested directors क्योंकि interested director is not eligible to participate in the meeting however if he says कि यह matter ऐसा है which I want कि इसको बोर्ड डेलिबरेटली बैट के डिस्टेस करें मैं इसको सर्गिलिशन में नहीं करना चाहता he has the right शौरनर he has the right तो ओवर है अगर आपको ऐसा लग रहा है यह पास्टों interested director है इसके interested दिरेक्टर है इसके interested दिरेक्टर से कोई नहीं हो था interested directors are not eligible to vote however they have a right कि वो यह बोल सकते है कि इस matter को कहां discuss किया जाए board meeting के अंदर ही discuss किया जाए right so while counting opposition that is one third interested uninterested देखने ही जरो नहीं है total directors का one third देखना है 15 directors का one third five होता है यहाँ पे अच्छा है लोग ने पोस्किया the question comes to your hand everyone very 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 clear जल्दी बता दो ठीक है minutes में कुछ में नहीं है minutes is just a read you don't need me in this तो अपन next अभी वापस मिलेंगे recording of minutes पे ठीक है so let's take a tea break and those who have had tea you can take a 30 break पन्दमिन बहुत है so let's resume at 1247 over 50 गरता है cool people I'll see you around वापस आदा ना सबके सब तू कसमें मेरी झाते है हुआ है you झाल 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 नीचे चार्जिंग पिलावाँ ना तो अवाद जश्टाट होती है अब आपने प्रसाद से वैसे भी है विची चिशी सेट है नहीं लुटि अब ने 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 कोशी शुडियो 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 रोड दिख रहा है बच्चो हाय बोलते था ऐसी अच्छो बच्चे इथार है आई बच्चो आब आज से पैसान की बता दो कौन है मान जाओ में चुरो तुम को हमारे टीम के गबबर सिंग आया है भही आपर दा बॉसमान है विश मैधार हुए अब तो आप दिख भी रहो क्यामरा में सब खतम करने भाई कुछ छोड़ मत देना किसी गरीब बच्ची ने मेरे लिए कुछ टेस्ट के लिए बनाया हो ना एक बाद सार टेस्ट कर लेंगे न उसे ये भी ना बता बच्ची बच्ची मुझसे टेस्ट पूझेगी अरिश्टा तो एक प्यारी सी बच्ची ने जी एक प्यारी सी बच्ची ने मेरे लिए दिवाली पे कुछ मिठाई बनाई तो बिचारी क्योंकि मेरी डाइट चल रही तो जाद नहीं से एक एक मिठाई बिचारी लेके लिए ये नाशनल लेवल फाकेंटी है पहले तो तो सारी बिठाई ये खा गया क्या कहा रहा है वो दर सुन तो हमारा सेक्सी टीचर है आपनी बॉडी मेंटेन कर तुझे शक्र नहीं खानी है तो जाद बच्ची को मैं बता पाऊं कि मैं बिठाई टेस्ट में कैसी थी बस और कहता ही नहीं और लॉलीपॉप चूस रहा है लॉलीपॉप पान अच्छा लगता तुम तो मैं तुम गुता है थे रिसेंटली हमने विशिष्टा मैं टीम में आड करी थी अब ते ये नए कल्चर आया है हमारे हां पर ये वाली मिठायल की चखलू बट चखा दो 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 नहीं लाने पड़ते हैं मिली एक एरफॉन में अब बहुत अच्छा आधा था आधान नहीं तुका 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 मेरे से गलती मैं माफ माफी मांग रहा हूं तो भाईयो लांच ब्रेक अभी करेंगे अपन सर यह लॉलीपॉप भी दिविशा के उठाग्या है एक परकी बाद कि अधिशन के अधिशन में कौन है दिविशा श्री वाय बहुत ही बड़े बुपेंदर जोगी लग रहे ना सर हां नाम बताओ नाम बताओ तो भाई लंच ब्रेक लेते एक घंटे में धन्यवाद भाई बच्चों आश्रवात देते बहुत अच्छे नंबरों से पास होंगे आप पैसे का बना सुरू अब लंच ब्रेक में बापें साना हम लेनें दॉस्ट आन्लें बढ़े को बदार एँरें को आप सुपर चांट फुल्षार्स इक डम अग्दम तावर्टोड तोड़ अजक है आजा आज़ा आज़ा आजा आज़ा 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 अच्छलिया, रिकार्टिंग व्मिनें धुट्ट्टिंग और है ऐसे धालो को लिडिया प्र व्मीनिक्त के साफ़ earlier, some, साइज और प्लेन लाइंग्बिच अच्छा कैन मिनिट्स भी एप इन लीफ लूस नोट्स यस दे कैन बीकट सिर्फ क्या करना है उनको बाइंड कर देना है जैसे आपको लगता है कि आप यह विकम क्वाइंड करके रख दीजिए लंच ब्रेक एक सवा गंटने पर रखते है है लंच ब्रेक हाँ जी तो वन्हें अधर दिसेंग बोर्ड इस बेस्ट ऑन एनी अन्साइंड दोकिमेंट यह थे कोई बहुत काम की चीज़ है रिपोर्ट और नोट्स और प्रेजेंटेशन टेबल और प्रेजेंटेशन टेबल और प्रेजेंटेशन जो भहिया आपकी न इसको क्या करना पड़ेगा आपको बापिस से करना पड़ेगा धर आपना सको मोडिफाय कर दिया है तो बहुत मिनिट को स्पेसिपिक रेफरेंदेशन देना पड़ेगा कि earlier ये decision लिया गया था और आब इसको super treat करके नया decision ये लिया गया है in that regard good to go चले अच्छा एक बात बताओ the draft of the minutes किते दिन में circulate हो जाने चाहिए जल्दी जल्दी बताना है draft of the minutes किते दिन के अंदर circulate हो जाने चाहिए जल्दी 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 बताना है जल्दी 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 15 days from the rate of conclusion of the meeting चाहे board हो चाहे committee दोनों में 15 दिन के अंदर should be circulated again by hand by speed post by courier और by email और any other recognized electronic means to all the members of the board on the rate of the meeting for their comment अच्छा दिन के अंदर circulate और इसको minutes book में किते दिन में अच्छे कर दे जाते है 30 days में अच्छे से कंक्लूजन से पंदरा दिन में अपको भेज़ दो और conclusion से 30 days में minutes final हो जाएंगे शाल पे अंटर दिन 30 days from the rate of the conclusion of the meeting अच्छे चल्डान साइनिंग ड्राफ्टिंग इंस्पेक्शन कुछ भी नहीं है प्रेजर्वेशन जल्दी जल्दी मेरे को बताना प्रेजर्वेशन कितने के लिए करना है अच्छा यह चीज याद रहेंगे न मभू from the conclusion within 15 days circulate within 30 days enter in the minutes book बहुत ही बड़े है दन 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 एड़ेशन मस्ता अजी सर बता रहे है so minutes of all the meeting shall be preserved permanently minutes of the meeting should be preserved permanently the copies of notice, agenda, notes on agenda and other related papers shall be preserved in good physical form as they remain current for 8 years यह एक चीज थी जो आपको अपने इसमें correct करने की जरुद थी that the minutes should be preserved permanently in physical in this and फिर इसके notice, agenda, notes on agenda and other related papers should be preserved for 8 years which may be destroyed after the approval of the board again, इसके अंदर मुझा आपको कुछ थोड़ू सब बताना है वापस से, मेरे नए वाले notes माहेंगे पन इसमें कुछ थोड़ा सब्सक्राइब को आपको recording के लिए बताना था, जो मैंने वहापस skip किया मैं भी आपको वापस से बताने वालो now, the minutes shall contain a fair and correct summary of the meeting it should be clear, concise, plain language now, वेदे लिसन अदर बोर इस ठीके ये वाला हो गया ये हो गया now, a board meeting was held on 1st July 2020 and the next board meeting is scheduled to be held on 25th of July 2020 वापस देखना 1st July 2020 and the next board meeting is scheduled on 25th July 2020 if the minutes of the first board meeting are entered in the minutes book before the date of next board meeting that is 25th July the same should be placed for noting if the minutes are yet to be entered in the minutes book the same should be placed at the subsequent board meeting following the entry of minutes in the minutes book बाबो, बात समझ मैं? meeting के बीच का gap देखो 1st July से 25th July next board meeting है 25th July 2020 किये तो उसको वापस से सर्किलेट करने की जरूद नहीं है ना अपने को direct वही पर note करवा के entry करतेंगे now finalization within 15 days from the conclusion the draft should be circulated और 30 days के अंदर इसके entry करने है illustration देखना so if the meeting was held and concluded on 1st September the minutes should be circulated latest by 15th calculation समझ ना 1st को meeting हुईती वही से 15 देन करने and the receipt of the same by the directors would be in compliance yeah ये एक note सीखना है अपने को और ये case law देखना है जल्दी से ये note और ये case law देखेंगे a director is entitled to receive a copy of the minutes of a meeting held before the period of his directorship do remember director कौन सी meeting के minutes भी मांग सकता है जो उससे पहले उसकी directorship से पहले हुई हो a director is entitled to receive a copy of the signed minutes of meeting held during the period of his directorship even if he ceases to be a director दो चीज़े आपकी director बनने से पहले वाली जो meeting थी उसके minutes भी आप मांग सकते और आप जब director थे तब के minutes भी आप लोग चेक कर सकते तो उशा मार्टेन versus the registrar of companies in this matter it was held that typographical inadvertent error in recording of minutes which is rectified subsequently ध्यान देना minutes में कुछ typing error हुआ था जिसको आपने subsequently क्या कर दिया था rectify कर दिया था हम इसको offense treat नहीं करेंगे it's far less than an offense under the provision of companies act so if there is an error and the same has been rectified there is no offense यह चीज याल रखनी है और live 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 done है preservation में आजाते है मैंने अभी आपको बता है minutes of all meetings shall be preserved permanently in physical और in electronic form हाँ जी प्रोविशन अंदी companies act समझो SS1 क्या बोलता है कि बहाँ आप minutes of the meeting shall be preserved permanently in physical और in electronic form वे टाइम स्का साहिए बहुत ही बढ़िया rule 2014 provides a period of 8 years for preservation of register of debenture holders और any other security holders and annual returns office copies of notice agenda notes on agenda and other related papers shall be preserved in good order for as long as they are current मतलब जब तक उसकी जरौत है और for 8 years whichever is later मतलब अगर 8 साल से जादा भी जरौत है तो रखना पढ़ेगा if the matter is not current 8 साल में खतम कर दो and maybe destroy it thereafter with the approval of the board अल्याद रहे minutes book हमेशा company secretary की custody होती है अच्छा एक second वाइल अभी मैं बस जब नीचे था न जहांपर मेरको एक ऐसे दिमाग मा रहा था I want you to answer me two questions question one so let's say that if there is a dispute between secretarial standard versus the act what will prevail अच्छा एक मिट में आता हूँ अगर rectify नहीं किया तो offense है अगर rectify कर चुके हो तो offense नहीं है जी जल्दी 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 बताना अगरकल act और आपके secretarial standards की लड़ाई हो जाए तो what will prevail एक number तो please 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 हमेशा से याद रखना मैं आपके लिए यहां पर लिख रहा हूँ और एक और चीज दिखा नहीं तुमको एक बहुत ही मस्ट चीज है दो चीज़ें आपको बदा रहा हूँ बहुत काम की चीज़ें देखना ना फरस्ट यह बिल्कूल आपका सही जवाब है acting vs. Secretarial Standard में the act is going to prevail अच्छा अब मेरा second question सुनना बहुत ही बढ़िया अब मेरा second question सुनना लेट सी if you are answer this देखें कितने प्यारे बच्चेस कांसर कर सकते हैं एक नमबर तो जितने भी लोग ने इसका अंसर यस दिया है और जो लोग सोच रहे है उन लोग के लिए इस येस इस अप्लिकाबल न कंपनीज और स्पेशल आचा नाव अनादर क्वेश्टिन इफ देखेंडर स्टैंडर कमस इन कंफिलिक्ट विद देखेंडर स्पेशल न विद्सक्राइब साउच्ण और स्बात क्या न था न ए घ्रम्मर तो याद राखना एप तस धिजर एड़्स एंसी माइस विदी सriona लोग इस्प्यों पिलिक्न स्टैंडिम आडर अ क्यां प्रेखना फिलिएंड़ प्लिक्राइब Biraz will prevail so in either of the case act prevails over your secretarial standard is to be remembered always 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 ठीक है दोस्त अधाल ठीक है डिस्लूशन कुछ नहीं है अच्छा यह इलस्ट्रेटिव लिस्ट जो मैंने आपको एनेक्स्चर ए बोलके बताई वो आपन अल्रडी पढ़ चुक है देख लो जनल बिसनस आइटम specific items, corporate actions, additional list पूरा पूरा हो गया and we are heading off to the last topic that is meeting of board through video conferencing और other audio-visual means मेरे हिसाब से ऊपर जितने भी practically possible case-based questions है और अगर आप में से किसी ने भी previous paper solve किये हैं चाहे वो DDK हो चाहे वो टायर MCS में अगर कोई question आ गया हो drafting में या JRC में कोई भी practical question होगा अपने आज के discussion में सारे practical points discuss किये हैं एक भी practical point मेरे इसाब से भी haven't missed them pretty much clear sure यहां पे पना रहे हैं video conferencing के अंदर video conferencing is something which is to be learnt and not to be probably seen as technical कुछ भी निये क्योंकि video conferencing में पहले एक provision हुआ करता था जहां पर आप बोलते थे कि matters which cannot be discussed through video conferencing वो भी हट चुक है now everything can be discussed through video conferencing so this is the last topic of this chapter and आपने प्राक्टिकल और पॉसिबल चीज़ इसे ट्राय करें and I should it should I should believe minimum 5 maximum 10 नमरे आपको फेच करेगा यह question आपकी JRMC के examiner का पहले के ताइम का फेविटर क्वेटर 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 हो था था but now the world knows that this is one of the most important questions इसी लिए examiner ने इस question को बंद कर दिया है वो video conferencing touch नहीं कर रहे है the last scene this question was in the covid thing जब यह आया था amendment आया था कि यह matter of video conferencing से discuss किये जा सकते इसी पे question आया था इसके बाद इस question को बहुँट टाइम से देखा नहीं गया है hoping for कि भाई नरायन आपकी साथ है और प्रभू आपका हाथ पगड़े के आपको पास करवा रहे है अगर इतना simple question आ जाए तो बहुती बड़े बात है बट रarest of rare possibility but we'll do this very nicely now now a company shall comply with the following procedure for convening and conducting the board meeting through video conferencing और other audio visual means now every company shall make necessary arrangement to avoid failure of video और audio-visual communication अच्छा दोस ध्यान देना मेरे फोकस करना समझना किस चीज़ए अब इसमें आप काऊगी सार इसमें तो 13 points बना दिये हैं लोगोंने कहां तक पढ़ेंगे हम लोग 12 points बना दिये हम स्वारी तो और हम 12 के 12 points कैसे याद रखेंगे make a story सबसे बहले make a story तिरिफ slowly steadily मेरे साथ एक कहानी बनाते हुए चलना और यहाद हो जाएगा the ad says कि कोई भी मुद्धा जिसमें directors पार्टिसिपेट करना चाहते हैं if they are unable to come physically they have the right to attend that meeting through electronic mode electronic could be any permitted secured audio-visual means electronic is could be any permissible secured audio-visual means so now over here every company shall make arrangement to avoid failure तो सबसे पहली बार अगर आपकी company आपको वीडियो कॉलिंग फैसिलिटी देरी है meeting attend करने के लिए तो बहुत normal कहानी का पहला है इससा है कि company को अपने पास एक necessary infrastructure बना लेना चाहिए एक necessary infrastructure बना लेना चाहिए audio-visual connection connected तो फिर्स चीज तो company की जिम्यदारी थी अच्छा आप देखना है अभी तक हम डिरेक्टर्स पर आई नहीं रहे हैं कि आप हमको बताओ आप हमें बताना तो हम आपको ऐसे करेंगे इस सब करें नहीं रहें नहीं नहीं पॉइंट का को सविगार्द the integrity of the a boutena नहीं थैप को सेफगार्ड करने है ने इ NGOs उस्यर्ट करने है नग्टिटिश यह सब कुछ सही है न सामझ ना कैसे कि that the chairperson and the company secretary will ensure first the integrity of the meeting. How do you make the integrity of the meeting? By sufficient security and identification procedure. Sure enough, यह first part इतन ख्लियर है. अच्छा सर्थ, प्रसेस तो बरा दिया. प्रभेया, connect करने के लिए. तुमको hardware लगेगा, software लगेगा, connections लगेगे, तो उसकी तेयरी कौन करेगा? To ensure availability of proper video conferencing or other audio visual equipment or facility, जिससे communication हो पाएं और directors participate कर पाएं. क्या यहां तक, अपन बिल्कुल साथ में हैं दूसरे. कहानी का हिस्सा फिर से शुरू करते हैं? हर company को नेसरी तैयारी करने होगी audio visual conferencing करवाने के लिए. Second, company के तर कौन करेगा? The chairperson or the company secretary. I am sorry, the chairperson and the company secretary. उनको maintain करनी है integrity of the meeting. तो एक clear process होना चीए, एक identification का तरीका होना चीए. उसी के अंदर, इन लोगो को make sure करना है, कि भीया, इनके पास available facility है, hardware, equipment, सब ready है, ताकि directors effectively participate कर पाएं. और ना, अच्छा, इसके बाद, meeting के minutes भी तो बनाने होंगे, तो they have to assure, to record proceeding and prepare the minutes of the meeting. सही बात है, minutes of the meeting record करेंगे, इसी में एक और चीज़, इनकी जो आपके पास tape recording है, जो भी आप लोगों ने जिस तरीके से पाट लिया था, उसकी tape recordings भी तो safe keep करके रखनी होंगी, to store for safe keeping and marking the tape recordings, or any other recording, as a part of record of the company. यहां तक हम लोग सब साथ में आके, तो अभी दख क्या हुआ, company की जिम्मेदारी है, chairman और company secretary ensure करेंगे, क्या ensure करेंगे, उसी के अंदर अपने लोग चल रहे है, सबसे पहला कि एक process होना चीज़, of identification and safeguarding the integrity, second चीज, equipment सही तरीके से होने चीज़, तीसरा, इनकी minutes recording, चौथा, safekeeping of the tape records, शौरनव, अच्छा, इसी में और, हमें make sure करना है, हमें make sure करना है, that no one else other than the concerned director, is having access to the meeting, शौरनव, and last, to ensure that the participant attending the meeting, through audio visuals, are able to hear and see the other participants, clearly, शौरनव, अच्छा, अगर आपी, differentially abled हो, तो आप board को request कर सकते हो, कि भाई या board, हमको allow करिये, कि मेरे साथ कोई एक और वेक्ती, मुझा company करेगा, because I am someone, who needs a little help, तो board आपको allow कर सकता है, ऐसे case में, उसको भी board identify कर देता है, कि this director was attending a meeting, from this place, along with another person, as requested, और उसकी details भी लिखे लिखे हैं, और simple to allow, बताओ, अच्छा, अभी दुम को एक बात बताता हू, यह लोग कितने strict हैं, और कितना ऐसे ध्यान रखते हैं, तो मेरे को नहीं इन्वेस्मेंट और ट्रेडिंग करना बहुत सा लगता है, मैं जनरली इतना हाथ नहीं लगाता था, मैंने भी पिछले कुछ 3-4 महिने में वापिस से ट्रेडिंग और यह सब बहुत ज़्यादा स्टार्ट किया होगा, क्योंकि ठीके थोड़ा टाइम मिल जाता है, तो मार्केट में अधिक घंटे का एक्स्पोजर रहता है अच्छा, तो अभी सेलो का आई-पियो आ रहा था, मैं प्लाजा वायर की मैंने आई-पियो में लगाया था, फिर मैंने भी सेलो का आई-पियो लगाया, तो सेलो की फंडमेंटल्स इतने अच्छे लग रहे थे, सबको इच्छा लग रहा था, तो मेरे को लग रहा था कि अच्छे लिस्टिंग इंज देगी, सेलो, is what I thought, तो I call Vikaas, मैं Vikaas, सेलो के आई-पियो में, तीन लॉट लगाले, इससे जाधा नहीं मिलने वाला, ओवर सब्सक्राइब बहुत जाधा, तो कुछ नहीं होगा, तो मैंने और Vikaas ने बात करी, तो Vikaas भुला है चराख तू लगाले सेलो में, मैं नहीं लगा सकते, मैंने का क्यों, मुले यार, Nikita is an auditor, and is connected to the board, और off-sello, जिसने सारी फाइल्स और सब डॉक्यमेंट्स देखे, तो उसको पहले ही मेल आ चुका है, कि भीया, इनका IPO में आप शैज नहीं खरीच सकते, Vikaas, being his, her husband, is also not eligible to buy shares, इतनी security ये लोग रखते हैं, कि कोई भी शैज बाई नहीं कर सकता, तो of course, I booked it, अब इतना short short stock था ना, मैंने कुछ 638 पे buy किया, और मैंने exit लिया होगा, listing पे 840 वे, तो एक ही lot में डारेक्ट 200 रुप पर शैर का profit, बॉक करेके निकल सकता था, इतना अक्सा stock था, बट Vikaas couldn't buy, the idea was stringent check, over everyone, तो इतना या पी दिमनारी, अच्छा, ये सब उनके company secretary के mail जावे थे इनको, कि आप ये नहीं कर सकते, आप ये नहीं कर सकते, आप ये नहीं कर सकते, इतना इतना ततर रेशो, सब clear करके रखा हुआ था, Sir, Tata Tech, या Tata Tech मेरे को इतना अच्छा नहीं लग रहा है, मतलब share script बहुत अच्छी, बट this is an offer for sale, मेरे को offer for sale नहीं जमता है, ऐसा my personal view, I don't like offer for sale, same was for mama earth, that's why I didn't give good interest, offer for sale मेरे को टोपी पैनाना लगता है, चलिए, सब्सक्राइब, जी सब्सक्राइब, यह second point इतना clear हुआ, दो point इतना clear है, एक बार वापस है, company की जिम्मधारी है, second में company की जिम्मधारी के बाद अपने क्या मुला, the chairman and the company secretary has to ensure, क्या-क्या, process होना चीए, second facility होनी चीए, जिससे वो लोग participate कर सके, minutes record करने, recording अपने पास बचा के रखनी है, कोई भी और वक्तिव डिरेक्टर के अलावर meeting अटेंट नहीं करेगा, और six, अगर मान लीजिए, कि कोई और अटेंट कर रहा है, तो उस परम को पहले ही बताया था, और अपने को इसको identify करना है, क्या पहले दो पॉइंट दोस्त एकदम क्लियर है, अब यहां तक सिर्फ मेरी company की और company secretary की जिमिदारी थी, ठीक है, तो the first two points were company, and the responsibility of the chairman plus CS, इसके अंदर कोई provision नहीं था, यह तो आपको तयारी करके रहने थी, थर्ड पॉइंट चाहा है, कि जब आप इनको notice भेजोगे, तो notice में क्या लिखा हुआ होना चाहिए, तो तीसरा point, notice of the meeting shall be send to all the directors, ठीक है, the notice of the meeting shall inform the directors, कि भाईया, they have an option, if they want, they can participate through, video conferencing mode, और other audio visual means, and shall provide, all the necessary information, to enable the directors to participate through, video conferencing mode, और other audio visual means, first, company, second, chairman and CS, तीसरा, अब आपको जब notice भेज़ा जा रहा है, it would be sent to everyone, और notice के अंदर आपके साथ एह line लिख्या हैंगी, क्या line लिख्या हैंगी, that you are eligible to participate in the meeting, by electronic mode, all directors, who are intending to participate through video conferencing, इनको अपनी intention to participate, to the chairman, या फिर to the company secretary, obviously company secretary को address करते हैं हैं लोग, कि हम लोग इस meeting को कैसे attend करेंगे, by audio-visual means, इपने director intends to participate through video conferencing, he shall give prior intimation to the effect, sufficiently in advance, ताकि company उसके लिए arrangement करके रख पाएं, any director who intends to participate in the meeting, through electronic mode, may intimate about such participation, at the beginning, आचा देखो, अगर आप चाओ, तो आप साल के start में ही बता के रख सकते हो, एक declaration में, at the beginning of the calendar year, that shall be valid for one year, एक साल तक वाले है, कि हम तो अपनी meeting कैसे attend करने वाले हैं, video conferencing के थूँ, attend करने वाले हैं, now, over here, please, मेरी बात पर ध्यान दीजेगा, if you have given, a declaration in the start, that you will be attending the meeting online, मुझे इसे भी बताईए, कि या फिर भी आप चाहें, तो आप कोई भी meeting में फिजिकली आके meeting attend कर सकते हैं, yes or no, अजली बताईए, बहुत ही बढ़े हैं, दा आंसर इस, you can, so, that such declaration shall not debar him from participating in the meeting in person, in which case, he shall intimate the company sufficiently in advance, of his intention to participate in person, आपको online attend करने है, तब भी sufficiently डवान से बता दो, आपको अगर चाहिए कि आपको इसमें फिजिकल मोड मान है, तब भी अब बस बता दीजिए, and you are allowed to come, ठीक है, अगर आप लोगों ने कोई intimation नहीं दिया, तो हम लोग क्या मानेंगे, मतलब यहां पर, अगर आपने इधर नहीं बताया, कि आप meeting electronic mode में attend करना चाहते हैं, तो ऐसे case में, हम लोग क्या मान लेंगे, that you will be attending the meeting in person, और, येस आचा, बहुती बढ़िया, अचा, तीन points हो चुके, तो पहला company, दूसरा chairman and CS, तीसरा पूरी directors की responsibility, तो क्या मैं थीसरे point को, या पर head में लिख दू, notice to director, and intimation by director, क्या बोल दी public, notice to director, intimation by director, एक number है, अच्छी ही क्या fan girl, तो at the commencement of the meeting, आप जैसे ही meeting comments होती है, एक role call लिया जाते है, अच्छा, पहला company, दूसरा chairman and CS, तीसरा सबको notice आगया, अच्छा, आप notice आगया, आपने intimate कर दिया, अब meeting होगी, तो चौथा point, has and is bound to be a meeting, तो a role call shall be taken by the chairman, जहाँ पर हर director, जो video conferencing से है, कोई भी और तरीके से कर रहा है, उसको खुद को identify करना होगा, name, the location, जहाँ से वो participate कर रहा है, confirmation कि उसको agenda मिल गया है, सारा data मिल गया है meeting का, and declaration, that no one else is attending the meeting, बोलो से, स्वाथा point बीग्दम clear हुआ, सर, 12 point थे, जिसमें से 4 क्या थे, पहला, company की responsibility, दूसरा, ये company की responsibility कौन पूरी करता है, chairman, and CS, जो लोग वो infrastructure बनाएंगे, minutes record करेंगे, कैसे record करेंगे, वो सब आएगा, right, तीसर में क्या था, director का intimation, मतलब जो आपने उसको notice दिया, और उसका intimation, चौथे में, role call, चार चीज़े, चौथे में, role call, now, after the role call, chairperson, inform करता है, board को, about the name of the person, other than the directors, who are present, at the request, or with the permission of the chairperson, and confirm, that the quorum is complete, आखरी में chairperson बताता है, कि किते लोग फिजिकल नहीं वो तो पता ही है, किते लोग video conferencing से इसको attend कर रहे है, तो यह हमारे total number of directors है, in this meeting, and the quorum, with respect to every meeting, conducted through video conferencing, or any other means, the schedule venue of the meeting, वही होगा, जो notice में अपने लिखा होगा, ठीक है, तो ठीक है, आज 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 सेविन, अगर आप देखो, तो 5-6-7, कितना easy निकला, रोल काल हो गया, उसके बाद चैमन, अगर आप देखो, कोरम अनौन्स कर देता है, यहां भई, इतने लोग हमारे आप आप आके बैठ रहे हैं, 6th, venue of the meeting, is what is written in the, notice, and 7th, the register is signed, by the company secretary, on behalf, of the directors, जो online इसको, इसको प्रेइल कर रहे है, मतलब, signed in the behalf, मतलब कि, क्योंकि आपने online, खुद को प्रेजेंस, स्टाबिश कर दिये, it is duly signed, अच्छा सरकार, पहले मुझे यहां तक बताओ, कि क्या यह पहले, साथ पॉइंट्स, इगदम क्लियर है, can you see, that there is a very nice flow, of the answer, starting from the responsibility of the company, जिसके अंदर, MN और CS होते हैं, जो इस सारा infrastructure ते यहार करते हैं, to sending notice to the director, and getting their intimation, to conducting the meeting with a role call, and to announcing, कि भया हमारा कूरम complete है, इसके बाद इससे विसी के connected points है, venue, and the registers, which is signed, बुरो सर, यहां तक सब को याद हुआ, almost there, now 8, every participant, shall identify himself for the record, before speaking on any item, जराक्षी उटरानी, आप अब कुद को identify कर रहे हूं, before speaking on any item, of the business on the agenda, if a statement of a director, in the meeting through video conferencing, is interrupted, तो क्या होते है, the CS shall request for a repeat, वापे से repeat कर देना, if a motion is objected, and there is a need to put it to vote, the chairperson shall call the role, and note the vote of each director, who shall identify himself, before casting his vote, तो भाई अगर कोई motion में objection है, कि कुछ लोग बोले हैं, we do not agree to this, तो भाई सब सबसेग बार voting कर वाल लेते हैं, और इनका नाम लिख लेंगे, from the commencement of the meeting, until the conclusion, no person other than the chairperson, director, CS, and any other person, whose presence is required by the board, shall have access to the meeting, अब ये 10th, 11th, 12th point वाले लिखने की भी बात, ये लिखने की बात, फाल तो चीज़े, खली additional points है, at the end, ये वाला फिर भी लिख सकते हो, of each agenda, 7% क्या करता है, announce करता है, कि भाईया, हमारा अभी तक की summary of the dissence taken, who dissented, उनका नाम लिख लिख लिए जाएगा, और जिसने अप प्रूव किया, उनका नाम लिख लिख लिए जाएगा, जो draft minutes है, ने शाल भी preserved by the company, till the confirmation, ठीक है, minutes में, आपको directors की details, बतानी होंगी, जिन लोगों ने video conferencing से, इसको attend किया, and last, यह same point है, minutes को 15 दिन के अंदर, आपको circulate करना होगा, और इसको ratify कराके, same, वो ही 30 days के अंदर, minutes book के अंदर, enter करना होगा, इतना simple था, आप यहां तक आई कहते, यहां पर एक चीज़ लिख ले, minutes should contain, the decision, on every motion, along with the dissenting director's name, those who attended the meeting electronically, through audio-visual mode, and last, अई बादे, circulate it, within 15 days, and, in the minutes book, within 30 days, 15 days, and 30 days, यहां आपर लिख लेंगे, from the conclusion, आप सरकार यह हो गया, आपता पूरा का पूरा, audio-visual means, खत्म, तिरिफ्ट, आपको एक flow बनाना था, if you have this flow, your answer is going to be perfect, एक आप पूरी ऐसे, irrelevant point, आप मिस कर सकते हो, इतना कोई फर्रक नी पढ़ता है, इससे, बताएगी सरकार, हाजी तरकार, तो this completes my chapter with you, यह आपको 5-10 number देखे जा रहा है, इसके बाहर कुछ नहीं आ सकता, लगाला दो, दोस्तों बढ़े आगे, पूरे रट गया, इकदम मज़ा आ गया, तो अब मुझे लग रहा है, इससे पहले वापे से हाथ आगाने की दरूत नहीं बढ़ेगी, अच्ब रहा है, च्ब रहा है, चाप्टर 5, बोर्ड कमेटीज, चाप्टर 5, इस बोर्ड कमेटीज, अच्ब बोर्ड कमेटीज, I don't find, a much of a chance, कि बोर्ड कमेटीज पर ये लोग बहुत ज़ादा, practical questions बनाएंगे, बन सकता है, definitely बन सकता है, बट कमपरेटिवली, आप ये मानना, कि चाप्टर 5 में, वापिस साबको, एक question देखने को मिलेगा, might be, दो पर मुश्किल है, पर एक से दो questions, so again, a 5 to 10 marker chapter, इस ते direct question आने का, supreme chance है, and might be indirect, but lesser chance, indirect का less chance है, but we'll be targeting this chapter again, in the same way, जैसे अपने chapter 4 को अप्रोच किया था, कुछ भी नहीं है, second page पर कुछ भी नहीं है, यहाँ तक सिर्फ यह first और second page पर बताये गया है, कि भी आप committees होना बहुत ज़रूरी है, पोचना भी मत, कि यह जो पहले team बनने दिख रहे हैं, कि भी यह आपके पास committees होना ज़रूरी है, वो आएंगे, यह नहीं आने वाला, हम लोग table F से ही start करेंगे, compulsory committees कौन से होती है, voluntary committees कौन से होती है, कौन से act में, कौन से regulation के साब से, कौन से committees compulsory होती है, उनका configuration, उनकी meeting, उनके notice, उनका procedure, that is what I think, would be more relevant for us, ठीक है, अच्छा, board में आप लोग इसे बूछोने हैं, क्या highest कौन से chapter का है, board में लोग क्या करते हैं, यह chapter 3, 4, 5 को mix भी कर लेते हैं, questions पूछते हों, बहुत बढ़ ऐसा होता है, कि भाई, यह कहना committee meeting ती, जिसके अंदर कोई error है, पर director ने, without company secretary को बताए वे, directly इसको refer कर दिया, correct करवाने के लिए, कि क्या आपको ऐसा लगता है, कि यह CS की authority को सबस्यूम करना था, ऐसे question आगया, अब somewhere, इसमें meeting भी दिख रहा है, और somewhere, साथ साथ में ऐसा भी लग रहा है, that, कुछ गलत तो नहीं हुआ है, तो committees का भी part आगया या गया, तो लोग mix करते हैं कुछ questions को, नहीं उकता, adjournment national holidays से नहीं, चले सर, table F, schedule 1, अभी आपकी committees की बात कर रहा है, first, अब इसमें देखना, आपके articles के अंदर यह लिखा ही होगा, this is the model, table F, board can delegate any of its part to committees, the committees so far shall confirm to any regulation that may be imposed, अगर उनके लिए कोई specific regulation नहीं है, तो आप committee का structure कैसा भी रख सकते हो, पर अगर इन committees को already identify किया गया है, और इनके लिए कोई specific regulation है, लाइक लिए कोई specific regulation है, इनके लिए directly बने बेख provisions हैं, तो you have to confirm with the provisions, the committee may elect a chairperson of its meeting, if no such chairperson is elected, और if the chairperson is not present within 5 minutes, do you remember हमने 5 minute वाला, वहाँ पूछा जाके, 5 minute अपने उपर already discuss किया, after the time appointed for holding the meeting, the members may choose among themselves, a chairperson of the meeting, now a committee may meet and adjourn as it thinks, जब साय तब मिल सकती है, जब साय तब adjourn कर सकती है, हाँ, बस एक चीज़, जो इनके लिए total number of required meetings बोली है, उत्ती इनको पूरी कर ले, question arising at any meeting of the committee, शल भी determined by majority of the votes of the members present, and in case of equality of votes, the chairperson shall have a second or casting vote, but I don't think you have any problem with this, here ये अच्छा पूंट है, if any act done by the director, afterwards is discovered, that there was some defect in the appointment of such director, or the director was disqualified, it shall be valid, so those acts, जब आपको पता नहीं था, that the director has become disqualified, shall be valid, as if every such director had been duly appointed, and was qualified to be a director, simple, easy, भी था, now, appointment of committee chairman प्याना, now the board may appoint the committee chairman, or the committee members can choose elect the chairman, इसको ये जो अपन गिये वाले points पढ़ रहे है, इस पर direct question ये हैगा, ये case-based questions के लिए, तो ध्यान देना, आपके committee का chairman, आपके committee का chairman, would be, and it can be elected by the board, if the board doesn't elect, it can be elected, by the committee itself, शौर्ट, the role of committee chairman requires, extra work time for communication with the committee, so that he remains informed about the development, and willingness to conflict among members, the committee chairman coordinates work, and establishes environment, through thoughtful deliberations, the committee's goal must be aligned, to achieve the objective of the organization, as a whole, the committee chairman, will be responsible for preparing agenda, assigning responsibilities, follow-up, and everything else, बाकी सबने मेरे को कहीपे भी कुछ काम कर नहीं दिखे रहा, let's go ahead, now, इधर से है खेट, ये सारी committees में से एक आ रही है, 98% unsure, कि audit, या फिर NRC, इस पर इनको बहुत मजा आते हैं, audit committee के उपर, तो इनको कुछ मस्ती करने में, जादा ही मजा आता है, बहुत जादा मजा आता है, तो ये तो मेरी तरफ से, हद हद हद, important है, audit committee, पहले हैं समझते हैं, कि वहिए committees दो तरीके के उसे सित्ते हैं, either the committee, could be a committee, जिसको आप लोग बोलते हैं, कि वहिए आप, एक मिनट दीजेगा स्रफ, I want to show you some article, not article, I'm sorry, done, so everything looks fine, अब एक मिनट देखने हैं, under the company's act, क्या के mandatory है, audit committee mandatory है, NRC mandatory है, stakeholder relationship mandatory है, and CSR mandatory है, चार चीदे mandatory है, audit, NRC, stakeholder, CSR, आचा, obviously CSR committee तब आपका CSR expenditure, 50 लाग से जादा का है, but mandatory में चार आती है, audit, NRC, stakeholder, अचा, अगर आप सेभी LODR regulations देखेंगे, तो audit, NRC, stakeholder, जो एक और हम लोगों अलाग से mandatory की है, that is their RMC, Risk Management Committee, so I need to remember this, company's act में audit, NRC, stakeholder, and your CSR, and जबकि LODR के अंदर, audit, NRC, stakeholder, and the Risk Management Committee, सबसे पहले, इन लोगों दोंको audit committee दिया, audit committee पे direct question नहीं आएगा, नहीं आएगा, नहीं आएगा, पर audit committee पे question आएगा, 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 यानि की, 177 अपने को एक दम छपा हुआ होना चाहिए, ठीक है, अपे इतनी आट नहीं चाहिए थी, let's discuss audit committee from some different perspective, not some different, but I want to discuss a bit more, ठीक है, अज़, ना, the audit committee, अब भाई नहीं चाहिए, नहीं लेगा मैं subscription, हाँ जी, so the audit committee is a fundamental element to the corporate governance system, अगर कल audit committee पे direct question आया, तो यहां से आप हलका सा introduction पिक कर सकते हो, अचा, यह NLU based student का रिखा हूँ article, which is very very nice, very nice, so the audit committee is a fundamental element of corporate governance system in public companies, it aims to boost public confidence in the reliability of companies, internal control procedure, financial reporting announcement, its main responsibilities are disclosure and financial reporting, major काम का disclosure का और reporting का, it evaluates and records the auditor's objectivity, effectiveness, performance and examines the statements and audit report, now, 173 से 195, contains the provision, governing board of directors meeting and the powers of board, and 177, specifically mentions audit committee, 177 में audit committee है, अपने को 177 का पूरा पार्ट करना है, कुछ भी नहीं छोटेंगे, ठीक है, तो आजाओ 177 पर, कौन सी कौन सी public companies, के ने एक compulsory है, कि आपको audit committee बनानी है, तो नहीं अदो, the following classes of companies, and every listed company, समझो, listed हो, तो audit committee बनानी है, कोई चीज़ चेक करने की ज़रूत नहीं, other public companies, other classes of companies, to have an audit committee of the board, ठीक है, अब देखते हैं, all public companies, जिनकी paid up capital, again, all public companies, जिनकी paid up capital, 10 करोर, हर वो public company, जिसका turnover, या फिर हर वो पब्लिक कमपनी जिसके जो लोन्स है यह फिर बॉरेंज है वो पचास करों यह उस्से दान है इन तीनों में से कुछ भी हुआ तो आपको अधिन कमपटी बनाना दरूरी हो जाएगा ठीक है बापस से टीन चाज़ा पूरा 177 रटा हुआ अची मड़को कुछ भी गुट जैश ने छोडेंगे पन अवरी इस्टेद कमपनी अवरी पुबलिक कमपनी यह पेड़ीप पिड़ीप प्लिक करोंस अधिन्ट करोंस और बॉर फुटिक है बाटट कमपनी से एए ना पेड़ीप एपड turnover, outstanding loan, borrowing, debenture, deposit as they are existing in the rate of the most recent financial statement shall be taken into consideration for the purpose of this rule मलब लतेस्ट पनाइशल रिकॉर्ड जा आपके अबले बले हैं अब कमिंग दाउन तो 177.2 देखना धंसे आपने स्टार्ट किया विट 177.1 यह एंटरिंग तो 177.2 ओडिट कमिटी must have minimum of three directors with independent directors being majority now the chairperson in the majority of the members of the warden committee shall be capable of reading and understanding financial statements क्या यही चीज अपन लोग ने यहां पर भी लिखी हुई थी ऐसा तो नहीं कि हमने कुछ मिस कर दिया 177.1 पुलिक, लिस्टेड कमिनीज, पुलिक वहां आट केस स्रूथी पॉपवस i.e. और यहां दो, बिलेटेड्ली and punishment प्रवारेट प्रवाइड वालेशल रिखेंड प्रवास्वाज लेटेड्य प्रवाइड अल्य कॉंपाौंड थे यह सीखने वाल है एक केस तीखने वाल है तो प्रवापेस से मही神 कि इव दो कंपनी मैं जो लिखना हूं आपने नोट्स में लिख सकते हैं कंप्लाइड विद दे प्रोविजिन अब सेक्शन वन सेमेंटी सेवन चौर ताहर आएख़ करकर र्रोविजिन विख सेवना कय कि लुए ध्यू अबुए कर्दू से दे लिख Ciज आएख़ अबφлять in लिख चौर? the same is capable of being compounded so 177 में compounding is allowed is the line which I want you guys to take it from here done okay now it's 177 टू lunch break करते बस भूख तो लगने तो वाय क्या विवर्शित है 169 जलो जल्दी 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 हांची तो 177 सब्सेक्शन टू ने क्या बोला था अपने वापर भी टेबल फॉर्म में यही दिया हुआ अपने वापर भी टेबल फॉर्म में यही दिया हुआ है ठीक है ठीक है दा र। सो अधर कम्यटी मस्टव अफ लिस्टिरेक्टर्स इंडपेड्डेट्र मस्की बैक पर थू थाथा प्डेड्यक्तर नू अप्टू ने क्यू होने टियां Hello DR, आपकी 2 3rd of the audit committee independent होने चीए If the listed entity has outstanding SR equity shares, जहांस देखना अगर listed company के outstanding SR equity shares है तो तो पूरा पूरा committee ही audit committee independent directors की ही बनेगी The audit committee must consist of members who are financially literate and one of them should have financial expertise The chairperson should be an independent director and the secretary of the audit committee shall be the company secretary Okay, एधर notice करके देखना Please मुझे एक चीज़ बताना एंदर इसमें क्या यहाँ पर कहीं पे भी Please मुझे एक चीज़ बताना इसमें क्या यहाँ पर कहीं पर भी ठेके अब प्लीज एक चीज़ बताना क्या 177 के तहत एक audit committee में जहां पर मैजॉर अच्छ बहुत बुड़े इसले 177 को अच्छ देपढ़ना बहुत ज़रूरी था अब नोडिस करके देखना कहीं पर भी चैर्मेन वाला पॉइंट नहीं है अच्छ या हुद है तो किसी को भी बुला सकते हैं इंक्लूडिंग सच अधर इंचीडिव देरेक्टर टो फिप्रेसें अगर दरोत है तो को लिखनी थी अच्छा रटने की जुरूत नहीं है केस बेस के लिए अच्छा है 177.2 कंफिगुरेशन कि मेजॉरिटी इंडिपेंडिन्ट डिरेक्टर्स कि अच्छा है यिमेंग ऑन्यवर्ण इसी क्या आगे स्टार करके में लिखियू रहे हूं है सा इसी इडिद अधर कंपनीश इसिड़ विए इंडिपेंडे इसी क्या आगे स्टार करके लिखियू था इनलिस्टेड से शो तो थर्ड इंडिपेंडेंड डिरेक्टर्स और इफ आउटस्टैंडिंग एसार इकुटी शेर्स थे इंटायर कमिटी इंडिपेंडेंड डिरेक्टर्स प्लीज दोस्त बताहिए क्या ही अपने को एकदम क्लिया है लाइब अव्यान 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 लिख लोगर आपूछी इस इस एक रेटम फर वान समय दो 177-1 वान वस्टू डिरेक्ट मिरेगु लगता कि 177-1 में किसी को भी दिक्कत आएगी टू में ही दिक्कत आएगी पुब्लिक कंपनी अविंग पेड़ अब कापिटल आफ 10 क्रोड्स टॉन ओर ऑफ 100 क्रोड्स और आउट्स्टैंडिंग लों जहां जहां पर ट्रिक दिख रही है वह एक एक पॉइंट को डिसक्स करें और कमेंटी पर टू भी प्रिसाइस थोड़ी जादा बात करनी में मेरेको कंपेड़ेटिब टू एनी अधर कमेटी और कमेटी में बहुत जादा मस्ति करते हैं लोग वान एंड टू इस क्लियर चाहे वह अपने बुक से हो चाहे वह मेरे एक अच्छे पसंदिदा आर्टिकल से ड़न इसको क्या करना था अपने को यहां में समझते हैं यह री कंस्ट्रीशन ऑडिट कमेटी के लिए था जिसने यह कहा था कि मान दीजिए कि इस आट से पहले भी जिन लोग वास ऑडिट कमेटी थी आप उसको कंटिव्यू करिए और एक साल के अंदर इसको री कॉंस्ट्रीव हमने बिताया है तो 177 subsection 3 now is not relevant तो provided every audit committee of a company that existed immediately before the enactment of the act must be reconstituted within a year of its implementation खदम अच्छा आप देखो 177.4 में इन लोगों ने आपको क्या दिया है functions of audit committee काई दे से functions of audit committee हमारे काम के नहीं है दे जास्ट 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 रीड क्योंकि इतना direct इतना simple question दूंको नहीं आएगा that what are the functions of audit committee और इस पर कोई case based question नहीं बन सकता तो यह सिरफ एक formality है देखने वाली चीज़ है तो बही आप इनका क्या क्या काम है यह आप यहाँ से देख लो या पर आप न appointment, remuneration and terms of appointment of the company's auditor तो auditor का appointment removal उनका remuneration सब यह recommend करते है देखो the word is recommendation please remember that audit committee can recommend it to the board appointing, removing, finalizing is everything with the board to be decided इनका काम था recommend कर, that's it so please this word पर ध्यान दीजेगा recommendation is very important out here next up examine, monitor the independence and performance अच्छा वापिस से second काम में इनका क्या था, जो auditor appoint हुआ है उसकी independence को monitor करना, उसकी performance को देखना, इन सब के उपर वापिस से report भेजना board को, examining the audit report तो पहले तीन चीज़े सरफ auditor के उपड़ती है, उनका recommendation to appoint, remuneration सब कुछ, second उनकी performance देखना और तीसरा, उनकी audit report को examine करना, अब उसके बाद, अगर कोई भी related party transactions है, तो उसके approval या फिर उसके modifications भी audit committee ही करती है, अगर आपने कोई inter corporate loan दिया है, investment की है, उसका approval भी यही देंगे, valuation of companies, undertaking और assets, अगर धरोरी है, तो valuation भी यह करके देंगे, valuation of your financial controls, valuation of internal financial control की जगए आप evaluation कर दीजगा, evaluating your internal financial control and risk management system, and monitoring, जो भी end use ह of the funds rate, through open offer, और any related matter, बोलो से, क्या यहां तक आप सब मेरे साथ है, आगे का paragraph आपने पढ़ते है, ठीक, हो सकते है आईशी, इसलिए पने save site जल रहे है, आपने कोई थोड़ा सा रीड करना है, क्या अपन चाहिए, तो आप एक omnibus approval ले सकते, आचा, before I go ahead, what is an omnibus approval, जल्दी बताता है, भाई मैं 3 लीटर पानी पी चुका हूँ, मेरा 4 लीटर चाल हो रहे है, तो मैंसे कोई है, जिसमें 2 लीटर पानी भी प्यावाँ मिता हूँ कि लंजब्रेक से मेला सूसू परेक आजाएगा, वह इनाने मसनी हो दो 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 बहुत है बढ़िया, ब्लांकेट अप्रूवल पर पीरिद नॉट एक्सेदिंग वन एर फार ट्रांसक्शन अप्टो वन क्रोर्ट क्या यहां तक सम्मेश सा दगरी करेंगे? तो एक्सण आप्स्या हो कि अ अच्छा समझो इस पॉइंट्ट का राश्नमाटा समझो आपडीं और चुब्स को यह राइट दे MARK तो ऑन कर सकते हैं श जगा पे औहिस आपको यह राइट डे दे थीए उसलिपने आपको कर सकते हैं अपटो zac समझना एक transaction है जो director ने किया है विच इस अनध व्यक्त एक प्टू वन क्रूट by a director without the approval of audit committee and is not approved by the audit committee within 3 months of the month of the transaction date may be voidable at the discretion of the committee सही एक दम वापे से देखना इस लाइन के दो मतलब निकलते हैं that the director if he has entered into any transaction which is the value of up to 1 crore can be ratified by the audit committee in the next 3 months अगर नेक्स 3 months में ये राटिफाइड नहीं होता है then this transaction becomes voidable यामी की audit committees को ना भी अपरूव करे if the transaction involves a related party any director is authorized by another director the concerned director has to indemnify the company against any loss incurred in result of the transaction और ऐसे case में एक सेकंड ना तो या फिर डिरेक्टर को personally indemnify करना पड़ेगा अगर कोई भी लॉस हुआ तो however transaction between a holding and holding on subsidiary other transaction reference 188 is exempted from the provision of this clause ठीक है एक्दम तो यह जो पूरा 177 के अंदर आपन चल रहे थे यह जो पूरा अपन 177 के अंदर चल रहे थे जहांगे आपको omnibus approval मिला सब कुछ हुआ यह holding subsidiary के पर applicable नहीं होता मेरको यहां से वापिस से दो बहुत अच्छे अच्छे points मिले हैं अच्छा यह तो अपना already हो गया 1774 is that अच्छा ही सेगें 177 के चारों clause अभी तक के clear है one audit committee होने चीए वो लिस्ट है जहांपे पब्लेक कंपनी पेड़प कापिटल ट्र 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 चेक कर रहे थे तूंग के अंदर उसका configuration पड़ा प्री के अंदर इसके नीचे अगैन regulation 18 आता है LODR का मेरे सबसे मेरे article में ही वो ही है अच्छा इसमें 56 है दो मिनिट में आते हैं इस पर 56 पर वापस आएंगे पहले लोडियार देख लेते हैं अच्छा एक सेके यह role of audit committee क्या क्या LODR में भी आपको mostly वही सारे रोल्स देख रहे हैं वापस से एक बार फट से जल्दी से देख ले ना क्या LODR के अंदर भी आपको वापस से वही सारे रोल्स दिख रहे हैं देख लो एक बार तो अब 5.9 तक देख सकते हैं में इस स्क्रीन ओवे हैं फॉर मिनिट उसके आगे मैं दोस्ते पर ले रहता हूं वापस से एक बार देख लो कि एक ही सेगे ना मैं खाली भोजन ब्रेक के लिए पूछ लेता हूँ कि क्या भाई भूग लग रही गया भूग लग रही गया लग लग रही गए कि यह गया अब यह वाले देख लोग बार कि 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 क कि कि क कि क कि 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 क कि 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 क कि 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 इस में इस में कि कि मेरे को 1778 तक सारे के सारे याद हो गए यह देख लीजए आपका 1778 इसको अब चाहे तो आप लिख भी सकते हैं 1778 composition of the committee and the board if has not accepted any recommendation वो भी आपको बताना पढ़ेंगा the following disclosure shall be made in this वापिस वही terms of reference कैसे appointment किया composition meetings and website पे इनकी सारी details सारी की सारी चीज़े वही है एक last चीज रहे थी the number of meeting the audit committee of a listed entity shall meet at least four times in a year and not more than 120 days सेम है चार meeting in a year and दो एक सो बीस दिन से जादा का gap नहीं कोरम भी वापिस से सेम है तू और one third of the members of the audit committee whichever is greater at least दो independent directors आने ही चाहिए that's it this completes my audit committee मेरे को नहीं लग रहा कि audit committee में इसके बाहर को चाहेगा अच्छा एक बार before I give you a break मेरे को पूरा 177 revise करवाद होगे 157 में one में क्या था खाली नाम बोलता जाना बस उत्ताह ही लिख लेतें से स्वन में क्या था आपने एस प्लिकीबिलेटी आपने रस अ क mandate टू में क्या था मakat आपने का सर स्वांंफिगियरेशन्ट्ट्स में आदेन चैन्ड्य 1500 आदे बढ़िया, तीन में क्या था? रेकॉंस्टिटूशन विदिन आयर प्वर में क्या था? फॉंक्शन्स पाइव, टिक्स, टेवन पार्स टुए, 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 टू, टुए, टू, टुए, टू, टुए, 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 टू, टू, टुए, टू, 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 ट,ू, टू, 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 the board report मैं आपको composition बताना था मस्वाच बहुंता composition plus कि रीजन कि एनी कि और नॉट एक्सेप्टेंग कि एनी रेकमेंडेशन कि हत्म दोस्त बोलो 177 एकदम जमा के दिल में 177 एकदम audit committee कुछ तेनी सवाल भी आजाना कोई तो गलती मत करना इसके बाद कुछ है नहीं इसके बाद visual mechanism स्टार्ट हो जाता है 9 & 10 में ठीक है वह applicability में था और configuration में 3 विद मेजॉरिटी आइड़ी आइड़ी डन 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 क्या बोलती पप्लिक यादा क्लेर है इसके बाद NRC है stakeholders होगा और visual mechanism होगा यह थेंगे 2021 पेज़ेस का चाप्टर था 26 तो लंच के बाद resume करेंगे half of chapter खतम करेंगे और विल गोटो बोर्ड ओवर्साइट अच्छा लगा यादक सब एकदम सेट दोस्त तक्रीबन तक्रीबन पहले हाफ में अपने 30 pages पढ़े है ठीक है लेट्स रिजूम अगें लंच प्रिक भाई बहुत मठ्धूस क्याना प्लीस बहुत मठ्धूस क्याना उबासिया मारो को मेरे मुझ पे प्लीच रिजूमेट थ्री ठीक है डान पीपल से रॉन एट्री प्यम बहुत जादा मठ्धूसना प्लीच पानी बहुत सारा पीना अड़ी लिटर तो मैं पी गया कि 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 झाल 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 आप झाल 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 येस्ट पीपल आवी बैक हाजी सिरकार सर नींद का कोई इलाज सो जाओ मेरे साब दो सबसे बड़े इलाज है भाई कल तो वेल्ट काप है इंडिया भाई इंडिया जित्ते के ने बहुत जल्दी बोल दो गुद आपनों आपनों हो उनके शराद पर बिठाएंगे तो भाईया पैट कमेंस मिचल मार्श तो दोड़ के जाएंगे भाई और श्री ले अब अब यह जादा थोड़ा तू तड़ाग हुई तो एक अध ऑस्ट्रेलियन हो सकता है थोड़ा कटा कुट हुट हुट है कि मैरत्वन है है अपने यह पे अब तो बस कल एक औस्ट्रेलिया को फ्री कर देते हैं कल तो बंच भाई दम पूजा पार्ट करके त्यारी होगे पहुंच जाएंगे ड़न भाई आ जाओ तो आस्ट्रेलिया तो कल हार दी है अबन सिर्फ और सिर्फ बस मेक शूर करें भाई दुन बता है न वह एस्ट्रोलाजर में प्रेडिक किया भई पिछली बार उसमें तीनों सही वर्ल्ड का प्रेडिक किये थे टाइम्स अव इंडिया में आया है और इस प्रेडिक्टिटिट ही वाई कल तो अपनी जीत रहे हैं कि अपनी पढ़ाई सामने मैच चल रहे है रिल्क्स बहुत है मैं तो पहले बोल जाता कि मैं पगला जाता मैं जी तरकार अच्छा अब इकदम यहां पर साइड मे रख देते हैं अब इसके बाद नेक्स्ट अपने क्या करना था वन सेवन एट यानि की एन आर सी चले भी एन रसी की साथ शुरू करेंगे एक एव मिनेट सेम उसी पेज़ का वापस आर्टिकल उपन करेंगे अ कि जाने ओपन होएँ आए अगर निए विक्यू सर की नहीं इस नहीं पूल टीम जमरी हमारी हमारी विकास के घर का नाम हम ने रहा है नरेंदे मोधी स्टेडियम जिसमें हम सब पहुंच जाएंगे और खुद स्टेडियम भी बहुत से आ रहा है हरी हम आपरेज आहरे तो भाई 178 एंडियर से अचा वापिस से सबसे पहले अपने 178 में एन एणर खी का अपलिकिबिटी सीखने अचा इसलिड़ी पताना क्या 177 ए 178 की एपलिकिबिटी एकड़ू इग्जाक्ली डिक्टो सेम है रहा गोजाक्ली सेम है और गजाक्ली सेम सब प्लिक्ट नाम क्मनी बटर क्रोड रूपीज और मोर और पॉब्लिक अभी तो इंदम ही क्लियर रहा दन क्या होने वाला है स्टेम अप्रिक बिलिटी लिस्टिट पॉब्लिक का 10,100 और फिर्टी ऑच्याओ आप इसके ओता है ङके तो बहूर सी प्रक्र भी और अध्रीड से बहुत नर्थीटbrarटेश्या जीन तीन डारेक्टर्स जिसकी मजोरेटी आईडी होनी चाहिए इसमें ये लोग क्या रहे है कि तीन नॉन एक्जेकरिटिव डिरेक्टर्स होने चाहिए एड उसमें से नॉट लेस देन हाफ शाल भी इंडिपेंडेंट डिरेक्टर्स बास एक नंबर दन दूस बहुत ही बढ़िया इसके आगे देखते हैं देट चैपरसंग ऑफ दे कंपनी अच्छा देखो वैसे तो सारी सारी नर्सी के अंदर सिर्फ नॉन इग्जेकरिटर्स ह अवेवर जो कंपनी के बोर्ड का चैर्मेन है फरटनी बढ़ता है कि इस एक्जेकेटब और फरटनी बढ़ता है कि इस नॉन इग्जेकेटब और याद रहे देख चैर अपने को ध्यार डखना है इसके अंदर तो बाव एक बार वापस से एनर्च का कंफिगरेशन बोल द अब अब बोर्ड मेबी अ मेंबर बस क्या याद रखना है यह शुद नॉट चैर यह शुद नॉट नॉट चैर खाता बहुत ही बढ़िया आ जाते है अच्छा आप अगर इस में बन लोग रेगलिशन 19 उलोडर की बात करें सो सार इसके अंधरे लोगोंगे का बोला शाल मिश्वव इस्ट प्रीड इरेक्टर सर तिहंने अने लेटिस तो बहु ला यहां बहुतना एक सक्ट रूख ना ऑल डिर्याएं परी शाल भी नॉन एक्जेकुटिटिव डरेक्टर स्वाल दिरेक्टर at least 50% of the directors shall be independent directors and in case of a listed entity having outstanding SR equity shares सर समझो scale कैसे down आ रहा है अगर आपको listed companies की audit committee requirement या दो तो उन लोगों ने two-third independent directors बोले थे और अगर SR equity shares है तो all independent directors बोले थे if you remember 177 178 ने क्या बोला कि बहिया इसके अंदर NRC में आपके पास 50% IDs होने चाहिए और अगर SR equity shares है तो फिर आपका two-third independent directors बन जाएगे तो लेवल डाउन होते में समझ माँ है आप audit में सबसे हाइस था NRC में उससे कम नीचे होता जाएगा और कम होगा भी ठीक है two-third of the nomination nomination committee shall comprise of IDs now the chairperson of NRC shall be an independent director something worth remembering na audit committee और na NRC under the company's act requires the chairman to be an independent director however semi-elodia either 18 or 19 दोनों में यानि की चाहे audit committee हो या NRC हो दोनों के अंदर chairperson इन लोगों रे compulsor ली क्या बोला है independent director को ही बोला है हाँ 2 मिन न बस में वो amendment करवा रहा हूँ हाँ वहाँ दो मिनट that the chairperson of the listed entity whether executive or non-executive may be appointed as a member of NRC and shall not check राइट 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 खुजी दो मिनिट हा बस में उस पर आई रहा हूँ इसको amendment बता देता हूँ क्या है एक बरे पुरी लिख लो the quorum of a meeting of NRC shall be either two members or one third of the committee whichever is greater including at least one independent director in attendance that goes exactly same there is no difference to it two members or one third whichever is और एक ID हो नहीं चिये the chairperson of the NRC may be present at the AGM however it shall be up to the chairperson to decide who shall answer the queries the NRC shall meet at least at least once in a year चले हाँ जी दोस्तों NRC का composition समझ मैं है अब मेरको तुमको इसमें चोटू सा amendment है वह amendment भी change करवा देता हूँ आप लोगको और अपनेसका जल्दी से एक diagrammatic representation बनाएंगे 178 ना जो आर्टिकल मेरको आपको दिखाना था कि देखाना था आर्टिकल्स क्यों ने ओपन हो रहे हैं आपके एक मिनिट से मेरा इंटरेंट याँ पर स्लो चल रहे हैं मैं वाई-फाई करनेक करता हूँ आर्टिकल्स का पास्वोर्ट बेजिए ना वाई-फाई का प्लीज मेरा याँ पर इंटरेंट बहुत स्लो चल रहा है एक मिनिट दोस्त अधनल सिंबल है याँ डोंट वरी अधनल सिंबल रहे हैं और ओंवने ने वराई एक मिनिए झाल प्लीज पर आई-बल्स मिलेगे, चल्गे पता नित सल्काल, अब देखें आपने लेट जॉइन के मैं आपको बोला के बंग पेपर ही डिसकस करेंगे परसों, हाप देखें के बाद, अब इसमें आपको NRC under LODR as well as NRC under the Companies Act 178, दोनों के दोनों ही इसके अंदर का बड़ है, आजाते हैं एक मिनिट के लिए, अब इसमें देखना एक 2022 का मेंडमेंट है, विच इस तो बी अदिन क्रेक्टिब, पहलो 178, यहां से देख लेता है, अच्छा देख लो जल्दी से, the NRC shall consist of three or more non-executive directors, out of which half should be independent, provided the chairperson can be a member, but he cannot be chair, यह 178, 1 था, 2, now, unless the role of NRC, the NRC shall identify person, देखो NRC का रोल क्या है, who are qualified to become directors and who may be appointed, तो पहला, they suggest who can be appointed in the senior management, recommend to the board their appointment and remove and shall specify the manner for effective evaluation of performance of the board and the committee and individual directors by the NRC or by an independent agency, चले, इसके बाद आते हैं, 178, 4 and 3 पहें, तो sets the ambience of NRC while understanding the role, यह वो ही है, the level and composition of remuneration, जिससे आप attract भी गर पाओ, और retain भी करपाओ, performance से कैसे remuneration link होता है, directors, KMPs और senior management को किस तरीके से payment होने वाल है, यह NRC के functions थे, 178 के अंदर, और पर इसकी punishment है, 5 lakh rupees and officer जो भी इन default है, उसके उपर 1 lakh rupee की penalty आ रहे है, now wait, यह देखो, एक amendment है, और like the act, LODR regulation are provided for there to be at least 50% independent directors, पर एक जनवरी 2022 को LODR ने इस limit को बढ़ाया, limit को बढ़ाके audit committee सितना कर दिया, वापस से, at least two-third of IDs in NRC, also the LODR regulation take it a step further and provide that all directors in NRC shall be non-executive, यानि कि अब इन लोगों ने क्या फरक किया, अब इन लोगों ने minimum ही यहाँ पर two-third करके रख दिया, please come back over here, यह जो यहाँ पर आपको दिख रहा है न, इसको बढ़ाकर कितना कर दिया गया है, two-third independent directors, अच्छा जो मेरे अभी ओल है regular batch की बच्चे थे, दोस्तों अपने इस वे बुक में already amended था न, आपने इस बुक के अंदर already amendment करवाया वा था न, मैंने आपको, पदा रही ही सब, ओके, तो यह functions अपने भी just पढ़ लिए, I don't find functions, you know, that very important, बहुत ही जाधा direct, direct simple-simple सही थे, तो यह अपने अभी उपर भी पढ़ लिए, LODR में भी हो गया, ठीक है, तो 178, 178, अच्छा, इसमें decriminalization हुआ था, मैंने आपको अभी, अभी just बताया, decriminalization के अंदर क्या हुआ था, है ना, कर दिया ना, बहुत बढ़िया, चलिए, now in case of contravention of the provision of 177, 178, पहले, the company was liable to a penalty of 5 lakh, and every officer with a default, with 1 lakh, the penalty for contravention of the company that has been fixed, and punishment for imprisonment has been removed, तो पहले, जो आपकी imprisonment थी, पहले जो imprisonment थी, इसको हटा दिया गया है, अब सिर्फ और सिर्फ इसको penalty के साथ ही रखा गया है, that's it, यहाँ पर अब सिर्फ सिर्फ क्या आती है, penalty आती है, अच्छा एक सेकिंड, 178 भी खतम होता है, I don't find 178 really very much important, 178 में आपने applicability देखी, ठीक है, applicability के बाद आपने इसका constitution देखा, अच्छा, constitution एक बार खाली अपने पास, लिख के बाद से रिवाइस करके रख ले ना, ठीक है, नहीं यार कॉसम नहीं हो समय, हाँ जी, सो मेरे साथ इन लोगों ने सिर्फ कुछ भी नहीं किया, audit committee का same application इधर लेखे आएं, लोग exact डिटो, हाँ जी, constitution, यहाँ पर, three non executive directors, इधर, all non executive directors, obviously minimum 3 ही है, यहाँ पर भी, ठीक है, 50% ौप्पोजेशन आईडी यहाँ पर इपने उख करना है, two third ौपजेशन आईडी थी, ठीक है, बहुत ही बढ़िया, तो यह इसका composition अपने को याद रखना है, इसमें छोटी सी लाइन और आड़ करेंगे, the chairman, may be a member, but he cannot say, but he cannot say, that's it, हाँ जी सरकार, short shot, बहुत ही बढ़िया, आजाते हैं वापिस से, अब अपना आगे हैं, और इसकी penalty लिख लो है, 5 lakh for the company, and 1 lakh for officer in default, done, that's it, 177 done, 178 done, 99% question इधर से, या फिर विजल मेकानिजम सा, ये डानें दो स्थाटाओं ये, पधारो, अब आती है अपनी, stakeholder relationship committee, उपर सम्रों में बढ़ा, 18, 19, और अब 20 पड़र हो, regulation में, माव में बढ़ा, 177, 178, और अभी 178.5 से, आगे स्टार्ट हो जाती है, अपनी, stakeholder relationship committee, ठीक है, तो NRC में ही, 178.5 से, SRC स्टार्ट होती है, now again, the board of directors of a company, which consists of more than, 1000 shareholders, or any kind of debenture holders, deposit holders, or any other security holders, at any time, during a financial year, shall constitute, stakeholder relationship committee, simple था, एक्दम easy, साही बात है, chairperson of the committee, shall be a non-executive director, so now, वापिस से, stakeholder 178.5 में था, 178.5 में SRC क्या मुली, कि भईया, आप लोग के पास, अगर 1000 से लादर, stakeholders है, in a company, it can be shareholders, plus debenture holders, it can be alone debenture holders, और it can be any other stakeholder, अगर है, तो आपको एक committee बनानी है, of stakeholder relationship, done sir, done, एक चीज, एक शर्थ, सरफ सरफ stakeholder का, जो chairperson है, should be a non-executive director, ठीक है, done, now, the listed entity, shall constitute, a stakeholder relationship committee, to specifically look into, various aspects, of the interest of shareholders, debenture holders, and other security holders, the chairperson, of this committee, shall be a non-executive director, अगर, तो से मैं, listed company, तो बनानी बनानी है, SRC, to look into, the matter of, shareholder debenture holders, chairperson, is not non-executive, now, at least three directors, with at least one being an independent director, shall be the member of the committee, and in case of listed entity, having outstanding SR equity shares, at least two-third of the SRC, shall comprise of, independent directors, the chairperson, of the stakeholder relationship committee, shall be present, at the AGM, to answer the queries, and the committee, shall meet at least, once in a year, दोस्त, काफी direct, काफी simple, काफी straight था, मेरे को नहीं लगता, कि SRC कहीं से भी काम का है, सिर्फ 1000 stakeholders वाला pointer, जो समे याद रखना है, तो you can probably, just jump up, stakeholders का, मतलब relationship committee का काम का है, stakeholders की problem resolve करना, measures लेना, effectively shareholders voting कर पाए, review करना standards को, as to how they are working, बस, तो इसमें कुछ भी काम का नहीं है, now, जो अगर next, बहुत ही काम की चीज़ है न, वो है CSR, actual में, CSR is worth discussing, तो priority wise, अगर तुम देखोगे, तो सबसे ज़्यादा audit, फिर NRC, and then CSR, CSR committee पे, या तो part A में, या पर part D में, पर कहीं न कहीं, CSR committee पी question आएगा, आप इसको एक बार यहां सीख लो, part D का CSR committee, पूरा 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 खत्म हो जाता है, marking this, very important, please focus करना, इस पे अपन थोड़ा सा लिखेंगे भी, ठीक है, आ सत्या जनल, I think you have joined the class late, now, every company, which fulfills any of the following criteria, in the immediately preceding financial year, has to make, CSR committee, अच्छा, यहाँ पर दुम वयाद होगा, कि CSR committee, CSR किसको करना होते है, net worth check कर लो, 500 करूर से जाद है, turnover check कर लो, 1000 करूर से जाद है, यह net profit check कर लो, 500 करूर से जाद हो, net worth, आप check कर सकते हैं, 500 करूर से जाद हो, turnover check कर लीजे, 1000 करूर से जाद हो, या फिर आपका net profit check कर लीजे, 500 करूर से जाद हो, इन तीनों में से, अगर एक भी चीज हुई, तो आपने को CSR committee का formation करना ही पड़ेगा, अच्छा, अब ध्यांदे ना 135 बहुत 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 इंपोर्टन है, ना composition of CSR committee, एक सुरू ना, इसमें एक line लिखना नहीं याप है, for those companies, which have an CSR expenditure, of 50 lakh and above, have to oversee the CSR implementation through CSR committee अच्छा अभी तुम बता है क्या इस बार ये लोग CSR के उपर जारा questions पूछेंगे, पूछेंगे, पूछेंगे I tell you why इन लोगोंने नए syllabus के अंदर मैं मजाख भी नहीं कर रहा नए syllabus के अंदर band बजा के रख दी इन लोगोंने अगर in case मैंने आपर डलाओ तो यार मैंने न मेरा iPad अभी भी change किया है इसमें तरहें miss हो रहा है याँपर बाकी not even kidding इन लोगोंने CSR chapter इतना इतनी जबरदस तरीकी से खिया है इंपक्ट असेस्मेंट से लेके ओडिट से लेके रिपोर्टिंग से एक्स्पेंडिच्र इतना ज्यादा कर दिया इसका हाइफाई चांस है कि आपकी CSR कमिटी में अगर आईडी नहीं भी हुआ अब भी चलता है बिल्कुल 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 बताता हूं विश्वास रखो जा थोटी नहीं अगर आपकी CSR विदाउड आईडी भी हो सकती है आपकी CSR विदाउड आईडी भी हो सकती है ना अब प्राइवेट कमनी शाल हम उनली टू डिरेक्टर ऑन इस बोट शाल कॉंस्टिट्यूट एक सेंड है विद टू डिरेक्टर अगर आप प्राइवेट देखो कुल में ला क्या आईडिया यह है CSR का आईडियल कॉंपजिशन इसको ऐसे समझ आऊ CSR कमिटी का आईडियल कॉंपजिशन इस फी डेक्टर्स विद विद वन इंडिपेंडेंट डिरेक्टर यह इसका आईडियल कॉंपजिशन है that's it this is to be remembered now इसमे एक नोट डाल रहे है if the company is not required to appoint ID अगर आपको ID अपॉइंट करना जरूद नहीं है तो CSR में भी ID की जरूद नहीं है if the company is a private company आगे देखना having only two directors तो भी आपको ID अपॉइंट करने की जरूद नहीं है and the CSR committee would be comprising of two directors मारी वैसे तकलीप उठाने की जरूद नहीं है ID नहीं है मत रखो डारेक्टर जीतो है दो से CSR committee बिना दो no question asked बोलो पॉब्लिक क्या बाबू अप लोग को ये बात समझ मैं ही जल्दी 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 बता देने एक बार जी सर आपका घर बन गे भाई लेड़े साल हो गया बने भाई आप एक तो नया घर बन वाएंगे भाई कहानियां खत्म हो गई मेली भाई तुमनों पानी बानी पी रहे हो ना मैं भाई साब चार लीटर तो इस क्लास में साफ कर चुका हूँ पॉर्चुनर से ज्यादा है भी तो मैं चल रहा हूँ एक लीटर सवा घंटे के साबसे पानी पी रहा हूँ जैसे ही तुमारा पानी कम होगा ता यार रहना ना नीन आए की डिजनेस होगी तंग होने लगोगे बोर होने लगोगे पानी पीते रहना ना इस रहना इस प्लीच आजी आउ सर तक एकल रहना ना इस रहना टीजितां मरा निजिने अलीटर अश्ड़री भानें थे टौरेंट थो कुर लगोगे पर मोने को लिटरीा कर प्र पूरें तो पर दॉक्शेपर कमेटी जो भी इंड़ खम्रा ना प्राएं जिए गल्तीसीछ में आगे हुआ है दन्स नोब अच्छा फंक्शन फालत हुए फंक्शन सी कोई जरूत नहीं सिर्फ सी सार के कॉंपोजिशन पर ध्यान देना ऐसाइए अगर आपके पास आईडी नहीं है यह नॉट रिक्वाइट प्राइवेट कंपनी हो दो से भी बन जाएगा और नीचे फॉरेंग अमने बिलिको तू और ब्राकेट में निकला एठ लीस्ट वन शुड़ बिया रेसेडेंट डिरेक्ट दूसरा तुम नॉमिनेट कर लो मठके का बादी बेरो बहुत नीबढ़िया है इतना ही बागो बस ये इसका कॉंपशिशन ओडर है वन रेसिटेंट चाहिए एंड दे अधर विल बी नॉमिनेटेट बाइद पॉर्न गुंड दन चलो आगे बिढ़ेंगे आपके लिए पॉलसी बनाना रेकेमेंड करना उसके बाद आपका अमांट अब इटना हो जल्दी बताना जल्दी बताना मां उस देखें कि तयाद तुमकोगों इस अट्था मुझे पता है कि टू बरस एंट 2 परसेंट और वाटर्ट इसक्त फिल्र टू परसेंट और टू प्सेंट और लॉट यह क्रीजै के माई in ganz एज यह वaremos बहुत की आई सबस्तिक का मुझां महां ऑगा सबस्सक्राइब अंग मुझाट टू यह वा वह दिपनी इंकॉर्परेट अफ यह बाग को तो इस बाग को तो तो साल का अबरेग्ष प्रफित लेंगे बाथी बढ़ा है मैं आपको भाई आज हम यहां पर खड़ें तो इसमें लौस है और इसमें प्रॉफित है इक साल में प्रॉफित है है एक में प्रॉफिट है एक में लॉस है तो लॉस फ्लस प्रॉफिट दिवाइड बैट्टू आवरेज ले ले लूँ चलेगा एक नंबर तो आवरेज लेंगे ठीक है एक नंबर एक नंबर तो लॉस को हटा दो बाकी अबरेज लिया जाएंगे एक नंबर सिंबल ठीक है तो लॉस इस कंस्रेट उत्ते से आपका कम हो जागा आच अब बात बदाओ आपका 2021, 2022, 2030 तीनों में लौस है तो विल थैर भी अणिस एसर उप सिंबलिगेशाएं विल थैर भी एननिसी एसर उपलिगेशाएं विल थैर भी एनीसी एसर उप्लिगेशाएं रही ज़ने में दातो ज़र twenty two समझा कि मुद्ध सम्जा हो सकता है कि तुम लोग शायद तुमारी नेट वर्थ जादा हो जाये तुमारा टॉण ओवर जादा हो जाये बट नौ यौर थेसर एक्सपेंटिचर अमांट इस तू परसेंट ओफ द अवरेज नेट प्रॉफिट अवर्फिट अगर आपने इस साल कोई प्रॉफिट जी भूख नेके इन तीन साल के अवरेज फे तो आपका कोई अप्लिकेशन ने आएगा निक्स चेर काल्कुलेट करेंगा वापस है तो गुटु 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 पका डन तेंस तू बिशने थीन साल लोस वो मेट इस साल प्रॉफिट हुआ तो निक्स येर के अप्रिकिबिलिटी प्रीवेश यह जाती है ना आप दूबर अजि शौर नफ एविवन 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 पक्का शौर हो ना बहुत ही बढ़िया अच्छा इस पहास तक प्राक्टिकल क्षिशन देखनेंगो मिले नहीं बद यू नेवर नो यू माइट गेट अ सप्राइस सो बी रेटिए नाव इस तीरेस का इस्पेंडिचर द प्राइस सच अमांट नबच चल इने रिपोट सपेसिफाई दर रिज़न पोर न प्राइस तो अन्युच प्राइस थे निहीं प्राइस तो कहां से करेंगे CSR is a social obligation, no? Now, focus over here ज्यान दिना एकदम से मैं आपको CSR expenditures relating to ongoing and not relating to ongoing प्रजेक सिखार हो अब आप से दिना CSR expenditures CSR expenditure का पहला rule किया गया था है आपके लिए 2% of the average net profit of the immediately preceding three financial years 2% 2% of the average net profit of the immediate preceding three financial years now if the CSR amount has has spent has remained unspent तो unspent में दो चीज़े हो सकती है आपने किसी एक प्रजेक रिलेट्स टू आप आगे contribute करोगे since this is an ongoing project इसलिए unspent है दूसरा हो सकता है it does not relate to any ongoing project यानि कि यह जो पैसा आपके पास unspent रहे गया है बस आप नहीं उडा पाए यह पैसा आप नहीं उडा पाए इसका final मुद्ध सर्फ इतना है आपने सब try कर लिया पर आप इसको उडा नहीं पाए तो इन दोनों में treatment क्या क्या होगा and it does not relate to any ongoing project it does not relate to any ongoing project तो ऐसे case में हमें क्या करना है यह दो गुनजाईश हैं हमारे पास since अगर यह ongoing project में है तो यह पैसा आपके पास ही रहने दीजिए यह पैसा company के पास ही रहेगा बस इसको transfer कर दीजिए एक separate account के अंदर इसको transfer कर दीजिए एक separate account के अंदर अगर यह unspent amount कोई ongoing project के साथ है तो company के पास ही पैसा रहेगा बस इस पैसे को लोग एक separate account में ट्रांसफर कर देंगे, ठीक है, कितने दिन के अंदर, मिन थर्टी दिस, सही बात है, तीस दिन के अंदर, एक सेपरेट अगाउन पैसे रख दो, अच्छा, सरी, सेपरेट अगाउन में इस पैसे का क्या करेंगे, और यूटिलाइस दिस, इस पैसे को नेक्स ट्री यर्ज में आप उसी पैसे के ने उडिलाइस कर लीजे, यहां देक समझ मैं है, if you fail, if there is a failure, आप तीन साल में भी इसको यूज ने कर पाए तो प्रांस्फर दिस इन अफ़न गिवन अंडर श्रेडूल 7 प्रांस्फर दिस इन अफ़न गिवन अंडर श्रेडूल 7 और नव एग नम्बर नव मान लीजे इफ दस नॉट रलेट तो अन्य ओंग प्रजेक्ट तो यह जो नीचे वाला प्रोविजिन है वो यहाँ पे लिख्दाँ रांस्फर दोस फंड्स विदिन 6 मुझ्स तो अफ़न विच इस गिवन अंडर श्रेडूल 7 अब श्रेडूल 7 में बहुत सारे फंड्स दें प्राइम मिनिस्टर्स फाइंड ऐसे बहुत सारे फंड्स दे हुए है ठीक है उसके अंदर आप ट्रांस्फर कर दीजिए इसको बोलो पॉब्लिक क्या ही बात आपको बहुत ची दरीक से समझ में आए अगर किसी को लिखना हो तो लिख लीजा एल बेट फॉर मिनिट यह है आपका CSR एक्सपेंच है अच्छा नाओ I have a question दो questions है आपके लिए दो questions आप वो separate account वो ही रही है मिटा CSR लांश्पेंट अगाउंट चलिए अगर वो project तीन साल से पहले खतम हो रहा है तो अपट्स किसके नाम पर रोक के रखोगी तो इस इपसो फैक्टो डीम ना कि वो ongoing project तीन साल से या तीन साल से दादी चलना चीए अगर उससे कम ही खतम हो रहा है तो आपको अपने पैसे भी खतम करने होंगे नहीं तो प्रांसफर कर दो यह होगे समका नाओ नेक्स्ट एक question है let's see if you could address इस unspent यह जो separate account ना that is your unspent CSR account with the company's name इसमें आपको three years के अंदर interest income हुई है इसमें आपको three years के अंदर interest income हुई है समझना मेरी बात मैं आपसे दो तीन questions साथ ना पूश्चन आ लाओं मैंने इस साल में 2% का CSR obligation लिया था let's say that this is the year 2021 this is the year 2021 मेरा 2% का CSR obligation था interest income हुई जिसकी विज़े से मेरा CSR contribution बढ़के होगे 2.3% जिसकी विज़े से मेरा CSR contribution बढ़के होगे 2.3% 24 मेरे को interest मिल रहा था अब मेरा पूछना है कि first question क्या यह interest कंपनी अपने पेनल में ले जाके खुद expense मतलब खुद के इसमें ले सकती है कंपनी अपने अकाउंट में ले सकती है question 1 second question if they spend the interest income in also CSR activity if they spend their interest income बहुत है बढ़े बढ़े तो यहां पर जो लोग लिख रहे है ना no this is not company's income नजर न लगे तुमको बिलकुल सही है they can't they can't do this but the next question if they spend the interest income for CSR activity which was the purpose can they claim set of in the next year यह 0.3% जो तुमने एक्स्ट्रा किया है इसका set of मिल सकता है कि नहीं अच्ट्रा कि अच्ट्रा कि सेट आउस सबको बताया ना क्या होता है अच्ट्रा कि अच्ट्रा कि इसका अंसर है नो नो सेट अफ ठीक है बस है वी आर अच्ट्रा कि यह देखता हूं बस कितने इदर में फिरी होता हो फिर बताता हूं तुमको clear set good to go perfect now if the company fails to spend such amount the board shall in report specify the reason of not spending and transfer such money within six months of the expiry of financial year now if the company spends an amount in excess of the required provided under this subsection such company may set off such excess amount against the requirement to spend under the subsection for such number of succeeding years as may prescribe से जल्दी बताओ कित्ते साल तक सेट आफ मिल सकता है जल्दी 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 बतातो किते साल तक सेट ऑफ मिल सकते है जल्दी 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 एक मिनिट है यह तुम मैं से कर रहा है क्या अजी कि सेट आफ में क्या है जादा उड़ा होगे तो सेट आफ क्लेम करोगे बस इतने तो है बस इन नहीं है और कुछ भी नहीं है CSR में जितना हमने उड़ाया आप उसको अगर एक्सेस उड़ाया है तो सेट आफ कर सकते हैं आने वाले अगले तीन साथ क्या बहुत ही बड़ी है परिखेगा नहीं है तो अजितना है the company in persons of its obligation towards the TSR policy within a period of 3 financial years from the rate of such transfer, telling which the company shall transfer it in schedule 7 within a period of 30 days from the rate of completion of 3rd financial year okay done आजय इसका penal provision देख लिजे आजी, in case of company twice the amount required to be transferred or 1 crore यार इसमें मैंने तुमको एक केस भी दिखाता है, you remember that case कॉमिवा वला केस यादे क्या दोंगो, मैंने तुमको बताया थे ना कॉमिवा का यारे, twice the amount required to be transferred और 1 crore a set of in amount or percent, अबे, जो point 3 का amount निकलेगा, उत्तापन अंगले साल में कर लेंगे हाँ जी, तो twice company वे पर जितना आपको CSA transfer करना था, बहुत ही बढ़िया, जी सर, उसका twice the amount required to be transferred, maximum है 1 crore, एक करोर से ला दोंगी, twice और 1 crore, in case of officer and default, 10% of the amount to be transferred, और 2 lakh, whichever is less, that's it, अच्छा खाली ऐसी देख लो, case, बहुत ही बढ़िया, अच्छा, वी आर एंटरिंगे, बस ही एक मिनिक खाली case देख लो, आप, इसके पास वे एंटरिंगे to almost the last, that is our visual mechanism, जो काम की चीज़ है, visual काम का है, गिया हुए, दिया हुए, कशिश्च भाय, rules दिया हुए, 3 years, done, पदा रे, visual mechanism, मैंने आपको उस ताइम, audit कमेटी किना हम बदाया है था, 177.1 से, 177.8 तत, audit कमेटी है, 9 से, visual mechanism स्टार्ट हुथा, now we are entering into visual mechanism, now every listed company or such class or classes of companies as prescribed by rule 7 shall establish visual mechanism, to report their concerns, impact assessment बदातो, by rules be aware, in such number as may be prescribed in rule 7, well establishment of visual mechanism देखते हैं, so every listed company and the companies belonging to the following class or classes shall establish a visual mechanism, देखना, हर listed company and the following companies belonging to this class shall establish visual mechanism, now, हर वो कम्पनी, which is accepting deposits from public, या फिर हर वो कम्पनी, जिसके पास 50 करोड से जाधा की बॉररिंग्स है, इनको visual mechanism सेट अप करना है, यहाँ पर के कमिटी लिखा हुआ दिख रहा है क्या, यहाँ पर के कमिटी लिखा हुआ दिख रहा है, जल्दी बिदाओ, कहीं पर भी कमिटी नहीं है, इट सेज visual mechanism, अचा visual mechanism का मतलब क्या होता है, विसल ब्लोर, कि बढ़िया, अगर कभी भी किसी के साथ कुछ भी गलत हो रहा है, कभी भी किसी साथ कुछ भी गलत हो रहा है, तो अपने genuine concerns, यानि कि genuine concerns, raise कर सकते हैं, with the visual mechanism body, that's it, right, every listed company and the companies belong to the following class, listed company के लिए ज़रोरी था, next up और किसको visual mechanism बनान है, companies accepting deposits from public and companies borrowing for more than 50 crores, now, the companies which are required to constitute an audit committee shall oversee the visual mechanism, देखना, क्योंकि ये 177 का ही part है, इसलिए इसको अलग से visual mechanism committee नहीं बना है, जिनको audit committee compulsory है, उन ही की audit committee, oversee करेगी visual mechanism, through this committee, and if any of the members of the committee, have a conflict of interest, they should recuse, they should stop themselves, and others on the committee, would deal with the matter on, and, तो sir, visual mechanism, listed companies को करना है, companies having public deposits, and companies for borrowing more than 50 crores, जिनके पास audit committee है, उनकी audit committee ही visual mechanism को oversee करेगी, और अगर उनका कोई conflict of interest है, तो वो बन्दा refrain करेगा, बाकी लोग काम करेंगे, now, in case of other companies, the board of directors shall nominate, अच्छ, अगर कोई ऐसी company जिसको audit committee compulsory नहीं है, 10, 150, किसी में भी नहीं हारे आप, आपको audit committee compulsory नहीं है, तो आप भी director को nominate कर दीजे, to play the role of audit committee for the purpose of visual mechanism, जहांबर सारे employees, अपने genuine concerns report करेंगे, तो visual mechanism shall provide for safeguard against victimization, I think this is too simple, कि भाईया, जिसके साथ visual mechanism आप जिसको provide करवा रहे हो, उसको victimization से बचाओ, उसका नाम पब्लिक में मता आने दो, और अगर exceptional case इसे तो direct chairman के पास तक, उसको पहुचाओ, to the audit committee, in case of frivolous complaint, frivolous मतब जूटे case हुएं, तो जो बंदा complain कर रहा है, उसको धक्के मार के निकाला भी जा सकता है, reprimandist निकाला, हाजी, RMC, I think RMC is the last, इसके बाद तो क्या है, अचा, इसके नीचे वाली सारी committees, कुछ पढ़ने की जरूत निया, पहले एक मेंट इदर आईए, page number 5.24 पर, 2.3 से start करेंगे, 5.23, everyone, I want all 5.23, that is visual mechanism, although, the establishment of visual mechanism is mandatory, under the Companies Act, as well as LODR, but the word is mechanism, and not the committee, ठीक, so, it shall be worthwhile to narrate, the provision of visual mechanism here again, यह अपने अल्रेदी कर लिया, 177 read with rule 7, और LODR का regulation 20 लगता है, visual mechanism के लिए, से ये, so, constitution देखलो, every listed company, and such class of company, that is prescribed by rule 7, to report their genuine concerns, every listed company, and those companies, which have accepted deposits, and which have borrowed money, exceeding 50 crores, the companies which are required to constitute, an audit committee, will oversee, same point there, in case of other companies, board of director, nominate कर देंगे, same, safeguard against victimization, and frivolous complaints में, reprimand, the visual mechanism under 177.9, shall provide for adequate safeguard, against victimization, यह भी अपना, अल्रेदी हुआ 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 है, एक number, आएस मज में, इदर regulation 22 देखो, यह भी होगा क्या, listed entity, shall formulate, a visual mechanism, for directors and employees, to report, their genuine concerns, the visual mechanism, shall provide for safeguard, against victimization, of anyone, who avails this mechanism, और exceptional cases में, direct access, to the chairperson, of the audit committee, यही था, जो वापे से नीचे, repeat होने वाला था, तो आपने पहले ही, साथ में देख लिया, इसके नीचे देखो, यह है, other non-mandatory committees, which I don't find, at all relevant, इसके यहाँ पर है, एक RMC, Risk Management Committee, रमC, मेरे इसाब से, funding में, ज्यादा important है, compared to over here, so just give it a, read to RMC, जिसके अंदर आपको, मेरे कोई खासी जरुद पढ़ने नहीं वाली है, two time pass to go for, RMC खतम and it's done, ठीक है, यह 500 हटा देना, यह पहले था, यह 500 हटा देना, that's it, इतना सा कर लिया, तो one more chapter is done, chapter 5 comes to an end, I hope chapter 4, 5 में तो आपकिसी का ताओ भी दूम को हिला नहीं सकता, I think there is too much of board, which is done, probably अब अपन पहले RMC कर ले थे, and then we'll shift back to chapter 3 again, ठीक है, cool, chapter 4, 5 एकदम फोड़ दोगे, कोई तकली तो नहीं, अच्छा, सिर्फ एक 5 मिनिट का, सूसू ब्रेक लेते, and let's resume back at 4, 5, अभी टीब्रेक नहीं है, अभी टीब्रेक नहीं है, we'll take it on 4, 40, 4, 45 के असपास, ब्रेक ले लेंगे, अभी सिर्फ स्यूचू ब्रेक है, क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा पानी भी लिया है, पीूप लेए सिर्मू हो थे टानी भएध क tenemos, यह ही टूश है, कि अजय जब एप शो, वी लेए।, अभी लेए, अगर 10 डिरेक्टर्स हैं तो मिजॉरिटी 6 से बनेगी और अगर 10 डिरेक्टर्स हैं तो नॉट लेजन 1.5 से बनेगी झाल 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 अभ्रेर सुओे है के वीडिए निए टिन अभ्रेस्ट्राइब। और भाई एक कॉल करने दो यार मेरी बुवा की तबित बहुत जादा खराब है पापा को भी राजस्तान बेज़ा तुम्होंने राजस्तान बोला तो जस्त मेरे को रेलाइज हुआ कि एक बार अपनों का हाल चाल पूछ रहना चाहिए सिर्फ एक मंड़े दो यारा एकजास एकजास कृष्णी पागल गया इससे गंदा शट्यूल दो मेरा नॉमली चल रहा था यह तो बैस्ट टाइम है भाई जी पापा बदाओ क्या अप्डेट है कि एक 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 बैस्ट हां हुम कर ब पुम हुम अच्छ्छ कर दो अच्छा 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 सुना सुना लग रहा है इसका नाम बहुत अच्छा तो जान पेशा निकालनी ने इससे अच्छा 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 अच्टा अजय आच्छा आच्छा अच्छा पीड़र व्याउ लयुँ लगर लगर लोल तियुँ थेक है अच्छ हो जाएगा दस कंदर मिंद में हो जाएगा ठीक है ठीक है ठीक है बाकी में को समझना आ गया फिर में एक माराथान रिप्टाल लेता हो फिर लगाता हो फिर ठीक ठीक चलो भाई लोग शुरू करेते नेक्स्ट इस आर एमसी अन दे लिस्ट मैंने वापस से इसको भी यस के और मेरे परसनल पेच पे भेज दिया है इन केस अगर किसी वेस्बूक ना होतो राजस्तान में किसकी पाटी भरी है बीजेपी और कॉंग्रेस अच्छा अब जानना इसको ती जग्यास का तुम देख रहे हैं इसको कब आ रही है मैराथान लेक्चर के बीच में लड़की दूसरी पूछ रही है माँ पानी आया की नहीं आया नंगे गुंगते हम बीजेशन में कूच जाता है आजस्तान में थोड़ा काम हो जाता हमारा बाकी तो भाई के बहुत ही पुरी हालत है पानी क्या होता अब तो हमें यहां कर बताता कि एक को जानना है कि वह यह वहां पर पानी आया कि निया थोते होते थोड़ी हम हमारे से हम नहीं हो रहा है पर रूल इस रूल कि वहां पर भी उस नहीं कर पाते राजस्तानी खाते दीखा आग लग जाए कहीं तो कि मस्ट लोगे कि अच्छी कर टेख सब्सक्राइब और लिवर में स्वेलिंग आ गई तो कली पापा को राजिस्तान भेजा आज बुआ भी महीं है तो वह बता रहे थे उनका टेस्ट वेस्ट हुआ तो उनको कुछ 20-22 mm की स्टोन है और वह कोई कहां है मतलब से वेरी रिस्की एरिया जैसे कल इनको शायद एमदबाद जाना इस चीज के लिए वक्ती वक्तेश तुम आज आजाओ इनको भी छुट्टी देता हूं मैं हमारे लिए तो है अब है तुम तो आजाओ यार प्रिफेशनल वा लोग बच्ची अगर भी आएगी तो प्रिफेशनल का लेक्षर लेक्षर तब खतम है मारा रिशा बैठेंगे ठीके शे तुम आजाओ इनको आजाना शांगना आट बचे चलाओ यार इस बार फेस टू पेस नहीं लिया मैंने तो नहीं लिया लाइव वालों पर फोकुस कर पाता हूं मैं अच्छे से दर पढ़ा रिशनल नाव चाप्टर ट्वेल रिस्क मैनेजमेंट भाई बीस नंबर बीस नंबर डाइरेक्ट तुम्हारे लिए डाइरेक्ट दौर दाड़क है ठीक है बीस नंबर डाइरेक्ट तुम्हारे लिए इस चाप्टर से पहले direct questions आते थे, फिर दीरे दीरे हलके से case, हलके direct, पिशली बार वाला paper काफी हद तक subjective था, मलब इधर से related नहीं कर रहा था, और कुछ बिलकुली भलते में अलग-अलग इधर उदर से पूछ रहते हैं आरे में लोग, तो ऐसा होता है कि कभी-कभार इसा कर चलते हैं लोग, हाँ जी, बहुत है बढ़ी है, तो don't worry, we'll try to cover this as much as possible, अब इसमें risk management में आपको, या तो 4-4 नमबर के 5, या फिर 5-5 नमबर के 4 questions, टेक्निक लिए लिए लोग 4-4 नमबर के 5 देने प्रेफर करते हैं, आपको questions आएंगे, मेरे हिसाब से इस बार में, at least 2-3 direct questions होंगे, दो questions subjective होंगे, इन दो में, एक question हो सकता है, की case base agile कसा, this is the highest, पर एक बात बताओ तुमको, तुम्हारा RM का chapter बहुत बढ़ी है, तुम्हारा RM का chapter बहुत बढ़ी है, as against जो new service को RM दिया है, वो इतना time pass है, comparatively, जिसकी कोई हद नहीं है, अब देखो, new service का risk management, risk बताया, और direct risk management देफिनेशन से, risk management start, types of risk, financial, non-financial, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, direct risk management, risk management करवाएंगे, यह पूरान का risk management करवाया, FRM, पूरा सब कुछ बीच में से उड़ा दिया, direct FRM दिया, FRM का process दे दिया, role of company secretary, repetition risk, और internal control जोड़ दिया है, engagement, internal control जोड़ा, अचानक से, internal audit आ गया, अचानक से, crisis management, crisis management, तुमको उत्ता था ही नहीं, इनको है, ESG भी इदरी डाल दिया, सब कुछ इदर इदर इदर, अभी घुमाते गए, अब इन लोगों ने, इसी में, RM करंदर इनको, कितनी case studies दिये, case study 1, tata steels, case study 2, marico, यह marico की चल रही है, marico खतम ही नहीं हो रहा, चलते ही रहेगा, marico, अब इत्ती बड़ी case study marico की दिये हैं, लोगों को, case study 3, infosys water mitigation strategy, if you remember, यह तुम्हारे इसमें भी आता है, infosys का, एक case study, तुम्हारी और इनकी match हो रही है, वो infosys है, ठीक, इधर से खतम, फिर cyber security challenges, फिर उसके बाद cyber study में phishing attacks, और इसमें पर चार-पाँच case study धटा ही है, तो, एक बात शौर है, कि जो RM का future है, वो case based question होने वाला है, ठीक है, RM का जो future है, it's purely case based, तुम्हारा might be एक last attempt है, जिसमें शायद इतने कैसी देखने हो ना मिले, तो अब बहुत ही शिद्दत से सीखना, इस पूरे first page में, मेरे को कुछ भी नहीं चाहिए, सिर्फ risk की definition चाहिए, रटते होए चले हैं एक तब, रटते होए, ठीक है, मेरे को इधर से risk की definition चाहिए, risk is an exposure, मेरे साथ वापे से repeat के तरह है रिस्क is an exposure, वापे से मेरे साथ, risk is an exposure to a possibility of any loss, any injury और any unwelcoming event, वापे से risk is an exposure, a possibility of any loss, injury or other adverse or unwelcoming circumstance, बस यह लाइन मेरे को यहाँ साचिए, जब मेरे से पूछ होगा, risk is what, it's an exposure, exposure, exposure to what, to the possibility, risk is an exposure, exposure to what, to a possibility, possibility of what, a loss, injury or any other unwelcoming circumstance, exposure to any loss or unwelcoming event, अब देखो, यह पहले के पेपर में सवाल आचुका है एक बार, इतना simple question अभे नहीं पूछेंगे, but still, next है, risk, अब risk can be a financial risk, it can be a non-financial risk, it can be systemic, it can be unsystemic, now, अब risk, यह तो systemic risk होता है, यह फिर unsystemic risk होता है, sir, systemic का मतलब क्या होता है, वापे से मेरे बात संझेगा, systemic का मतलब क्या होता है, which is as good as uncontrollable, पर देखो, इसको uncontrollable लिखो के तो फिर सोचने की जुरूत नहीं, इसलिए यह लोग इसको लिखते हैं, which is not fully uncontrollable, but almost, almost, almost uncontrollable, तो सबसे पहली बात, it is not fully uncontrollable, but it is uncontrollable, next up, very difficult to predict, it is not entirely predictable, किसी एक चीज़ को हिट नहीं करेगा, systemic risk मतलब सब को, COVID is a classic example of systemic risk, not fully controllable, not fully predictable, macro in nature, macro in nature, और वहिए, macro अचा, it will affect large number of organizations, operating under a similar stream, it's not enough, simple, easy, good to go, तो सर्, जब कभी मैं आपके सामने, systemic risk की बात करूँगा, they are uncontrollable, they are not predictable, their macro in nature, it's large, cannot be assessed and anticipated in advance, अचा, war, cannot be very well anticipated, अभी सुनने में आ रहा है कि बाई, चाइना और US, के बीच में tensions बढ़ रही है, आप सोच के देखो, कब क्या हो रहा है कुछ समझी नहीं आ रहा है, तो it cannot be fully assessed and anticipated in advance, in terms of timing and gravity, and last, example would be interest rate, market, purchasing power risk, यह सब systemic risk के अंदर आता है, अचा, क्या, इसी का उल्टा, मैं unsystemic risk बोल सकता हूं, 1, controllable, 2, predictable, individual लोग को हिट करता है, सब को नहीं, देखो, usually controllable, reasonably predictable, micro in nature, does not directly affect, it's only, if not managed, affects individual organization, it can be usually assessed well in advance, with reasonable efforts, and example would be compliance risk, rate risk and operational risk, right, go to, sir, cyber security systemic, why it would be systemic, मतलब, you can predict it, that if your systems are weak, it can be bluffed, आजाये वापे से, आजाये वापे से, types of risk, on the basis of impact, on finance, अब देखो, दो तरीके क्यों सकते, अगर तुम से वो पूछे, classification, तो classification में हमेशा बताना, systemic, and unsystemic, अगर वो तुम से पूछे, तुम से पूछे, types of risk, on the basis of finance, तो it can be a financial risk, और it could be a non-financial risk, अच्छा दोस्त, सबसे पहला, financial risk, और non-financial, दोस्त, कभी भी, कभी भी, तुमारे सामने अगर आए न, financial risk, तुसका start ही में चाहिए होते है, which directly, affects, the, finance, or financial position, of a company, with me हो भाया, everyone, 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 with me, हाँ जी, तो financial risk, which directly affects the finance, or financial position of a company, आजाओ, which has some direct financial impact, on the entity, is financial risk, अच्छा आप देखो, अब इसके अंदर ने लोगों ने बोला, ये market हो सकता है, credit हो सकता है, liquidity, ये सब कुछ भी करने की जरूरूत नी, क्यों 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 की नीचे हैं, पन टाइपस of financial risk पढ़ने वाले हैं, तो यहां पर बस मेर को यही चाहिए तुमसे, which directly or indirectly impacts the finances, बस, this is what I want you guys to remember, अब आते हैं, ताइपस of financial risk, अच्छा, मेरे साथ एक लाइन रिपीट करना, I see M.C. everywhere, I see M.C. everywhere, ठीक है एक दाँ, अब साथ, I see M.C. everywhere से क्या बनता है, market risk, यह पूरा आपका market risk है, so M is for market risk, market के अंदर आता है, I, C, C, E, I for interest, C for currency, C for commodity, and E for equity, I see M.C. everywhere, I see M.C. everywhere, so much of reality, I see M.C. everywhere, अब सर्थ, जब मैं सबसे पहले आपके सामने बोलता हूं, market risk, जब मैं सबसे पहले आपके सामने बोलता हूं, market risk, these are those risks, which are directly connected with the market up and down, market risk के लिए पन क्या लिखते, these are those risks, which are directly associated with the markets up and down, it refers to the risk of loss, rising from the volatility in the market prices, now, market risk may be an absolute risk, मतब जिसको आप calculate कर सकते हो, और it might be a relative risk, कि भाई या, अगर आज foreign में, market, अच आज foreign में, forex में, या फिर US का market गिर रहे, तो क्या अपन reasonably predict कर सकते हैं, कि Indian market के उपर भी impact आएगा, वो market भाग रहे, तो तुम reasonably एंटिस्पेट कर सकते हो, कि भाई या market उठेगा, अगर आपने से क्यों trading करता है, ठीक है, बहुती बढ़ी है, तो अगर आपने से क्यों trading करता है, तो generally आप देखते होगी, कि सुबह सुबह वो trade notification आजाता है अपने को, that the Indian market are likely to be slopey, अगर आप से मैं कभी भी market risk पूछू, तो अब लिखों के दीज़ा दो दूस्ट विचा directly dependent on the market up and down, अच्छा, ISTMCA everywhere, market risk तो हो गया, विचा दो अपन जाओ, market में 4 तरीके की risk, पहला interest rate risk, अच्छा, गुलो, बुद्धी लगाओ, बताओ, यार अना, कोविड में, कोविड में, बैंक ने, एबडी के rate गिरा दिये, एबडी के rate गिरा दिये, भाई ये लोग fix deposit पे 4.9% का return दे, एबडी पे 4.9, यारब 4.9%, इससे दाथ होते हैं, इस महगा ही बड़ी की, तो 4.9% को interest to that, survive भी नहीं कर पाएंगे अपन, 4.9 में हैं, तो अपन survive भी नहीं कर पाएंगे, तो इस time पर generally, क्या मैं कहसे सकता हूंग, लोगों ने, जे लोगों को, ये FD कराना पसंद हैं, किसी कंपनी के debentures में, invest करना पसंद क्या होगा, what do you say, लोगों ने किसी कंपनी के debentures में, debentures में invest करना पसंद क्या होगा, क्यों, क्योंकि definitely, वो, better interest दे रही होगी, अब तम जो, can I say, an increase, अभी दिरे-दिरे लोगों ने, FD का interest बढ़ा दिया, अभी लोगों ने FD का interest किता कर दिया, मालों, almost 8% पे लेक्या आगे, क्योंकि FD का interest लोगों ने, दिरे-दिरे 8% पे ले लिया है, और मानों, debenture में interest, 8% ही हो, तो कोई इंसान, obviously FD प्रेफर खरेगा, इच बच्च मोर सेफर, प्रोवाइड इस नॉट इस बैंक, वाट मैं आ ट्राइं टू पास आं टू यू इस, इना, वाट दू वी गेट प्रम हैर, वाट दू वी गेट फ्रम हैर, दिस इस interest rate risk, इन के interest change उनने से, डिरेक्ली दूसरे पर इंपक्त हाते है, ठीक है, वाट ही मिठ ये, आ जो, तो द फिनाशल असेट्स विच आ चनेक्टेट विथ इंटरेस्ट इंटरेस्टरेस्टेट बांट्स, जैसे ही, बैंक ने interest rate बढ़ाईगे, तो डिमांड कम हो जाएगी, डिमांड कम होगी, तो बॉंड्स की price टूटती जाएगी, इन देट्ट मार्केट और वाइस वर्सा, तो interest rate एंटरेस्ट इंवर्स रिलेशन्शिप, एक तरफ बैंक का interest बढ़ा, इनकी डिमांड कम होगी, इनकी price कम होगी, इन वर्स रिलेशन्शिप, स्थाही बाता है यहां तक, बोलो दोस्त, ICMC everywhere, market risk हो गया, interest हो गया, पिर आता है, currency risk, यह सिर्फ किसके लिए है, यह सिर्फ उनके लिए है, जो international operations में, जो international operations में है, हाँ जी, क्या सेक्ट है विकार, बिल्कुल क्या सेक्ट है, so the volatility in the currency rate, is called currency risk, these risks affect the firm, which have international operations, of the business, currency में जित्ता change आएगा, जिनके international operations में उनको majorly फरगात है, तीसरा है, equity risk, तीसरा क्या है, equity risk, अच्छा दोस्त, अगर मैं आपके सामने बूलो, equity risk, equity risk का मंदब के है, जहां पर, यार मैंने भी, तो मैंसे कोई, बजाज finance stock पसंद करता है, anyone who likes, बजाज finance as a stock, मैंने, अभी बजाज finance में, यार मिरे गो नो, कुछ बजाज finance से अलग प्यार है, अलग प्यार है, बजाज finance से में रखो, तो मैंने, बजाज finance में, ये किया, शेर्ष करीजना स्टार्ट किया, मैंने बजाज finance पे, कितने बबाई किया, बताता हूं तुमको, मजाग भी नहीं कर रहा, मैंने बजाज finance, बाई किया है, at the price of, 8040, जो मेरी पहली बाईन थी, वो थी 8040, ठीक है, एक मिन रूपना, आँ, गुरुदेश, बस भाई, चाय का ब्रेक लेंगे, तो तेरा होगे ब्रेक, ठीक है, कितनी तेरा का ब्रेक दिये, ठीक है, मैं भी बस एक topic पढ़ा के, फिर आता हो, आई जी, पता रहे हैं, तो यहर मैंने, भाई मजाक में भी नहीं तुभी बताऊ, मैंने इसको 8040 पे बाई किया, मजाक में भी नहीं, 8040 पे बाई किया, और मैंने 200 स्क्रिप्ट्स खरे दी, बहुत जादा स्क्रिप्स खरे दी, जिस दिन 8040 खरीदा उसके बाद RBI का इनके ओपर कुछ तो एक ओडर आया तेरके प्राइस टू थी 7700 मैंने का 77 है कोई बात नहीं और बाइ कर लेते हैं आवरिज आउट हो जाएगा 77 बाइ किया फिर 75 इंडट मैं 75 इंडट है और बाइ कर लेते हैं और सस्त हो जाएगा 7300 मैंने 7300 इंडट पर और बाइ किया और नीचे कल पर सो अर्भी आने सुबहें इनके दो प्रोड़क्स पर बैन लगा दिया प्राइस चूट गया गई 7000 मैंने 7000 पर और बाइक कर दिया तो अभी तक मैंने नहीं बी तो यार इनकी 108 शेल्स खरीदे बनें एक सो आठ शेल पर तुम अभी देखना मैंने 7 करता गया ब्रच दे तो मेरे पास में अब्रच करते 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 शेल्स कई करते ज़समें सबसे नियुक्त का घे ओला कि मेरे एक अकाउंट का मैंने उपन किया है मदाग मनी तू टूटके आ गया 7-2-2-1 पे काईदे से तुम देखो तो मैंने इसमें 5 लाग रुपे के शेह्स खाली एक जगह से खरीद दिये सिर्फ एक जगह से 5 लाग के शेह्स खरीदे जो 64 है और जगहाँ पर 40-50 शेहस 44 शेहस दूसरे जगह खरीद रखें खाली यहां मेरा लॉस है 37411 मतलब 8% से मेरा पैसा टूट गया है बजार में 8% से मेरा पैसा टूटा है तो यह यह आवरेज ट्रेडिंग प्राइस होती ही न सच बेली आस इमीडल एंध एकुटी रिस्क अभी मेरे को कार कर लेओ धनी तो मेरे को कार करीदनी के लिए पैसे लगेंगे तो मैं अब अगर मैं इस ताइम उसको को वेलूट करूँ करहा यहां थे इस वाज दी क्लासिक इकुटी रिस्क विचाइट इसे इस इस अपर्टी अच्छाएगा थोस्त दाइपक इस किद असो से बिद दिद अन्टी चेंज इन द प्राइज अपके अप्रिटिक क्मॉडिटी का प्राइस चेंज वा आपके बाटी सबको एकदम क्लियर हुआ तो चार रसते हैं अरे बजाज है यह कब भागे का पता में नहीं बढ़ेगा यह कुछ दिन में दस जार पे जाके खड़ा हो जाएगा कोई जल्दी नहीं एकजिट लेने की मतलब एक साल भी ब्लॉग हो जाएगा तो क्या फरक पड़ जाएगा पड़े रहेंगे पैसे पर किसी व्यक्ति को जिसको जल्दी पैसे निकालने वह फज जाएगा न यह अगर अभी 69-68 निट पर है ना तो मैं 100 और खरीद दूंगा बे जिजक तो और खरीद दूंगा ठीक है पढ़ा रहें सर वापिस से हैं हाब अब हो अब सारे टीचर जन जन के मैराथान चल रहे है उनका ब्रेक टाइम होगे तो मैं भी एट टी ब्रेक लेकर आजाओ वापे से मिलें इसके बाद और इसके बाद चाप्टर को समाप्त करेंगे तो नाउ इस दो टी ब्रेक आजे 20 मिनिट के ब्रेक पर मिलते हैं वापस से आजे रिज्यूम एड्ट फिफ्टी फइड़ आजे इसके बाद दो घंटे नॉन स्टॉप एक हैचेंगे और आरेम खतम करेंगे तो पांच से साथ दो घंटे का एक नॉन स्टॉप सेशन खैच देंगे दो दो आजे झाल तो झाल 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 आप लोगों का ब्रेक टाइम खतम होने वाला है यह साथ बचे शार्प आपके पास MRF भी होगा अरे है है चार चार है पांच स्टेपनी पकड़के पांच मेरेफ के टाहर है और इसकी गाड़ी के गाड़ी के मेरेफ टाहरी बोलों में शेर्स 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 तो जित्ती गाड़ी की सक्के उत्ते भी रहे तो बहुत अच्छा हो जाए यह दिखा के तुने मेरा लॉस एक जगत से मैंने मेरे एक अकाउंट से बजाज खरीदा जिसमें मैंने पांच लाख रुपए के स्क्रिप ली बजाज की पंदरा दिन में चार्स जार का टाखा है यह लॉस इस दो फर्स टेप टू सक्सेस इसा होता है यह मेरे बाकी साने शेर्स प्रॉफिट में सब्सक्राइब करते हैं तो उसकी वज़े से सरक ओलिफाइड इंस्ट्रिट्उचनल बायर को पढ़ां करते हैं बता रहाए को दिव थे तो क्यों हैं भी कि महंती हो हैं इस्ट्री हूँ ऋद्धे मनी लिंदा दे मनी दिवर को दे तब हारा कि कैमरा पर मनी दू अच्छा नी लगता यह विडियो बैंड कर देगा यह वाला प्लिए जी जी जो देख पानी बोतल में भी क्यों रख रहा है तो बैगा शे लीटर पानी हो चुग है और कि मैं इसे ज्यादा तेल पीता हूं कि देख लीटर और खतम गरूँ है देड़े गहिंटे मैं बाई बाई चले बाई शिरू के रहे अंति पड़ाव आजिका चली सरकार कि इस पाइनल में मैं तो क्या पूलता हूं ना कि इस फाइनल में असाइन्में डोने ची पेपर रखने गई निए बच्चे ने एक्जेटर पास किया उसके मैसे जंड़ गाल दिया तुमको पता भी है आठ सब्जेक विचारे कैसे पास करका है थे सी एस प्रोफेशनल में CS Executive के जो बच्चे पास के आगये हैं उनको only for the sake of respect assignments देने चाहिए assignment करवाओ और बच्चे पास के डिगरी दे उस बेचारे ने अपनी बैंड बचवादी एक्जेकेटर में इनको आइडिया में ने तुम कितनी चौड़ी करवा के आयो तो बिल्कुल सही MCQs भी तुमारी ग आवाज उठाएं अभी जो स्ट्राइक करने हम लोग जा रहे हैं मैं तो कहता हूं हमारी आवाज ही वदल देते हैं हम किसी बात पर अड़ाई करते हैं मतलब जो लोग प्रफेशनल में हैं उन्हीं को बता है कि भाई को कितनी चौड़ी करवाकिया है आठ सब्जेक्ट वह वह बावाल जोर से कम ही लो वह बावाल जोर से एसल चीन एसी आयल जैएजियल एस बीएसी मजा अकाउंट्स एफम तुम वह तूफान जहिल के आयो वह तूफान जहिलने के बाद यह तुमको फूक मार रहे है यह कोई सब्जेक्ट है असाइनमेंट किया खतम करो इस पर विडियो बनाता हूं मैं बिल्कुल करता हूं दीन सब्सक्राइब चाल अपर शेरु करें पता रहे है नव अच्छा लास्ट वी में आपको सिस्टमीक अन्सितमीक करवा खें था पनाशल रिस्क के अंदर अपने सबसे पहला मार्केट रिस्क किया था मार्केट रिसक के अ बेरी गोड प्राइब सुना फाइनेंशल रिस्क में और कॉनसे रिस्क आता है अधा है क्रेडिट रिस्क अच्छा एक सेहन प्रेडिट रिस्क मतलब क्या होता है सर समझना तो पक्की बात इस बार शिवजी से यही दूआ मांगेंगे पर तुमा ले डन नाव क्रेडिट रिस्क क्या होता है जब आपकी काउंडर बाटी है जिसको आपने पैसे दे रखें इडिस अन्विलिंग और अनेबल टू पे क्रेडिट रिस्क मतलब जब सामने वाली पांटी अपने पैसे नहीं दे रही है जो इसको दे देने चाहिए थे यूँ फॉल अंडर क्रेडिट रिस्क यू फॉल अंडर क्रेडिट रिस्क सही है ना इस टाप आप रिस्क is related to the probability of a default की सामने लों मेंना default करेगा पैसे नहीं समझ सें बहुत सिंपल तरीके से लेटि से की चराग ने घरी सर को लेट से क्या सच में चराग ने हरी सर को 10 लाक रुपेkon अधर दिय। आ ठीब यहाई affected अज चराग को बहुछ अधर को आज धीज्योद्ने तो मुस्ति है hopes क्राग को आज 10 लाक रुपे दरोद में त Nou रुपई जरूत है तो चराग गया बैंक के पास और बैंक से पर्सनल लोन लिया है ठीक है क्योंकि हरी सर ने अपना अप्लिगेशन पूरा नहीं किया अब इस दस लाग पर मेरे को 10% का ब्याज देना पड़ा यानि कि मेरे को एक लाग रुपया क्या मैं क्या सकता हूं कि मेरा क्रेडिट रिस्क कितने का है एक लाग पड़ा बोलो दोस्तों क्या आपको समझ में आया कि यहां पर कॉस्ट रिप्लेसिंग का मतलब क्या होता है जब कि अगर मैं आपसे लिक्विडिटी रिस्क की बात करूं तो इसका मतलब क्या है लिक्विडिटी बिलकुल अलग है क्योंकि ऐसा भी हो सकता है कि यह पर में भी साउंड मतलब a firm may be solvent as per the balance sheet but उनकी current assets है नहीं in the form of cash और near cash assets so the firm may not be able to make the payment to creditor which adversely affects the reputation of the firm तो solvency का मतलब है that I am unable to pay my debt liquidity का मतलब है I am unable to pay my debt currently I do have money I am solvent but मेर पास भी liquid asset नहीं है कि मैं आपका payment कर सगू so the liquidity risk may be of two types it can be trading और it can be funding अच्छा trading funding risk को जबरतस्की महनत करने की ज़रो नहीं है पदारों आगे अभी तक आपन लोगोंने कितने financial risk पढ़े फेला पड़ा market risk market risk के अंदर पड़ा आपनने interest, commodity, currency and equity फिर दूसरा अपनने पड़ा credit risk, तीसरा अपनने पड़ा liquidity risk शौर ये तीन होगे फिर आता है आपका अब इसके मात obsolines risk ले लो हाँ जी अच्छा obsolines risk का मतलब क्या होता है यार technology बदलती जारी है अभी मैं तुमको बहुत सिंबल एक तरीकी से बिदाओ, का खुला loss खाया है मैंने अभी जो camera में use कर रहा हूँ आपके सामने, ये इत्ता सा camera है इत्ता सा, सिर्व इत्ता सा camera too expensive as a small camera बट ये जगह नहीं खाता clarity बहुत अच्छी है, जिनो easy to use करता था, इत्ता बड़ा मैं आपको सरिफ इस चीज के अंदर क्या समझाना चाहँ इस चीज के अंदर क्योंकि मेरा वो camera obsolete हो गया rapid change world है obsolete risk is fast emerging so now, जैसे ही ऐसा होता है तो अपने को heavy वापिस से पैसे use करने पड़ते है क्योंकि मेरे को वापिस से बहुत सारे and may lead to closure of the unit also Nokia, option means का सबसे perfect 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 example है ठीक है विकास है में 25 जा कि इस बात की बच्चे जा दिवाली का bonus नहीं दिया हमको आचा, मेरे को तुमसे financial risk में 5 से 6 risk चाहे है एक market risk हो गया, एक credit risk हो गया एक liquidity risk हो गया और एक option means risk हो गया अचा, इसके बाद आप political country risk ले सकते हो या political risk तो सबसे जबरदोस होता है अचा, अभी तुम सबको बताए है elections आ रहे है market में ऐसी उतला पतली होगी न अगर गलती से BJP ने वापिस सरकार नहीं बनाई अगर BJP ने वापिस सरकार नहीं बनाई तो तुम सबको बताए कि market 15-20% टूड़ जाएगा 100% 15-20% market टूड़ जाएगा जो BJP की अलग रेपेटिशन सारे investors जो बाहर के आए हो है वो सब BJP को देख के आ रहे है कितना बड़ा political risk एक business के उपर कि अगर कल कर आपकी government change होगी कितना बड़ा risk आजाएगा आपके उपर secondly हर government की policies होती है belief system होता है काम करने का तरीका होता है now political risk may be on account of declaration of elections area specific risk and political uncertainty now the country risk arises where the firm has business in abroad also now अच्छा आप इसका एक बहुत चा रिस्क देखो बहुत ही बढ़े रहे तो आप इसका आप एक बहुत ही clear risk देखना कितना बड़ा risk है आप सोचके देखना यहाँ पर चाइना की कितने बड़े बड़े गेम्स यहाँ पर थे PUBG यहाँ था TikTok यहाँ पर इतने बड़े बड़े multi-bagger games थे यहाँ फिर apps बोल लो एक बिन चाइना इंडिया का रिलेशन कराब हो गया इन लोगों ने सारी apps बैंक कर दी अच्छा जैसी इन लोगों ने सारी की सारी apps बैंक करी कितना प्लिटिकल लिस्क आया इस बिसस के ऊपर डिरेकली फिनांस को हेट कर रहा है इंडियाए इस बड़े मार्केट है यह तो अपन इंडिया में ते जो महें महें कर रहे हैं बाखी देग़ों में थोड़ी ते विले लोग थे यह आपन ने किया ठीक शो दे कंट्री इस पर फिर्म्राव परोर्शन अपराउड अर्सो आपराउड जाता है तो these can also be existing risk due to country's legal or political structure like the judiciary, legislative environment for business, इन सबके उपर बहुत बड़े questions है, सर अपने अभी दग 5 risks देखे, जो बहुत होगा बहुत होगा, कौन से कौन से रिस देखा market, उसके बाद credit, liquidity obsolescence and political risk शौर चले, बहुत ही बड़े अब इसके बाद types of non-financial risk, types of non-financial, अच्छा एक सेगड, जब कभी मैं आपसे पूछू कि non-financial risk कैसे लिखना है, तो आब हमेशे इसको कितना easily लिख सकते हैं, these are those risks, एक मिनट अब मेरा which does not directly, which does not directly impact the finances of the company However, it may impact in the longer run if not controlled in time. बोलो दोस्त, क्या ये बात सबको समझ में आई? अगर आपको लगता है कि थोड़ा सा क्रेट रिस्क कर सकते हैं, तो रिस्क रिडक्षन हो सकता है कि हम कम क्रेट क्रेट करें और सिर्फ बहुत ही अच्छे लोगों को पे करें रिस्क ट्रांस्फर इस गुड़ आप सामने अनों से अलड़ी सिक्योर्टी लेके रख लो तो तो प्रोबबली क्रेट रिस्क को वापस से मैनेज करना रिस्क मैनेजमेंट का प्रसे सुझाता है, जैसे फॉर एन एग्जांपल आप इंडस्री रिस्क बोल दो अगर इंस्टीट्ट्ट ने सही तरीके से नहीं समझा- कि CS के बच्चों को कैसे केटर किया जाए, पेपर सही दिये जाए, चेकिंग सही की जाए, तभी बच्चा आगे चलके CS करेगा, अगर इन लोगों ने इन चीज़ों में कहीं पर भी गलती करें, तुम मार्केट में एक सेंटिमेंट डाल दोगे, कि भाई ये कोर्स मत करना, अ तो इस्क्राई सब बिजनश रिस्क बिजनश मतलब क्या ब्रेंट इस्ट चैंज हूरए प्रेफरेंश चेंज होवी एक होता है लो की पर फैस्ट शेंग मैं का आप से क्या है ये longer run में जाके आपके finances को hit करेंगी जब सब को समझ में आएगा कि यह हमारी strategy ही day one से गलत थी so business plans which have not been developed properly and comprehensively since inception may lead to a strategic risk अच्छा है एक सेकिन एक बात बताओ तुम सब लोग जो भी इस lecture को देख रहे हो have you guys used dunzo before have you guys used dunzo before have you guys used dunzo before you have used it अश्यक बात सोचो यह डंजो ने starting strategy कितनी जवर्दस बनेगा एक गंटे के अंदर आप कुछ भी order करो आपके घर पे डिलिवर करवा देता था देलिवर डंजो एक गंटे में आपके घर पे डिलिवर करवा देता था जिन लोग ने डंजो यूज किया मैं उसकी बात कर रहा हूं यार स्विगी जेप्टो ब्लिंकिट इन लोगों ने कुछ भी स्टाइट नहीं किया था यह सब देख रहे थे बैटके नाव जस्ट सर्च पॉर स्विगी इंस्टामाट इस गाइस हम गॉन क्रेजी मैं मजाग भी नहीं कर रहा स्विगी इंस्टामाट अगर आपने से किसी ने स्विगी केस में क्या हुआ स्विगी इंस्टामाट लॉंच किया है दे डिलिवर इन 5-10 मिनिट्स इन यूर एडिया पूरा इक ग्रेहाउस बना दिया लोगों सारा समान अल्यडी है जब आप सलेक कर रहे तो तब तक तो वहलो हम आपे थेली में डालना सामान स्टाल कर द मैं सोच रहा था कि यहां से निकलूंगा किसी स्टोर में जाओंगा मेरा बहुत नहीं में बैठा गाड़ी चलाते-चलाते मैंने स्विगी इंस्टामाट से मिल्क और किया होगा आई वस रीचिंग होम एंड स्विगी इंस्टामाट वाला बंदा घर पहुच रहा था सेम इतना पास्ट इन लोगों ने कर दिया है ठीक है तो अच्छा मेरे बता नहीं क्या बात है कि डंजो ने एक गलती कर दी डंजो ने पहले हमको होम डिलिवरी तो दिखाई डंजो ये भूल गया कि होम डिलिवरी में वह अपने गेम में हार रहे है क्योंकि स्विगी इंस्ट या माट या फिर तुम जेप्टो की बात करो या फिर तुम ब्लिंकिट की बात करो ये सब लोग होम डिलिवरी तो एक्स्पीडिशिसली स्पीडी कर रहे हैं और अल्मोस्ट 5 एक्स फास्टर दें डंजो जिसने यह तर शिरू किया था कैन यू सी प्रॉबबली उनकी स्ट और और लेटर दे आर गुएंग तो हाव फाइनांशल रिस्क अल्सों होगा ही होगा आप कुछ करें नहीं पाओगे इस इस मैं फ्रेंड स्ट्रेजिक रिस्क फर्स्ट आप लोग ने के अपड़ा स्ट्राइजिक रिस्क पिर कंप्लाइंस यार अगर आपने नॉन कंप्ल लेटर ओन लगता है आपके उपर और ब्रीच आप लोग रिगलेशन विज दे एंटिटी सपोस्ट तू अधेर विच दे एंटिटी इस सपोस्ट तू अधेर अब तोचो क्या मैं इसी से एक और चीज़ कह सकता हूं अगर आप कंप्लाइंस इस टाइम पे नहीं करोगे ज अगर आपका नेटिव पब्लिक उपीनियन बनेगा तो क्या सूनर लेटर वापिस से आपके उपर यही प्रॉब्लम होगी कि आपको फानेंशल लॉसस भी होने वाले हैं अगर आपने अपनी अच्छा रिपटिशनल रिस्क क्या होता है जहां पे प्रॉबबबली वाट य अगर नॉन फैनेशल रिस्क एक तो बिजनस इंडेस्ट्री रिस्क दूर्टर आपका स्ट्रेटीजिक रिस्क तीसरा आपका कंप्लाइंस रिस्क कंप्लाइंस नहीं करोगे तो आएगा रेपेटिशन रिस्क फिर पांच लए फ्रॉब रिस्क अच्छे बात बताओ अचा एक सिके तुम लोगों को बता होगा अचा ब्यस्क कंपनी के शह इस निस्टेट थे तुम को सब्स्क पताई वर्में लिस्क टॉपनी यून एन्यूञट आएट ब्यस्टेट कंपनी ऊ अच्छा इसी जग अब रखन में तुमको पूछूं जिम को नहीं पता है मैं उनके लिए बता दू एनसी अभी दख लिश्ट निया एनसी अभी दख लिस्ट निया कोई मुझे बता सकते हैं कि बीसी ज्यादा फेमस है या एनसी एनिवन तुम्हारे सबसे बीसी फेमस है कि अगर कोई ट्रेड करेगा तो बीसी में बार करना पसंद करता है या नसी के अंदर बहुत ही बढ़ी है जिसने एनसी लिखा है ना बहुत ही बढ़ी है जो बेसी लिख रहा है हो गलत है ठीक है बेसी निये फेमस एनसी जो वॉल्यूम आफ ट्रेडिंग देखोगे न तुम वो एनसी पे तो जो लोग बेसी लिख रहा है न आप धोके में हो आपको लग रहा है कि यह हो एनसेक्स तो 62,000 पॉइंट है निफ्टी तो इत्ता कम है यह उनके पॉइंट से बाद में है इसलिए उनके पॉइंट नीचे बट अगर तुम परफॉर्मेंस वाई देखोगे त सारी बॉल्यूम ट्रेड नसी पे होती है बीसली कम पढ़े जाएगा उसके सामने वाद सिल बीसली लिस्टेड है नसी अभीदेक लिस्टेड नहीं है तो इसका रही सिंद की है तो इस तो इनसी का अत्मने इसी का इतुना बड़ा श्काम कर नीपढ़ा ये देखो अपने ये दीदी दिख रही तुमको चित्रा रामा कृष्णा ये दीदी चित्रा रामा कृष्णा ये NST की फॉरमर CEO है अगर तुमको ना पताओ तो ये NST की फॉरमर CEO है इन मैडम ने भाई स्टॉक मार्केट में जो मज़े लिए अच्छा तुमको अगर ना पताओ तो stock market में गुरूल होता है market 9-15 पे start होता है तो यह क्या करती थी थी न 845 से अपन सब लो शेल्स में बाहिं लगा के रख सकते हैं आप 845 पे शेल्स में बाहिं लगा सकते हैं market 915 start होगा पर आपका order आजागा 845 पे execute होगा 915 पे it's so simple and smooth 845 पे लगा तो 915 पे execute होजाएगा अब देखो इसके पास NSE का वो data हाथ में आ गया एक number यार में बहुत ही बढ़ी है ठीक है इसके पास क्या होगा ना इसके पास NSE का data आ गया जिसमें prior order जे पहली देख ली थी तो पहली इपने प्रोकर्स को इन फॉर्म कर देती थी कि यह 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 भागने वाले तो पे दोड़ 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 लगा दो और मस्ता पाई से लेकर बांडिकल जाएगे दिन समझना आ गया यह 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 तो गेला बना रही है तो यह क्या कहती है कि आह requis phone करकर बताते एक और यह यह योगी है एक सिद्ध पूर्ष योगी है जिनकी बात सुनकर मैं यह सब कुछ करती हूं कि आगे चलके के मेस्टिकेशन ने बता पड़ा कि कुछ नहीं है ये वहीया इसी का अपना आदमी है आनन्द सुप्रमिल्यम इतने गरवाला आदमी है जिसके साथ ये लोग इंदूसरे मेल ट्रेल करते थे और ये पूरा फ्रॉड किया अब देखो ये सीविया ने अरेस्ट किया पर इसकी व बजार में लंका लगागे रख दी जिसकी वजह से नसी का एक्रेव टंगे फिर इन लोगों को इसको अरेस्ट किया इसकी बाद वापेस से स्टार्ट हुआ अभी इन लोगों ने पूरा नसी को वापेस से रेग्लराइज किया सब कुछ सही किया नाव अब सोचके देखो इसको आप कहते हो फ्रॉड तो हमेशा याद रखना तो फ्रॉड में नॉट बीजिटेक्टेट इमिडिटी फ्रॉड कभी इमेडिटी थोड़ी समझ में आता है तो डिटेक्शन शुट बीप्लाइन अन प्रोड बेसे हमेशा याद रखना प्रॉड पगणने के लिए लगे चैटिंग करने लग जाना और चैटिंग करते हुआ हस देना ऐसे हैं तुम भी नवा बस इतना करते हो ना मौत आ गई नहीं पर उल्टा लटका के सूते हैं तुमको पर बात निकल करेंगे कि मुस्क्राइब जो हो सकता है कि तुम भाई साब सिरी से बात कर रही थी ह हो सकता है तुम अपनी सखी से बात कर रही थी अरे हो सकता है तुम एपल में खुद आपको चैट कर रही ही पर तुम गई है खत्र मुझाइब क्योंकि तुम्हारे घर वाले प्रोव एक्टिव है प्रोव एक्टिव होने से पहले पकड़ना है रियक्टिव होता है कि हरकत हो गई हरकत होने के बाद तो नुक्सान हो चुका है बात आगे ने बढ़ाई जाए पर आप समझ घ्या हूंगे ठीक है दिजास्टर रिस्क या रख सकते हो अच्छा डिजास्टर रिस्क इस आ काइंड अफ क्राइस से भाइटर इस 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 आपकी मशीन पुरानी होगी तब तो इमेडिएटली खर्च है तो आपका सिस्टम फेल हो गया क्या इसमें एनसी बहुत ही बढ़िया बैठता है टेक्नोलोजिकल रिस्क नॉन अवलेबिलिटी डेटा एंड लाक अफ कंट्रोल तुम भी ने प्रिश्दा गरूगा अभी नहीं आए गया इसे कित्ती बार मैं खुद पिट चुका हूं और वो भी अपने बाफ सेरे रिस्क मैनेजमेंट के प्रोसेस पर अगरे वैंट नॉपेज़ेस गया इक दम रेटें पेहले 9 पेज़ेस में आपको क्या कैसे खाया रिस्क आई थिंक अब आपको रिस्क हमेशा याद रहेगा वह एक्स्पोजर पॉसिबल अनवेलकमिंग अगर मैं आपसे रिस्क का क्लासिफिकेशन पूछ हूँ तो आप उसको सिस्टमिक एन अन सिस्टमिक रिस्क में बाड़ते थे या देक्या सिस्टमिक मतलब वह उन कंट्रोलेबल वाला और अन सिस्टमिक मतलब नप्रोलेबल वाला ओ भाई ऐसा काई को कर रहे है पत्रीक पर चलो ठीक है वह एक तो रिस्क लिखाता बनने इन उसका ख्लासिफिकेशन लिखाता इन सिस्टेमिक और अनसिस्टेमिक एस कंड्रॉलिबल सिस्टेमिक इस अनकंड्रॉलिबल ठीक है इसके बाद अगर मैं आप से टाइप पूछ हूँ it can be financial and non-financial financial के अंदर आपको याद आ रहो तो market risk जिसमें I, C, C, E आ रहा था और कौन से financial risk थे आप लोगों ने इसके गया था अच्छा इसके बाद आपका वो credit risk इसके बाद आपका liquidity risk कुछ ऐसे याद आ रहे non-financial के अंदर non-financial के अंदर क्या था आपका business या industry risk strategic risk reputation यार मैंने आइपैड नया खरीदा है मजाग भी नहीं कर रहा हूँ 15 दिन पहले apple ने कोई तो नया software launch किया है 17 point something जिसने लंका लगा दिये one note की apple अब खुद के इसको support कर रहा है कि आप इसको चलाओ ये एकदम smooth चलेगा कुछ भी दिक्कत नहींगी पर apple दूसरे चीज़ों को चलने नहीं दे रहा हूँ तो one note की बुरी band बचाती है इसने यार तो अभी मैं एक दू दिन में ढूंडूंगा कि apple के इंदर ऐसा कौन सा software है जो आराम से चल सके मैंने तीनों चीज़े भी नहीं ली iWatch नहीं खरीदी आइपैड नहीं खरीदा आइफोन नहीं खरीदा इससे ज़्यादा आपसलीन्स होई नहीं सकता प्रॉड रिस्क टेकनोलोजी रिस्क कौन सा यूज़ करूँ ड्रॉबोर्ड भाई पक्का अच्छा है रॉब रख लेता हूं है अभी गाभी अब प्रॉड पीडियर्ट अब आधे हैं अर्म के प्रोसेस पर अच्छा अर्म का प्रोसेस एक आइफोन या भी हाँ बटा अभी देता हूं अब जल्दी आओ रिस्क मैनेजमेंट का प्रोसेस अच्छा आर्म के प्रोसेस से एक क्वेशन आना चाहिए एक क्वेशन जो अब अपन डिसकस करने वाले उसमें से या तो आएगा रिस्क आइडेंटिफिकेशन अच्छा एक लिख लेते हैं आर्म में एक होता है रिस्क ऐडेंटिफिकेशन अचा दोस्त उसके बाद क्या होता है जो एक रिस्क अनाज़ेस इस उसके बाद क्या हता है रिस्क अरु कि अस्टेस्मेंट और लास्ट हुता है रिस्क मिटिकेशन दोस्त अगर यह 4 से इमान दरी से बहुँत अख्या से सीखेने न वाके सारी चीजें यूं निकलेगे इस चाप्टर का में मुद्धा यह चात है सबसे नट आथा रिस्क आइडेटिफिकेशन डैंडशक तो आले मीका सबसे पहला होता है रिसकाइडिकेशन अच्छार्सिकािटिबिकेशन मेंwhat are we trying to find out we trying to find out the source of the risk तो इसमें यो भी रिस्क सूर्स अमचा Benson हम हमेशा से कहते होऊ आ रहें हम हमेशा से कहते होऊ रहें कि do not try to react to the symptom try to find out the root cause में रहें लगता है इस पो पुट शाख question नहीं सकते है that risk management is about or risk identification is about to find the root cause and not the symptom comment इसमें आपने को risk identification पताना पड़ेगा justify करते हुए कि कि किस तरीके से risk identification focuses on finding the root cause तो इसमें आपने को essentials of risk identification as an answer में लिखना पड़ेगा सब्सक्राइब में जून 23 जासे surprise question आ सकता है कि यार hope कि ना है बागी institute करतों कुछ भी सकते हैं now so risk identification the organization can study the activities and places जहां पर उसकी सारे सारे resources risk पे हैं ओके रिस्क identification ensures effective risk management क्योंकि सोचो अगर तुम्हारा identification ही गलत है अगर तुम्हारा identification ही गलत है तो obviously analysis भी गलत हो जाएगा तुम्हारा assessment भी गलत हो जाएगा तुम्हारी mitigation भी गलत होने वाली है तब गलत हो गए तो इस इस considered as the most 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 important process in the risk management step in the risk management so risk manager fails in identifying any possible loss or gain तो इससे पूरी organization के उपर फरगाने वाले ओके जो भी risk identification से पता पढ़ता है is documented in a risk register अच्छा एक बार इन लोगों ने risk register बनाने के लिए भी बोला था इन लोगों ने एक बार risk register बनाने के लिए भी बोला था although risk register बनाने का कोई भी particular format नहीं होता है but still अगर किसी को भी एक एसा risk register बनाने के उपर दिमाग में है कि sir हमको ऐसा डर सा लगता है risk register कैसा बनाने है वैसे मैंने आपके नोर्स में भी देही रखा है but still just to be on a clear side risk register ऐसा बनता है put up a serial number उसके बाद आपर आपका risk area की it's a financial risk non-financial risk कौन सा risk है ठीक है इसके आगे इंपाट है गलती से risk area लिखा गया है this is the impact इससे हमारा market share का मोरा है leveraging capital structure जो भी root cause इसका cause identified लिखो यहाँ पर and mitigation ऐसे बनते हैं आपका risk register simple and easy but please don't leave this इक बार लोगों ने रिस्क रिजिस्टर बनाने के बलो आपने का sir अंदरी रिस्क भी याद कर लेका आप काई को याद कर रहे हों यह तो खुद भी लिख सकते ना financial risk बता दो किस तरीके का आ रहा है उसके बाद उसका cause बता दो और उसके बाद communication strategy लिख दो तो यही क्यों लिखने की जुरूरत है तो risk register ऐसे लिखा जाता है याद रखना coming back तो इस तब को risk register में लिखके रखा जाता है which includes a list of identified risk along with their sources potential risk and risk शॉर्ण डाब आज़ो भाई ओके नाव objective कुछ काम की नहीं है the process of risk identification अच्छा risk identification process अपने को याद कर दो पूरा का पूरा याद करना है risk identification process दिमाग लागना सबसे पहले एक process में हो so develop a systematic process a process as to how the risk is going to be identified first thing first सबसे पहले develop a systematic process of identifying अच्छा once you have done it gather information sir gather information कहां से gathering information from various sources reliable and high quality information is essential for effective risk मैं या और मैंने बच्चों को इत बार किना जवर्दस चार्ड बनवाया है मैं तुम्हारे लिए मुहा देता हूँ मेरे को जस्ट याद आया भाई लोग जो मैंने तुमको दिवार पे चिपकाने के लिए जो पूरा वो बड़ा सा चार्ड बनवाया है ना उसका मेरे को one two three four five करके भाई जिसने भी सबसे पहले फोटो भेजे अपन लोग कॉफी पे जा रहे हैं जैसे ही तुम वापिस आए और नो इफ नो बट डाइरेक कॉफी और अपन प्रेस्ट्रीज में कॉफी नहीं बाहर चलके पिएंगे कॉफी पक्की बात जिसने सबसे पहले भेजा सारे फोट सबसे पहले मनें सिस्टमाइबिक प्रोससट बना लिए उसके बाद इजैडर कर लिए और थीसरी चीज़ संब नेहीं दर से अरे-अरे-अठी बीचारह यह इँ पर हैं नहीं अब इसके बाद apply करो the tools and techniques suitable tools and techniques लगाओ इसके उपर suitable tools and techniques लगाओ इसके उपर so the choice of the best suitable techniques will depend on the type of risk and activities as well as organizational maturity depend करता है कि आप किस तरीके से और क्या tools and techniques यहां पर लगाना चाहरे the first process में राया second अपर लोग ने क्या किया gathering information from sources तीसरा applying risk identification tools and techniques लगाओ चौथा जो भी risk आपको मिले जो identify हो गए उनको document कर दो पाच्वा जो आपका risk identification process था उसको document कर दो document the risk identification process so that you can improve this make it easy for the upcoming times and six assessing the processes effectiveness assessing the processes effectiveness यह last चीज़ थी रुको आरे live वाले बच्चों को बीच में बेचता हूं यह बचारे दोगे हैं आपर है ही नहीं अच्छा इंद रिस्क आइडेटिफिकेशन के च्छह याद हुए जल्दी से मेरे साथ बोलना कि करें कि जोग सबसे पहले रिस्क आइडेटिफिकेशन के दिए दिर क्या करेंगे आपने कर सर वह create a process थीक है सेकेंड गैदर इंफर्मेशन थर्ड आपने क्या किया सबसे पहले प्रोसेस बनाया गैदर करी इंफर्मेशन तीसरा अप्लाइड टूल्स एंड टेकनीक्स ने बाद तीन चौथा पांच बच्छत्ट एक दम सिंबल है document the risk document the risk identification process और लास्ट क्या दा evaluate the performance बहुत ही बड़े मैंने इनको कुछ देखिए ऐसा कुछ बहुत लंबा चार्ट बनवाया इस बार तो मैंने इस बार न इन लोग को एक वाल चार्ट बनवाके दिया है ऐसे करके है अब चीज का जो लोग वाल पर लगाकर रिवाइस करते हैं इसे तो अगर इन में से किसी के बाद में अगर यह चार्ट भी हुआ तुम्हारा गाम बेस्ट हो जाएगा अब एक और चुश्ण यहां साथ से सेवन इडेंटिफिकीशन असेंशन्सस्स्स्स्स्ट आच्यार्ट पर लोग भाई आगे बच्चों की तरफ से चाट तो वह यह कौन जीता है आज का यह इनाम आईना है वन इट हाँ जी तो भाई आईना ने सबसे पहले बचा है देखो भाई मैंने इनको ऐसा वाल चार्ट बनवाया है यह मैं तुम्हारे गुरुप्स पर भी शेयर कर देता हूं पर इससे ऐसा रटेगा ना तुमको हद्दी भी एक दम्दान इंपर वल पर चिपकहा है एंसे पूरा एक बड़ा सा चार्ट बनवाया है रिस्क एन एक्सपोजर पॉस्बिल्टी अप्रोस्गिंज अटेंडिजास पर अप्रोस्गेंश्य अपर्श cay आपान दिस ठीक है, by defining project objectives plus success factor, gathering information from reliable and high quality sources, applying tools and technique, select the best suitable technique, document risk, record it into the risk register, फिर यहाँ पर assessing and effectiveness of the risk, फिर यह दिखना, risk identification, analysis, सबका मेंनने से एक चार्ट बनवाय है, दान, अभी आइना कहा है, भाई, भाई, लाई वाले बच्चों, यह आइना नहीं अपने पूरे के पूरे नोर्स भेज़े हैं, इसका एक पूरा बहुती बड़ा सा, इसने ऐसे एक चार्ट बना के रखा हुआ है, बस इसका इसमें कैमरा बीच मा रहा है, आइना प्लीस थोड़ा दूर से अच्छे से बेस, तेरे कैमरे के फोकस ही है, वेस हम यह चार्ट पढ़ नहीं पाएंगे, और आइना की कॉफी एकदम ड़न, आइना बन चल रहे हैं, तू बस वापस आ और मुझे फोन कर, डाइरेक्ट मैं तेरे को CCD के बाहर ही खड़ा मिलेगा, जबान की बात है, यह तो online भी है, नहीं बोलोल को, अजी, 7th identification essentials, अच्छा अब यह 7 identification essentials को याद करने के लिए, यह मैं आपके टेलिग्राम पे डालना हूं, सारा का सारा चार्ट, इसको याद रखने का सिंबल दरीका है, रीड आटीपी, यह है आपके 7 essentials, ब्रहम मास्तर, 7 essentials एकदम ब्रहम मास्तर में यही चलेगा, that is, रीड आटीपी, यह question बहुत हाई chances रखता है आने का, identification का, शौर, अच्छा, रीड आटीपी में क्या है, अगर आप देखो, तो दो इन लोगों ने आर यूस की है, तो एक आ र है, repetition, और दूसरा है, roots and symptoms, प्रहले इसके नाम याद करूँ, read आटीपी, तो आर, आर, आर फॉर, roots and symptoms, जल्दी बताओ, root को treat करना है, कि symptom को treat करना है, और दूसरा है, repetition, दूसरा है, repetition, अच्छा, इसके बाद आता है, E, E है event trees, E is event trees, ठीक है सर, A is approach, okay, E was event trees, A is approach, तो अब इसके, read आटीपी, बहुत बढ़े है, read आटीप, R, repetition, एक और R, roots and symptoms, E is event trees, A is approach, D, documentation, वो जो रिसकर रिजिस्टर याद है, कि अपने को सबको document करके रखना है, so read, R, R was roots and symptoms, T is team participation, T is team participation, and last comes P, P is PDR, project definition rating index, चल, बहुत बढ़े है, read, R, T, P, बापस से, read, R, T, P, अब read, R, T, P, क्या आया, बापस से, अच्छा, एक बार बिना देके बोलना मेरे साथ, read, R, T, P, चल, बोलते जाओ, R, E, A, D, अंदर कोई भी लिख सिकता है, R, roots and symptoms, अच्छा बेक से, root and symptoms के अंदर क्या लिखना है, that the idea is to treat the root of the problem and not the symptom, right, so it is essential in the risk identification phase to find the root cause instead of mistaking them with the symptom, so symptom can be confused with the root cause, making it critical to discover the origin of risk, sure, तो सबसे पहला, root, अच्छा इसके बाद था, E, E is eventries, अच्छा, eventries कुछ भी नहीं है, eventries का मतब होता है, how an exact risk has occurred, तो eventries represent an event followed by all the factors, faults related to it, तो भईया मान लो कि तुम्हारे साथ एक, लचसे कोई financial risk हुआ है, which was in the nature of credit risk, followed by why it happened, because of the market condition, market में क्या हुआ वगरा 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 वगरा, this is eventries, so इसको आप हमेशा से लिखेंगे, this is commonly a reliability study, जहां पर event tree बनाया जाता है, जहां सबसे उपर लिखा जाता है, event की हुआ क्या, followed by the factors, जह से हुआ, so the top of the tree is the event itself, and it is supported by the condition, which led to that event, जहां पर E में मने लिखा, event tree, A, A was approach, A was approach, come back to A, over here, is approach, now, हर तरीके, हर प्रोब्लम के लिए एक अलाग अप्रोच होनी चिये, हर तरीके के लिए एक अप्रोच होनी चिये, certain objectives require distinct approaches, to best combat identification failure, so one method to identify all the root causes, undesirablement and map their potential impact, another is to identify the performance function the project must enact, then find possible issues with function, so approach का मन्दब के है, अलग-अलग प्रोब्लम को अलग-अलग तरीके से टूना जा सकता है, कभी काम स्टार्ट करने से पहले प्रोब्लम सा इडेंटिफाई करनी चिये, उसके बाद काम करना चिये, कभी काम स्टार्ट करने के पाद उसकी प्रोब्लम समझनी चिये, और फिर उसको सॉल्व करना चिये, तो ये बनी आपकी R.E.A. अच्छा, D क्या है, documentation, I don't think इसको पढ़ने की भी जरूरत है, जो भी identified risk है, इसको proper risk register में identify करके लिखने जरूर चाहिए, that is very important. Consistent and exhaustive documentation leads to comprehensive and reliable solution for a specific project or future risk management team's analysis. Most communication is recorded by a project manager and data is then copied and prevented for future use. This becomes read. अच्छा, एक बार, बिना देके वापिस से read भोलना, R. Root E. Eventries A. Approach D. Documentation Next R. Is Repetition So, this is not a one-time process, keep on repeating, keep on repeating, keep on repeating, don't think me otherwise. क्योंकि information changes appear as the process proceeds, keeping identified risk current and updated is very important to mitigate the most prevalent risk. Keep on repeating, क्योंकि बार बार information change होती रहेगी, बार बार identification करते रहो, क्योंकि नए नी problems आती जाहेंगे, नए ने factors आती जाहेंगे, keep on having a holistic view. So, read R. T. हाँ जी सर, T. Participation, इसको तो कोई भी लिख सकते हैं. और लास्ट है P, that is PDR है. अचा, PDR है, के अंदर सिर्फ आपको इत्ता लिखना है, this is a tool of identifying and assessing risk, that's it. Product, Rating, Definition, Product, Definition, Rating Index is a risk assessment tool that develops mitigation program for high-risk areas. बस इतना ही लिखना है इसके अंदर. Done. अचा, एक सेग्ड, क्या risk identification के essentials पूरे याद हुए? भरे, आपको comment में नहीं लिखना, मत लिखना comment के अंदर, बर एक बर अपने साथ screen पर रिपीट कर लेना. R is Roots and Symptom, E is Eventories, A is Approach, D is Documentation, R is Repetition, T is Team Participation, P is PDI. अचा, अब एक सेग्ड है, अब इसके आगे है, Risk Analysis, अचा, अब एक सेग्ड है न, मेरे हिसाब से, Risk Analysis के अंदर, आपको दो क्वेशन दा सकते, Process of Risk Analysis नहीं पूछा जा सकता, पूर शॉर, अगर प्राक्टिकल क्वेशन आना है, तो Risk Analysis से आएगा, ठीक है अगर प्राक्टिकल क्वेश्चन आना है दो रिस्क अनालेसिस से आएगा शॉक्त ठीक है आजो अच्छा आप दोस्त once you've identified the risk once you've identified the risk the next step is risk analysis अच्छा analysis is of two steps analysis is of two steps इसमें अपन देखो analysis के दो steps होते है first identify the threads और दूसरा होते है estimate risk are you with me first is identifying the threat and second is estimating the risk first is identifying the threat and second is estimating the risk identify the threat and second is estimate the risk identify threat estimate risk identify threat estimate risk एक मिन्ट रुपना ना आज का अपना ESG के lecture रख लेते है live ही कर लो कोई face to face आने की जरूति नहीं है 745 से एक 845 का session रख लेते है जल्ड़ी लदी quickly करवा देता हूं क्यों भी छुट्टी लेनी जबरदस्ती तो 745 to 845 will be ESG chapter 4 पढ़ेंगे अपन लोग आगे so estimating the risk threats बहुत सारे तरीके के हो सकते है it can be a human threat अच्छा आज यस के लिए मैं मेरी health किता बड़ा threat हो सकती है आज मैंने marathon start किया है और अभी मेरा गला बैट गया है तुख्ला से पढ़ाया अभी तक तो गला बैट गया है यह तो अच्छा है कि कल ब्रेक है अन्ना कल रात तो गले की बैट मत जाती मेरे अब देखो the only thing this is a human risk my illness, death नहीं बोलूँगा my injury of any key individual can be a human risk Indian team को Shuman Gill काव में क्राम आया जोरा है भाइ माई मैपिससा पागल होकल है कि तो तेरे कृछसा आव हमधबाद में century लगा नहीं है यहाँ में पर रेडा होंगे हम पस जाएंगे भी so, this is human risk और भी तरिखः की सो हो सकते है ऑपरेशनल रिसक आपको माल की supply नहीं आ रही माल की supply नहीं आएगी तो आप आगे काम कैसे करोगे that can be another threat repetition is also a threat loss of customer, employees confidence damage to the market repetition ये भी बहुत बढ़ा question है procedural risk हो सकता है कि आपने जो proceeds बनाया है this is not working project risk time बहुत जादा लग गया आपका budget surpass कर गया is a project risk financial risk, technical risk, natural risk weather change हो गया आप क्या ही कर सकते हो natural disaster or disease political risk, tax change हो गया government change हो गया is a political risk ठीक है अच्छा बहुत हो गया इतने सारे risk बहुत है तो एक तो आपको याद रखना है कि risk analysis is the next process in which we first identify the threat and second estimate the risk threat could be human, operational, reputational, financial, natural, political, बहुत हो गया आप उसके बाद होता है estimating the risk, अच्छा जल्दी से बताओ किसी को estimation the risk का formula याद है estimation the risk में मैं आपको risk value सिखाया था if you remember estimating the risk में मैं आपको risk value सिखाया था risk value में आपने क्या किया था probability of the event versus cost of the event इसके अंदर अगर question आया तो यही आएगा अगर इन लोगने risk analysis से पूछा तो यही पूछे probability into cost of event अच्छा इसमें मैं आप से एक question कूछ रहा हूँ, आप बस मैं को solve करके देतो, समझ में आ जाएगा the landlord in the area has increased rent by 50% of every tenant current rent is 5,00,00,00 the probability is 40% of increase calculate the risk value जल्दी बताओ, calculate the risk value calculate the risk value high क्यों बताओ isher मैं भी क्याल्क्लेट कर दूँ है हांजी ठीक है जाता है विसका आंसर सोचो मैं एक मिनट का एक स्यू-स्यू ब्रेक लेग लेगे आ रहा हूं उसके बाद आप उसका आंसर देता हूं तो फाइफ मिनिट सी उस्यू ब्रेक जब तक तुम चाहो तो कॉमेंट सेक्शन में लड़ सकते हो क्योंकि एक लाग लिखा एक ने दो लाग लिखा एक ने तो चार लाग लिखा साबास इंडिया बहुत बड़ी है कर सकते हैं आततत तक यू. झाल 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 आँ जी बलग बलग बलगाओं पधारो मारे देस जी बलग बलग बलगाओं पधारो मारे देस सर या तो दो लाग या तो तीन लाग बदाओ दोनों या अंसर गलत है पहले समस्त है cost of event अब यह आपका current rent है पांच लाग वो तो रहनी वाल है increase rent by 50% of every tenant मतलब आपका रेंट पांच लाग रुपए में 50% से बढ़ सकता है तो पांच लाग का 50% होता धाई लाग तो भहिया आपका cost of event कितना हो गया दो लाग पचास जार अच्छा वाट इस दे प्रॉबबिलिटी की rent वो बढ़ाएगा यह बढ़ाएगा 40% चांस है 40% of 2,50,000 40% of 2,50,000 would be 1,00,000 so this my friend is your answer everyone over here are you all with me जनल लोग ने दो लाग लगा जनल लोग ने तीन, चार, पांच लाग लगा क्या आप सब मेरे साथ है क्या आप सब मेरे साथ है अपस्कार, अपस्टिंश दो लोगार है क्या आप लोगा आप साथ है अपस्टिंश दो लॉटिंश दो लोगा लोगा अपस्ट जो फूर्च इक साथ है अब आते हैं आपके तीसरे रिस्क असेस्मेंट पर आचाह नो देखो रिस्क असेस्मेंट is the third step to identify or to assess रिस्क असेस्मेंट is to assess how significant is to assess how significant a risk is is how significant risk is for the overall achievement of the project हाँ जी सब से पहले आपने रिस्क आइनेटिफाए किया फिर आपने रिस्क एस्टिमेशन किया रिस्क अने फिर्सक एसेस्मेंट में आप उनका significance देख रहो, risk assessment में पढ़न क्या करते हूं उनका significance देखते हैं कि वह या how significant this risk is for the overall achievement of the project, so now to accomplish this enterprises require a risk assessment process that is practical, sustainable and easy to understand, now देखो, इसके अंदर ये लोग क्या करते हैं, जब रिसक को assess करते हैं, तो उसके अंदर दो चीज़े देखते हैं, देखना risk assessment में, in risk assessment, risk को दो जगवाँ पर देखे जाता है, एक उसका inherent risk, अचा पबो, anyone जो मुझे बता सकता, what is inherent risk, जी जैनल, anyone who can tell me what is an inherent risk, और दूसरा होता है आपका residual risk, residual मैं बता दूँगा, आप inherent बता दो चलो जल्दी से, भाई तुम एक बात मानोगे, professional में, अपन लोग अभी, 130-140 लोग live देख रहे हैं, executive का बच्चा भी कितना lesser serious time पर, विकास का marathon चल रहा है alternatively, वहाँ 80 नपर बच्चे देख रहे हैं, और अपन ये कहते हैं, कि professional में बच्चा बहुत काम होता है, और executive में बहुत ज़्यादा होता है, और यहाँ yes, उल्टा करके दिखाते हुगा, एक नंबर यार, बहुत ही बड़ी है, बहुत ही बड़ी है, हाँ जी, सही है, so inherent risk, inherent risk, inherent risk, अरे एक बार बापे जाके देख जाओ यार, मुगदा, बापे देख्या, हाँ जी, inherent risk, so this is the risk, which comes, if no action, is taken, residual risk का मतलब होता है, the left out risk, हाँ जी, residual का मतलब क्या है, the left out risk, after, the action, is taken, after the action is taken, बहुत ही मढ़ी है, आज जी जी, so now, inherent risk, is the risk, which comes, if no action is taken, residual risk, is the leftover risk, after the action has been, taken, after the action has been taken, बहुत ही मढ़ी है, so now, risk assessment, is the way in which, the enterprise handles, how significant, each risk is, to the overall goal, now to accomplish this, the enterprise requires, risk assessment process, to be practical, now, ये लोग क्या करते है, inherent risk, और residual risk को देखते, so inherent risk का मतलब होता है, in the absence of any action, जो risk आपके उपर आएगा, और residual risk का मतलब होता है, आपके response के बाद, जो risk बचता है, now, risk analysis का तरीका क्या होता है, अच्छा, मेरे हिसाब से, you should be remembering, this over here, ठीक है, बचता जाने के बाद भी बहुटी, इसे smell आएच रहा है, बहुती बढ़ी है, काहां से सोचते हैं, हाँ जी, so risk analysis, अच्छा दोस्ट, develop assessment criteria, वापस से, इसका process important है, risk analysis का process important है, हाँ जी, so first, develop your assessment criteria, ठीक है, assessment criteria बना लो, so the first activity is to develop, a common set of assessment criteria, जिससे, आप लोग risk and opportunities, को assess करने वाले हो, done, now assess the risk, अच्छा, assessing the risk का मतलब क्या होता है, हम हर risk को, values assign करते हैं, using a defined, criteria, जो आपने उपर बनाया था, तो जो आपने criteria बनाया, उसके साब से risk को करो, assess, आप क्या करते हो, सब risk को, एक rating देते हो, इसमें values assign करते हैं, अच्छा, इनको values assign करने के लिए, अपन दो चीजों के उपर, इनकी values करते हैं, कैसे कैसे इसकी value होती है, इनके impact, और इनके likelihood, इन दो चीजों को देखकर, इनको value assign की जाती है, जिसका impact बहुत ज़ादा है, और उसका likelihood भी बहुत ज़ादा है, हम इसको prioritize करेंगे, जिसका impact बहुत कम है, chances बहुत ज़ादा है, हम इसको बात में भी कर सकते हैं, जिसका impact बहुत ज़ादा है, पर chances बहुत कम है, हम इसको prioritize करेंगे, क्योंकि अगर गलती से हो गया तो गुच जाओ गया तो based on this आप इस पर values लगाते हैं और इसके बाद benchmarking करके values करके आप लोग risk को prioritize करते हो अच्छा एक सेकंड बीचों में रिस्क interaction क्यों नहीं पढ़ा एक मिन आपको बता रहा हूं तो सबसे पहले develop करो एक assessment criteria एक क्राइटेरिया नहीं assessment criteria पताने तुम लोग क्या लिख दोगे असेस्में क्राइटेरिया हो गया फिर असेस करो रिस्क रिस्क को assess कैसे करेंगे बाइ अस्टाइनिंग वैल्यूस ठीक है वैल्यूस किस चीज़ पर असाइन होती है आपकी दो चीज़ों के उपर likelihood और impact के उपर फिर तीसरा होता है risk interaction तो assess risk interaction अच्छा दोस जब मैं आपके सामने कर रहा हूं assess risk interaction what do I mean by assess risk interaction रिस्क never comes alone रिस्क never comes alone यानि कि रिस्क नेवर कम इन आईसोलेशन इसलिए आपको एक holistic approach फॉलो करने चीए इसलिए आपको क्या करने चीए होलिस्टिक अपरोच फॉलो करने चीए इसका मतलब क्या हो जाएगा कि आपको अलग-अलग रिस्क जो इसके साथ आ रहे है उन सब को चेक करके रखना है तो देखना है आपको रिस्क never comes in isolation enterprise have to recognize the importance of managing risk interactions every insignificant risk have the potential to cause a great damage और a significant opportunity therefore enterprises are gravitating towards an integrated holistic view of risk using techniques such as risk interaction matrix, bow tie, aggregated probability distributions in subsequent decide करता है चौता है prioritization अब यह तो अंदर बढ़ाने की बात ही जो उपर आपने rating दी थी ती जिस सबने risk assess की और interact किया अब आप उसको prioritize करो जिसकी rating जादा है उसको आप पहले treat करोगे against anyone else risk prioritization फिप्थ है risk response अचा है second काई रे से मैंने आपको normal पढ़ाते वह भी बताया था कि risk assessment process उपर ही खतम हो जाना चाहिए था fifth six तो देना में नी चाहिए था fifth है risk response you can accept, you can reduce, you can avoid, you can transfer so risk responses serve as the input to risk response whereby response options are examined accept, reduce, share, avoid और आपके सबसे decide कर लो and last effective and sustainable risk assessment process अगर आपको चाहिए कि आपका risk assessment successful हो the process should be simple, the process should be practical and it should be easy to understand अगर इन में से कुछ भी गया शदा I think you've joined the class late I've told you कि हम कले करेंगे परसो to be effective and sustainable the risk assessment process needs to be simple, practical and easy to understand people aren't enough to be efficient आपको इसको right technology और सही तरीके से समझाना पड़ेगा and last होता है आपका handling of risk अच्छा एक सेकंद देखो handling of risk में अपने को यह इत्यों सारे risk mitigation strategy यह सब एक ही है यहाँ तक तो मैंने तुमको बदाया था कि तुम लोग सिरफ छह risk के managing के तरीके याद करके जाना इसको पूरा याद करने की ज़रोतनी आप बाद में रीड कर सकते हो मैं आपको risk response लिख के दिन हो यहाँ पर अच्छा risk response में कैसे लिखना one line explaining the response second एक example डालते है जैसे risk response में क्या क्या हो सकते है avoid the risk तुस्तर अगर आपको लग रहा है कि आपका इसका जो हाँ जी शादा आपको हो सकता है बड़ बाकी और लोग भी है नहीं यापर so I think marathon is holistic for everyone risk interaction हाँ जी पता रहे हो जी risk response avoiding the risk avoiding the risk अच्छा avoiding the risk के अंदर आप लोग क्या करोगे simple अगर आपका method apply करने के बाद भी आपको लगता है कि this residual risk is beyond your appetite तो best क्या है risk को avoid कर दिया जाए मैं भी range rover खरीदने गया उसकी EMI देके फटगे मेरी तो मैं वापस आ गया एक ही दिन मैं वापस से आपको लगता है कि वो चीद आप अच्छे तरीक से नहीं कर सकते हैं तो आप अपने रिस्क को क्या कर दीजें जो कोई और specialized agency which is better in doing this work इसको आप कहते हो ट्रांसफर रिस्क सो सर अवाइड रिस्क सेके ट्रांसफर फ्रिस्क तीसरा रिस्क रेटेंशन अच्छा रिस्क रेटेंशन में दो तरीके के होते हैं मतलब जहांपर आप रिस्क को रीटें कर रहे हो ठीक्या इसमें एक होता है active अच्छा जल्दी बताव active risk retention क्या होता है active risk retention जहां पर the risk is retained as a deliberate part of the corporate strategy जहां पर उनलोगों ने रिस्क को identify किया और corporate strategy का definite और deliberate part किया कि हम इस रिस्क को retain कर लेंगे next up is your passive अच्छा passive risk retention क्या होता है हाँ जी passive risk retention क्या होता है जहां पर they fail to identify the risk जहां पर they fail to identify the risk thereby उनलोगों ने passively ही सही पर रिस्क को क्या कर लिया retain कर लिया so sir एक था risk avoidance not to do that project second था transfer of risk इसके अंदर आप outsourcing का example डाल सकते है तीसरा था risk retention insurance विसे कहीं पर भी चल जाता है पर मैंने आपको हर जाग के लिए एक एक example दे दिया इसलिए मैंने risk reduction में insurance डाल दिया जहां पर आप insure करवा देते हैं अच्छा इसके बाद अगर यह खाली तुमसे risk response पूचे तो चारी है handling of risk बोलते तो 5-6 लिख दे ना combining risk अच्छा अभी जब market टूट रहा था ना तो मेरे को बहुत जोर से फटी थी कि भाई market तो बहुत टूट रहा है बड़ तुमको अगर एक बाद नहीं बताओ तो याद रखना जब जब securities market टूटेगा ना तब तब gold भागता है जैसे ही मेरे को market टूटता हुआ लगा मैंने फट से gold में investment करना क्या मैं क्या सकता हूँ मैंने अपना risk combine कर दिया तो जो loss मेरे को market से हो रहा था वही gap मेरे को gold में हो रहा था and I made a strategy of combining my risk इसको बोलते है risk combining ठीक है last आप लिख सकते हो hedge that's it hedging of risk मैंने आपको बच्पन में भी सिखाई थी जैसे मैंने आपको एक foreign example बताया कि अगर आपको risk hedging करनी है मानलो foreign example आपन लोग foreign currency में deal कर रहे है और आपको डर है कि इंडिया foreign currency में काबले और तूटेगा तो आप कुछ investments करके रख सकते हैं कहां पे forex में volatility में घुसे तो आप वहीं से forex में ही payment कर पाएंगे जिससे आपका risk hedge हो जाता है hedge मतलब save हो जाता है तो यह बन गया आपके risk response बापिस से एक बार मेर साथ अब आपको प्रांसफर share retain reduce combine hedge हज से ज़्याद हो इससे ज़्याद है कि तो अपने को जरूद ही नहीं है बोलो समझ में आया है इसके साथ तुम्हारा आरेम का आदे से ज़्यादा portion कतम हो आदे से ज़्यादा ही हुआ है क्यों क्योंकि मेंली यही चीज बहुत time consuming होती है आगे वाला पाइट बहुत फट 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 जा सकते हैं मनलोग बोलो दोस्त समझ में आया क्या अब अपन आते हैं FRM पर फ्रोड रिस्क मैनेजमेंट इस इंपोर्ट फार्म अच्छा फ्रोड रिस्क रेजिम है सब से पहले अपने को फ्रोड जाना था तो ना फ्रोड इन लोगों ने आपको अलग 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 डेफिनिशन के साथ बताया हुआ है इन लोगों ने अलग अलग definitions नई syllabus में इन लोगों ने फ्राउड बहुत ही sensible बताया I actually liked it कि इन लोगों ने जिस तरीके से FRN नई syllabus में बताया which was much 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 better I think यह आपके लिए direct answer format है आप यहां से नई syllabus से यह ले सकते हो which is very good very good यह बनिया आपका फ्रॉड का introduction और उसके बन्सका process ठीक है कित्ता simple था नव फ्रॉड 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 को लोगो ने क्या बोला एक deliberate action to deceive another person so simple so easy just like a wow so fraud is that deliberate action to deceive another person with the intent आपका intent है to gain something something so deliberate action of deceiving someone again fraud क्या है deliberate action of deceiving someone अब इसके अंदर देखना fraud को ने लोगो ने कितना अच्छे ने defined क्या है any behavior by which one person intends to gain a dishonest advantage over another go ahead with this so fraud is a deliberate action by one person tries to gain something from another in other word fraud is an act or omission which is intended to cause a wrongful gain to one person and longful loss to another चाहे आपने facts को conceal किया हो यह किसी और तरीकी से किया हो this is fraud so simple right now a structured approach of lowering fraud is called fraud risk management बस इतना ही लिखे is fraud risk management now क्या आपके सामने जो मैंने fraud risk management का process लिखा है क्या यह process दोस्त आप देखो आपको देखते ही समझ में आ रहा है please watch it fraud risk management identifying the risk सबसे पहला है इस identifying the risk next up assessing मैंने आपको बच्छपन से सिखाया है assessing is the very big term which includes analysis and assessment थीसरा responding to the risk चौथा monitor करो और पांच बाँ बाँ रपोट करो now how simple this can be while you're writing fraud is a deliberate action to deceive someone in other words fraud is an intentional activity to have some wrongful gain and causing some wrongful loss to another one an approach to stop such kind of fraud is known as fraud risk management further the fraud risk management goes through five process wherein risk is identified risk is assessed आपने उसके साथ response किया आपने उसको monitor किया and report कर दिया बोलो क्या यह pipelines आपको समझ मैं जल्दी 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 बता दीजिए आप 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 यह है इतना सिंपल लिखने है तरीका अच्छा अब इसी के अंदर आप रिस्क आइंटिफिकेशन देख लो आप एफर आप अपकर波रिश Jakई वाया संप़ूदी। जहाड़ आप थա। इपक्रिधन लख अपक यह देखर आप करेंड़करण यहा यहाँ तरीकenda कर्वा आप आप up solution in order to resolve them although this is a good and legitimate technique to handle problems business need to go above and above they should start by attempting to identify the cause sir guidelines में नए सिल्वेस वाला नहीं होगा फिर मार्क्स नहीं बिलेंगा आचा है एक सेक्ट मेरको यही तुम लोग का IPC की सेक्ट 25 की definition बताई fraudulent means a person is said to do fraudulently if he intends to defraud फिर इन लोगोंने आगे वापस से उसी को फिर से define किया तो fraud risk management में fraud कितना लिखोगे किती देर fraud लिखोगे 25 बताओगे 17 बताओगे fraud बताओगे का तक बताओगे सो मैं यही समझाना चाहरू कि FRM के अंदर fraud तो आपको से थोड़ा से explain करना है इसी लिए वो answer much better है by wasting this much time कि यह पूरा इसमें तुम लोग को तो fraud risk management का process दिया ही नहीं है यहाँ पर fraud risk management लिखा है पर fraud risk management ही नहीं दिया इसी लिए अपन ने यहां पर तुमको इधर से हटाके वहां का FRM process कर वाए सब्सक्राइब अपरोच तुम से FRM पूचेंगे तुम पहले fraud बिदाओगे और उसका process बिदाओ इदेंटिफाइं असेसिंग रिस्पॉंदिंग मॉनिटरिंग अन्रिपोर्टिंग अब इसके बाद रिस्पॉंदिंग अच्छा रिस्पॉंदिंग ओविसली इस्पॉंदिंग इस्पॉ अब अपने नोट्स में इस तरफ आजओ आपको एक मिनट हलका सा FRM लिख के देता हूँ लिख लो, Fraudless Management fraud means an intentional deception caused by one person to gain wrongful advantage over another to gain wrongful advantage over another so in other words when any person deceives another person with the intent to cause wrongful loss the person has said to commit fraud this is the answer has said to commit fraud is kya kya the process by which such a risk can be managed is fraud risk management the process of FRM goes identification assessment responding monitoring and reporting and reporting khatam यह भीन गया तुमारा FRM का answer 4.7 लिखतो 4.7 की डेफिनेशन से कहीगोना जाधा तो पनल्टी है 4.7 डाल देना पुर्पर सेवन डाल देना पुर्पर सेवन डाल देना पुर्पर सेवन डाल देना जल्द लिखे बता दो तो मैं आगे बढ़ू पुर्पर सेवन डाल देना ओ भाई साब विकास का मैराथान दो खत्म भी होगे डाल प्तारियों हाँ जी अच्छा अब इसके आगे है रेपिटिशिन रिस्क माइनज्मेंट अच्छश्थ है इसमें रेपिटिशन रिस्क माइनज्मेंट में इन लोगों फिर से क्या किया RBI की definition दिया हां जी भया तो RBI ने repetition risk management को किस सरी के से define किया तो इन लोगों ने बोला कि भया risk repetition risk rising from a negative perception तो याद रखना आपने definition में दरूर लिखना that repetition risk means a negative perception a negative perception on the part of your customers might be on the part of your counterparties might be your shareholders might be your investors might be your debt holders market analyst or other relevant parties or regulators that can affect a bank's ability to maintain existing establish new business relationship and continued access to the source of funding ध्यान देना वापेसे दोस्त इन लोगों ने बोला कि RBI ने repetition risk को क्या बोला negative perception first thing it's a negative perception अच्छा negative perception किस के पार्ट पे customers counterparties और any shareholder investor ठीक है कोई भी और party that can adversely affect a bank's ability for their existing or establishing new business relation with their counterparties is full that's it अगर आपने repetition risk management की definition लिखदी ना full on full marks है full on full कितना simple है repetition risk management तो RBI की definition है that it is a negative perception तो सबसे बहली बात a negative perception of whom of the customers और counterparties क्या करती है which affects the bank's power which affects the bank's power power to do what which affects the bank's power to do what to retain maintain and attract new customers or any probable source of funding or any probable source of funding बोड़ो भाई समझा गया है or any probable source of funding done यह है आपका repetition risk अगर नहीं लिखाये तो जल्दी से लेखलो 10 सेगड़ और रोकेंगे तो हार ली भाई चैसाथ लेटर बाने तो पीए मैंच अगर नहीं लिखाये तो हाँ आड रिंडर हुए ठीक है अच्छा अब यह बहुत टाइम पास है यहाथ यहाथ रेपटिशन रिस्क हाद वरी बिग डामेज ब्राइंड वैल्यू खराब करता है अच्छा अभी बजाज फाइन्स क्लास्तिक एग्डाम्पल और रेपटिशन रिस्क आर्बिया ने बजाज के उपर तो पता है ना उनके दो प्रोड़क्स पर बैन लगा दिया भाई दो प्रोड़क्स पर बैन लगा दिया शह साथ परसेंट से शेर की वाल्यू टूड़ गी फिर वो फटाक से आये बाकेट में उन्होंने वापस आके अपने क्लारिफिकेशन दिये कि आर्बिया ने जो बोला है हम उसको करेक्ट करेंगे बहुत जंदी से वापस आएंगे यह वो यह वो फिर वापस से उपर आग बहिया रिस्क को स्ट्राटेजी के अंदर ही इंटेग्रेट करो रिस्क मैनेजमेंट को बोल ओवर्साइड करो इमेज बिल्डिंग करते रहो अच्छा कॉर्पेट गवरनेंस का कल्चर लेके आओ फॉलो करो आपकी वैल्यूस को लोगों से फीडबैक लो इंटरनल चेक अ नए इस सेलेबस में भी लोग मिनको लिखता हूं रीड तू बेसिक एंदू इस तू फॉलो वरी विट आट जस्ट गिवेटर रीड अलमस्ट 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 देर रिस्गवर्नेंस भी तुम रीड़ कर सकते हूं यह उन्ट भी नीडिंग मीं होग है अब और क्या ही ठीक है एक एर्म बच गया है तुमारा एर्म और एंफोसिस की केस स्टेडी तर आए सो थर्टी ज थाउसन भी काम का है बस अब भी पर मिरको है मिरको इसकी चाबी यह यह और यह ओफिस की चाबी रखे काग है मेरा 745 से 845 एक और लेक्च्चर है कि इधर से लिलू या फिर एक काम करता हूं जहां अनॉंस्मेंट है ना अनॉंस्मेंट महीं से होने वाला है तो वहां बस मेरा सेट अप रखपा दे बस पांच में खतम हो जाएगा तू भले आधे के इंटे में उठा लेगो दिखत नहीं तो किती दिर में जाएगा तो मैं सेट आप वहां पर ले जाऊंगा ने बस उनको बुलना ऑफिस बंद करते हैं वाला मैं नीचे सी रेक्षर लेके निकल जाऊंगा थेके ना ड़न हाँ बोले दोस्तों मेरा साथ बज़े वापे से अनॉंस्मेंट है यहां पर रुखने का वक्त आ गया है मंडे वाले दिन थोड़ा सा ज्यादा लंबा सेशन खीच लेंगे एक चैप्टर और अपने को तच करना रहे गया चैप्टर थ्री ठीक है ना we'll do it more don't worry I'll give you more time अगर उस दर अपने को परसों में लगेगा तो यहां रुख जाते हैं यहां मेरे को आपको बस ISO 21000 सिखाने है और ELM सिखाने है तो यह मैं आपको परसों मौर्णिंग में स्टार्ट करते हैं पहले वह सिखा दोंगा उसके बाद अपन करेंगे ठीक है एक छोटा सा काम प्लीज बस मेरी तरफ से एक काम करेंगे रखना प्लीज जून 23 वाला मारथान में मैंने चाप्टर 1 और 2 कराया है तुम्हों भाई कसम आज और कल में चाप्टर 1 और 2 करके रखना सर मंडे को ब्रेक कमना तू इंसाने कर गवाया रहें और आगल होगे कैं मेरे मारथान से कम ब्रेक तो और काम ही प्लीज टे को चालेस मिनिट का खाने का ब्रेक सूसू नहीं करें गया और पंदरा मिन के चाहे के ब्रेक आज़ो दन तो भाई चाप्र वन और टू पूरा का पूरा कम्प्लीट करके रखना ठीक है वन और टू पूरा का पूरा कम्प्लीट करके रखना तो अब भाई जल्दी से मिलते हैं वापेस मंडे को वन्टू करके रखना वर्ल गप जीत के वापेस मिलते हैं अब एक चीच प्लीज वीडियो को लाइक करते पे चले जाना अगर कोई रह गया हो और प्लीज इस पर अच्छा सा कॉमेंट डाल दाना इसमेंस अलोट तो उस थैंक यू सो मच जहन जे महाराष्ट्रा बाई बाई आध गंटे का रिवाट इस वन कॉमेंट इस वेरी इंपो